जो गले मिलोगे तपाक से तो वो हाथ भी ना मिलाएंगे ये नए मिजाच का सहरे सहाब जरा सफल हो तो दोड के मिलने आएंगे नमस्कार दोस्तों अगनी पस्टे सीरीज में मैं आप सभी का श्वागत अभिनेंदन करता हूँ और आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं यूपीटी जीटी दो हजार इकीस का क्वेस्टन पेपर जिसमें क्वेस्टन नमबर एक से लेके 125 यह नहीं के 125 प्रशनों का पूरा डिसकस्टन होगा वन बाई वन आप मेरे साथ जुड़े रहें यहाँ पे एक क्वेस्टन है डिफ्रेंसियेशन से लेकिर उसमें थोड़े से लॉग अर्थिम के concept यूज होंगे लॉग A बेस B को हम लिख सकते हैं लॉग A बटा लॉग B अगर हम थोड़ा सा एक काम करें यहाँ पे है ना छोटी सी बात देखें अगर हम इनको दोनों को पलटना चाहें अंस को हर और हर को अंस बना दे तो हमें पावर निगेटिव करनी पड़ेगी है ना पावर क्या कर हो जाती थी यानि कि अंस को हर हर को अंस जब हम जब भी हम बनाएंगे तो पावर निगेटिव हो जाती थी यहां पर देखो यह तो लिखा हुआ लॉग X बेस फाइप तो कि हमें पता है कि लॉग X बेस एक डिफ्रेंसियेशन हो जाएगा आराम से लेकिन इसका नहीं होग जब इसका नहीं होगा तो हम से चेंज करेंगे यानि कि लॉग A base B को हम क्या लिख सकते हैं इसे हम लिख सकते हैं इसी को देखेगा इसे हम लिख सकते हैं log B base A की power में minus 1 देखिएगा number और base आपस में interchange हुई है power negative आ गया यानि कि uns को uns को हर और हर को uns बनाया गया तो power negative आ गई तो यहाँ देखिएगा y equal to यह कितना आ जाएगा यह आ गया log x base 5 plus और यहाँ पे भी हम वही करने वाले हैं interchange करिए number यहाँ पे है वहाँ पे ले जाएए base को तो base वहाँ चला गया number यहाँ आ गई ठीक है और इसकी power क्या हो गई negative ठीक है अब कर दीजिए इनका differentiation इनका differentiation करेंगे तो क्या आ जाएगा y dash equal to log x base 5 का कितना हो जाएगा 1 upon x हमें तो इसका differentiation पता है ना log x base a का differentiation होता है वो क्या होता है 1 by x log e base a यही होता है इसका differentiation तो इसका हो जाएगा 1 by x log e base 5 अब आगे आओ यह क्या है फंसन है अभी तो में x की power n से इसका differentiation करेंगे पहले देखिएगा यह plus है तो वो minus यहाँ पे निकल के आएगा log x base 5 की power में n minus 1 होता है तो minus 1 minus 1 कितना हो जाएगा 2 और log x base 5 का फिर से हो गए differentiation तो कितना आजाएगा इसका differentiation आजाएगा 1 upon x log e base 5 अब हमें निकलना है dy dx at x is equal to 5 dy dash के मतलब क्या हुआ dy dx at x is equal to 5 रख दीजे यहाँ पे कितना हो जाएगा एक बटे 5 हो जाएगा जहाँ पे x है वहाँ पे हमें कहरा रखना है 5 log e base 5 minus और यह हो जाएगा log 5 base 5 की power में minus 2 और into यह आजाएगा 1 by 5 और यह हो जाएगा log e base 5 अब देखिए यह इसकी value पूरे की 1 हो जाएगी यह plus की और यह minus की है दोनों cancel out हो जाएगे कितना आजाएगा answer 0 आजाएगा यानि कौन सा option correct होगा यहाँ पे c वाला option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 2 के पास question number 2 में हमसे कह रहा है कि the minimum value आ 4 cos theta plus sin theta अब देखिएगा यहाँ पे 4 cos theta plus 3 4 cos theta plus 3 कि मैं minimum value चाहिए अब हमें पता है कि जो cos theta की maximum जो value होती है जो maximum value क्या होती है अगर मालिजे कि cos theta की मैं बात करूँ तो क्या होती भीया minimum value जो होती हो minus 1 होती है maximum value कितनी होती है 1 होती है अच्छा तो एक काम करते है यहाँ पर हमसे minimum value पूछा है तो cos theta की हम minimum value इस्तेमाल करेंगे तो यह हो जाएगा 4 into minus का 1 cos theta की minimum value कितनी minus 1 होती है into 1 plus 3 तो कितना हो जाएगा यह minus का 4 plus 3 equal to कितना हो जाएगा minus का 1 यानि कि कौन सो आपपन सही हो जाएगा B वाला option यहाँ पर correct होगा अब देखेगा दूसरा तरीका क्या है एक बात हमें यह पता है कि A sin theta plus B cos theta है ना इसकी जो minimum और maximum value होती maximum कितनी होती है plus under root A square plus B square और minimum कितनी होती है minus इसी में minus लग जाएगा तो आईए यहाँ पर चलते हैं तो भई यहाँ पर A sin theta की जगह पर क्या है 0 sin theta यह तो 0 है 0 sin theta plus 4 cos theta plus 3 0 है 0 से multiply होगा 0 ही लिखा जाएगा कोई दिक्कत नहीं अब देखेगा इसकी जो minimum value होगी वो कितनी हो जाएगी minus का root 0 का square 0 आएगा और 4 का square 16 आएगा और यह plus का 3 यह कितना आ गया यह minus का 4 हो गया और यह plus का 3 हो गया तो कितना आ गया भी यह minus का 1 यानि कौन सा आपफ़न सही हो जाएगा बी वाला option correct हो जाएगा दूसरे में भी चलेगा question number 3 आपके सामने question number 3 में हमसे कह रहा है कि a force represented by a force हमको दिया गया है i plus 2 j plus k से इसको represent किया गया passes through a point एक बिंदू से होकर गुजरता है वो बिंदू हमारा a है a बिंदू से होकर गुजर रहा है यह force coordinate इसके है 2,3, 2,3,1 अच्छा एक point हमारे पास b है ठीक है जिसके the moment of the force about this point इस point के about में हमको moment चाहिए और जिस point के है उस वाले point से घटा देते हैं है ना तो यहां से मिल जाती हमें displacement यानि की r तो r बराबर कितना हो जाएगा a minus sorry क्या हो जाए a minus b यानि की a का position vector minus b का position vector b a यानि की यह हो जाएगा हमारा 2 minus 1 यानि की i बन जाएगा plus फिर 3 minus 2 यानि की j बन जाएगा plus 1 minus 1 है यहां पर अल्डेड़ी तो minus के रहेंगे तो plus का हो जाएगा और यह हो जाएगा 2k और निकाल दीजे यहां पर बल आघूर्ड परिता बल आघूर्ड यानि की the moment of the force निकाल दीजे तो वो क्या होता है टाउ बराबर क्या होता है टाउ बराबर होता है आर क्रोस एफ चलिएगा आर रख दिया जाए यहां पर यह i है यह j है यह k है आर है यहां पर 1 2 और यह 1 और यह भी 1 और यह 2 और f कितना है 1, 2, 1 चलिएगा calculate करते है determinant को हल कर लेते है is equal to i हो जाएगा यह चुटेगा यह चुटेगा 1-4 यानि कि minus का 3 हो जाएगा minus के j को रखेंगे यह चुट जाएगा यह चुट जाएगा 1-2 यानि कि 1-2 का मतलब क्या हुआ 1-2 का मतलब minus का 1 बना plus k into यह चुटेगा यह चुटेगा है two minus one यानि कि two minus one का मतलब कि यह one हो गया है न तो किलोगरेट कि हमने तो कितना है बाइस साब यह आ गया माइनस का three आई प्लस का जे प्लस का के ऐसा कौन सा उप्शन आ रहा है option नमबर जो सी है बिल्कुल डिटो कुछ ऐसा ही आ सब्सक्राइब तो दिए तो चार बटे चार अगर काटेंगे तो वही बात होगी कोई दिक्यत वाली बात नहीं है है ना तो हम इसका sum निकालना है हमको पहले तो इसको लिख लिया जाए s is equal to कितना लिखा हमने 2 plus 3 by 2 plus 4 by 4 plus 5 by 8 plus dot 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 infinite series है अब देखे हमें यह लग रहा है कि अगर हम इसके हर में है ना इसके हर में अगर हम 2 से गुड़ा करें यहनि कि एक बटे-2 से इस संख्या में multiply करें तो इसका हर आएगा और इसके हर में अगर एक बटे-2 से multiply करें तो इसका हर आ जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसी स्रीज में एक बटे दो से multiply करेंगे, तो एक बटे दो से हमने इसमें multiply किया, इधर multiply करेंगे, एक पत छोड़ के रखना है, इससे multiply किया तो यह दो बटे दो आ गया, है ना, तीन बटे दो को multiply किया, तो यह कितना आ गया साहब, तीन बटे चार, चार बटे चार को multiply किया तो यह आ गया चार बटे आठ इतना आएगा चार बटे आठ प्लस डॉट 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 रहें यहां गटा यह घटा यह भी घटा यह जटा आगे भी घटेगा तो देखे तीन बटे-दो में दो गटाएंगे तो कितना आएगा एक बटे- दो बच्चेगा ठीक है प्लस चार बटे चार में तीन बटे चार घटाएंगे तो कितना बच्चेगा एक बटे चार पांच बटे आठ में चार बटे आठ घटाएंगे तो कितना बनेगा एक बटे आठ प्लस डॉट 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 कहां तक जाएगा सिरीज हमारी जो जाएगी वो infinite तक जाएगी अच्छा फिर ये s by 2 equal to इसे 2 को लिख दीजिए 1 1 plus 1 ठीक है 1 plus 1 ये हो गया 1 by 2 plus 1 by 4 plus 1 by 8 plus dot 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 कहां तक infinite अब हम देक रहें कि ये यहां से लेखे हना यहां से लेखे जो सिरीज बन रही वो 21 इनफानाइट जीपी बन रही एक बटे दो में एक यानिक एक बटे दो आने वाला है ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे एक प्लस कितना हो जाएगा भाई 1-1 बटे दो एक बटे दो आया दो का उपर multiply हो गया यानिक यह आ गया हमारे पास s by 2 is equal to 3 है ना कितना आया s by 2 एक पॉल टू 3 तो multiply करेंगे तो कितना जाएगा सिक्स है ना क्रॉस मुल्टिप्लिकेशन के बाद सिटना मिल जाएगा सिक्स है यानि कि फोर में कौन सो अप्षन सही हो जाएगा सी वाला जो आप्षन होगा वो करेक्ट हो जाएगा आदो देखें questions 5 कट्वेट पत्थर को ऊपर क्यों पिए चैच्चीन के प 발라 por दोरा दोरा पकड़ लिया जाता है जिस समय फपक्त्थर को ऊपर की ओर फखेका गया होगा टो च्ठ के बाद जब पकड़ा गया होगा तो इंगल जो बनेगा थीटश ब्राबर कितना बना और उड़के आया फिर उसने हाथ में पकड़ लिया उड़क्त था क्या तू यू शाइन थीटा ऑन जी वह कितना था छे सेकंड था जब पकड़ा गया होगा उस समय इंगल कितना रहा होगा 90 लिए तो यू साइन नब्बे कमान हो गया वन बराबर में कितना हो जाएगा यह 6G 6G तो यू बराबर कितना आ जाएगा यू बराबर आ जाएगा 3G अच्छा फेकने कि 2 सेकंड के पस्चाथ 2 सेकंड के बाद हमको निकालना है पत्थर का वेग तो लगाएंगे यहाँ पर गती का प्रथम समीकरन क्या होता है वी क्वल टू यू माइनस जीटी हो जाएगा क्योंकि वस्तू नीचे से उपर फेकी जा रही है कि यू कितना आ गया है 3G माइनस टाइम कितना ले रहा है 2 दो और जी पहले से दोजी सब्ट्र delve कर दिजिए कि में दोजी जाएंगे तो जी बचैगा यानिकि वे कितना आ जाएगा जी का मान कितना होता है 9.8 मीटर प्रती शेकेंड यानि कि 5 में कौन सो आफ़कन सही हो जाएगा ये वाला जो आप्सन होगा वो करेक्ट हो जाएगा क्वेस्टिय नमबर 6 में बताया गया है हमें कि एक परवले दिया गया है देखें परवले की जो format दी गई है वो क्या दी गई है 4Y यानि कि X2 बराबर 4AY है ना किस format का है X square is equal to 4AY X square is equal to 4AY को रेखा कौन सी को रेखा जो होती है Y बराबर MX प्लस C दोरा काटे गया एरिया निकालना है कि कि दोरा काटा हुआ एरिया निकालना है कि कितना चित्रफल होगा तो उसके लिए simple सा formula इस्तेमाल करते हैं क्या 72a square m cube ठीक है a क्या है हमारा ये है 4a से a निकल के आएगा और m क्या है x का coefficient है ना y बराबर mx से format में रखने पर x का जो coefficient होगा यानि कि प्रवड़ता है इसकी वो होगी चलिएगा यहां से दोनों चीज़े पता करते हैं हमें दिया गया ये 3x square is equal to 4y और इसे अगर हम convert करना चाहें तो ये x square is equal to कितना हो जाएगा 4 बटा 3y और इसको अगर हम compare करें तो ये है हमारा 4a तो यानि कि ये हो जाएगा 4a बराबर 4 बटे 3 और a बराबर कितना हो जाएगा 1 बटे 3 अच्छा तो a बराबर 1 बटे 3 हो गया और इस line के पास आ जाईए line हमें कितनी दी गई है 2y is equal to 3x plus 12 तो से आप करिए divide y is equal to 2 आ जाएगा 3 बटे 2x plus 6 यहाँ पर जो m हमको मिली है ना m कितना मिली m यह है m is equal to 3 बटे 2 तो दोनों चीजे मिल गुई है यह भी मिला 1 बटे 3 यहां रख लिया जाए area निकल जाएगा 72 और a कितना है यह बटे 3 का मतलब क्या हुआ एक बटे 9 ठीक है और यह m3 m3 का मतलब 3 बटे 2 3 का मतलब क्यूब हुआ उपर 27 नीचे हुआ 8 9 8 72 यह दोनों cancel out हो जाएंगे तो कितना जाए गया 27 square unit ठीक है तो कौनसा option सही हो जाएगा डी वाला option जो है question number 6 में सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 7 की तरफ अब देखेगा question number 7 में करहा है कि in following figures AD is the tangent of the circle करहा है जो AD है वो tangent है इस circle की और AB is equal to 4 BC is equal to 4 then the length of the tangent तो देखेगा इस condition में condition क्या होती है जो tangent है मारी AD square बराबर होता है यह वाला part AB into यह पूरा part multiply में आता है AD square is equal to कितना हो गया AB into AC अच्छा AD ही तो निकालनी है AB कितनी दी गई है 4 और AC कितनी हो जाएगी यहां से यहां तक में 5 plus 4 यानि कितनी हो जाएगी यह 9 हो जाएगी तो यह हो गई AC हमारी 9 ठीक है तो यह AD square is equal to 9 AD square is equal to 36 तो AD is equal to कितना हो गया 6 तो कितनी आ जाएगी यह 6 cm आ जाएगी इस पर से रेखा यानि कि इसमें कौन सा पार्ट सही हो जाएगा इसमें डी वायला जो पार्ट है वो एकदम करेक्ट होगा डी वायला पार्ट जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा इसको से में थोड़ा सा बढ़ी मिती है ठीक है तो इसमें कौन सा ओप्शन सही हो जाएगा डी वायला ओप्शन जो हो तो देखिएगा जब भी हमारे पास दो विक्टर दिये गए होते हैं एक अगर A है और दूसरा क्या है B है तो A dot B बराबर क्या होता है A B cos theta जहां पर A और B क्या है मॉडूलस हैं किसके A और B के है ना वेक्टर A और वेक्टर B के तो देखिएगा अगर हम यहां से एंगल निकालना चाहें इन दोनों के बीच का तो cos theta बराबर कितना आ जाएगा वेक्टर A dot vector B बटे इन दोनों का मॉड तो यहां पर आ जाओ एक हमारा यह A है और दूसरा क्या है B है तो यहां से हम अगर cos theta निकालना चाहें तो cos theta equal to हो जाएगा कितना दिया इन दोनों का dot तो A plus B vector A plus vector B dot vector A cross vector B इन दोनों vector का dot और इनके बटे में क्या होगा बटे में आएगा इन दोनों का मॉड तो यह मॉड आ जाएगा मॉड और यह मॉड A cross B ठीक है हम करेंगे पहले उपर multiply हम A का multiply करेंगे तो A चुपचाप dot में आ जाएगा है ना A vector A dot vector A cross vector B ठीक है प्लस अब B के साथ B का multiply करेंगे तो B dot आ जाएगा A cross B A cross B और divide में जो कुछ भी है उसे चुपचाप लिख दिया जाए मॉड के अंदर कोई दिख्यत नहीं है ना A plus B और divide में है vector mod vector A plus vector B और vector A cross vector B अब मेरी बात समझेंगे अब देखेगा यहाँ पे यह लिखा हुआ A dot और आपको पता है कि जो यह A होता है A vector A dot B cross C इसे हम लिख सकते हैं किया box product में A B C और अगर दो में से कोई एक से में जाए या तीनों से मा जाए तो इसकी value 0 होती है तो देखेगा यहाँ पे उपर वाले को अगर हम box product में लिखें और यह प्लस और यह आजएगा वी ए बी तो मैंने क्या बताया कि जब भी अगर दो दो सेम हो जाएंगे या तीनों सेम हो जाएंगे तो इनका जो box product होता वह क्या होता है जीरो हो जाता है अगर इसकी value 0 होती है 90 की value 0 होती है पॉस्ट 90 की value क्या होती है होती है जीरो होती है यह ना दोनों की बीच के अंगल कितना हो जाएगा 90 डिग्री हो जाएगा यह निकि आठ्वे में कौन सा option सही हो जाएगा इसमें सी वाला जो option होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 9 की तरफ question number 9 में बहुत ही रटा रटाया question है करा एक अर्द बृत्ताकार एत रिज्जा वाले संपटल के गुरुत्त केंद्र की दूरी केंद्र से कितनी दूरी पर होती है यह होती है हमारी 4a by 3 दूरी पर होती है है अगर कभी भी हमारे पास क्या होगी अर्द बृत्ताकार एत रिज्जा वाला संपटल होगा तो इसके जो गुरुत्त केंद्र की दूरी होती है केंद्र से 4 a by 3 pi की दूरी पर पोती है आगे देखिए को लिए 10 में हमें से कह रहा है कि हमेंने कालना है g of fx है ना चलिए g of fx इससे लिख सकते हैं हम क्या G of Fx is QN G of Fx ठीक है Fx रख दिया जाए Fx रख दिया जाए G को चुपचा बाहर रखा जाए और Fx रखा जाए कितना 10 inverse x 10 inverse x अब G में X की जगा पर रख दीजिये 10 inverse x तो G ये है G हमको Gx दिया गया है न Gx में क्या करना जहां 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 तो यह साइन हो गया साइन को रहने दीजिए और एक्स की जगब क्या रखना टैन इन्वर्स एक्स अभी इन दोनों को कर लिया जाए क्योंकि अभी यह आप्सन तो मैच हो नहीं रहा तो देखिएगा यहां पर एंगल के साथ आईए यह हमें एंगल मैं चूझ कर रहे हैं यह क्या हो जाएगा एक सब्सक्स यथा अनलों तो कितना यहां पर कितना वन्प्लस एक्सवेर एक्सवेर वन्प्लस एक्सी स्कॉय दोनों कैंसिल आओट हुए तो कितना बचा यह बचा हमारे पास एकसष्बाइड रूट आप्स्वेर एकसष्बाइड ने यहीं कि दस्वा में जो भी वाला अप्षन होगा वह बार-बार मैं सही हूँ है ना क्वेस्टन नमबर 11 के साथ चलते हैं कि क्वेस्टन 11 में कह रहा है कि एक पिंड 40 मीटर पर सेकंड के वेग से 36 से साथ हंस के कोड़ पर प्षेपित किया जाता है अब देखिएगा यह यह है है मारा 36 और एक पिंड यहां से कितना 36 जो वेग था इसका 36 जो था वो कितना है यूँ एक्वल टू है 40 मीटर प्रति सेकंड 40 मीटर प्रति सेकंड के वेग से फेका गया और एंगल कितना बना रहा था यह एंगल बना रहा था थीटा बराबर शाठ हंस के कोड़ पर परचिप्ट किया गया पिंड का वेग जब वह महत्ता मुचाई पर हो अब यहाँ पे है महत्ता मुचाई इसकी यहाँ पे है कहीं पे अब हमको यहाँ पे इसका पिंड का वेग निकालना है पिंड का वेग यहाँ पे निकालना है अच्छा महत्ता मुचाई पर तो देखेगा महत्ता मुचाई पर पिंड जो होगा जो velocity होगी वो क्या u cos theta की value पूची है u कितना दिया गया है 40 दिया गया है cos theta का मतलब कितना है कितने answer पर प्रशिप्त किया गया है 60 पर किया गया है तो यह cos sort हो जाएगा और यह आजाएगा 40 का गुड़ा करेंगे एक बटे 2 से और काटने के बाद कितना आ जाएगा यह 20 मीटर प्रती सेकेंड कौन सा option सही हो जाएगा यहाँ पर 20 मीटर प्रती सेकेंड यानि कि B वाला जो option होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 12 की तरफ यानि कि question number 12 question number 12 में x-y का अब देखेगा यहाँ पर simple सी बात है यहाँ पर कोशिस है कि यह aq-bq-cq जब भी कभी इस type का बनेगा aq-bq-cq तो हमारा काम होगा कि a, b और c इन दोनों को छोड़ के जरूर एक बार देख लीजिए क्योंकि कई बार होता क्या है कि अगर इनको जोडने पर a plus b plus c वो जोडने पर 0 मिल जाता है तो aq-bq-cq की जो value होती है वो direct क्या होती है 3abc है ना हम लोगों ने proving की है 9th में यह तो 3abc के equal हो जाता है तो यहाँ पर देखिए अगर हम इन सब को जोड़ के देखें तो c कितना दिया गया है जेड माइनस का x है ना जेड माइनस का x सब को जोड़ दीजिए x से x कार देंगे z से z कार देंगे y से y को कार देंगे तो कितना आ जाएगा यह 0 मतलब यहाँ पे भी वही सेम संभावना यह नहीं है क्या कि यह जो aq प्लस bq प्लस cq लिखा जा सकता है तो लिख दीजिए भाई उपर 3abc 3 a a की जगह पर कितना x-y उपर से में लिख रहे हैं यहाँ पर मालों ठीक है वगला इस्टिप यहाँ पर है हमारा a b c और यह y-z और यह जड़ माइनस का x divided by 9 वह पहले से वहाँ पर हम कुछ करी नहीं रहे x-y y-z और जड़ माइनस का x यह कर जाएगा यह कर जाएगा यह कर जाएगा यह कर जाएगा यह कितना आ गया भाई यह कर देख लेते हैं कि कोई करड़ी तो नहीं है कोई करड़ी तो नहीं है तो हमें किसी परकार की कोई करड़ी कहीं भी नहीं दिख रहे है कि हमें देखना है कि हाईस्ट और हाइस्ट डिवेटिव कौन सा है था हई दॉ Sc 스크मए नहीं तो बस जो धेका करड़े रहे है उसका डिवाज भी तूट रह पर 223 होजाती दिक्री इसकी है Right कौन सा ओडर सही हो जाएगा ओडर के रिए बी वाला ओप्शन सही हो जाएगा तेरा में बी करेक्ट होगा आगे बढ़ेंगे क्वस्चन नंबर 14 की तरफ अच्छा चाहएं और 14 में अगर हम उपदेखो नीचे लिखा साइन स्कॉर सें इंटू इंटू है अगर मुआ यूपर रखते हैं साइन स्कॉर एक्स प्लस कॉस्ट स्कॉर एकस अच्छा और हम अलग अलग बटे करें ना कि one bye y sin square x देखेगा 1 की जगह पर हमने क्या रख दिया sin square x plus का cos square x है ना हम नीचे से हर को खतम करना चाहते हैं इसलिए ये रड़नीती अपनाई गई है sin square x into cos square x अब देखिए आपको ना करना जब भी आप इनको अलग अलग बटे करेंगे साइन स्कूर की बटे में ले जाएंगे sin square x into cos square x तो साइन से sign कर जाएगा one upon cos square x यानि कि यह क्या बनने वाला है से स्कूर x plus जब आप करेंगे cos square x के बटे में sin square x into cos square x कर जाएगा तो यह one by sin square x यानि कि क्या बन गया यह विव इसक्वार एक से अब कर दिजिए दूनों का इंटिग्रेशन पहले यहीं पे कर लिजिए फिर սुद्व कर देंगे है 5y4 से थी 5y3 ठीक है यह हमारी 5y4 है और यह क्या है 5y3 अपलाइ कर दीजी कितना हो जाएगा 10x 5 by 3 tan 5 by 3 लिख दिया जाए एक बार इसे कितना हो जाएगा 253 minus का minus का कॉट 253 ठीक है फिर minus करेंगे minus 10 pi by 4 और यह plus हो जाएगा 10 pi by 4 क्योंकि multiply होगा minus लगता ही है already, पहले हमने upper limit रख ली, फिर lower limit रख था minus करके, तो यह आ गया हमारे सामने, तो यह तो दोनों खतम ही हो जाएगे, भाई यह पर caught है आगे, यह caught है, लेकिन जो उनकी दोनों की value होती हो, same होती ही, तो cancel हो जाएगे, अभी लिखो channel लिखो वही बात हो जाएगे, अब देखे गए याँ पर, यह कितना है, 10, 60, और 10, 60 कमान कितना होता है, under root 3, है न, minus, caught, 60 कमान, 1 बटे अंडर root 3, अच्छा, यह minus का 1 और यह plus का 1, यह दोनों cancel out हो गए, कितना बचा हमारे पास, 3 minus 1 बटे अ under root 3, कौन साप्षन सही हो गया, 14 हमें, इसी वाला जो option होगा, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 15 की तरफ, question number 15 करा है, कि एक आदमी A से B तक 40 km तो ती घंटा से यात्रा करता है, अच्छा, दो जगहे हैं, A से B तक, ठीक है, A से B तक, ठीक है, दूरी नहीं दी गए, यह दूरी हम मान लेते हैं, इन दोनों के बीच की एक एकान को दूरी मान लेते हैं, कि यह 1 km की दूरी है, और यह प्रतिघंटे की गती से, और जब वह वापस आता, तो 50% और बढ़ा देता है, तो देखिए, 40 का 50 मतलब 40 का अधा कितना हुआ, 20, तो 40, 20, 60, जब यह वापस आता है, तो इसकी चाल हो जाती है, 60 km प्रतिघंटा, अब हमसे कह रहा है कि उन दोनों यात्राओं में और सत्ग गती, और सत्गती के लिए हमें सीधी सी बात पता है, हमें निकालनी क्या है, एवरेज स्पीड निकालनी है, हमें पता है कि किसी भी चीज का अवसद निकालना है, तो खुल दूरी बटे, खुल समय, कुल दूरी कितनी हो जाएगी, 1 km गया, 1 km आया, तो 2 km हो गई, बटे सम आगा होगा, 1 km आया वापस, और 4 कितनी थी, 60 km, यहांनि कि दूरी बटे चाल, यह भी समय हो गया, अब दोनों को कैलकुलेट करते हैं, तुम सीधी सी कैलकुलेशन ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, दोनों को इंटू में ले लिए, दोनों को इंटू में ले लिए, 40 और 60 उप प्रति घंटे 48 किलोमेटर प्रति घंटे तो 15 में कौन सो आप्षन सही हो जाएगा 15 में सी वाला जो आप्षन होगा वो करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नंबर श्रोला की तरफ क्वेस्चन नंबर 16 कह रहा है कि एक्सवन और एक्सटू जो है इसके एक्वेस्चन के रूट्स है ना चीक है इसके रूट्स होंगे तो हमें पता है कि सम आफ रूट्स कितना हो जाएगा x1 फ्लस x2 बराबर कितना हो जाएगा माइनस भी यह लग रूट्स कितना हो जाएगा यानिकि x1 into x2 कितना हो जाएगा अ छा तो x1 और x2 कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारे पास चिंच है न और आ गया अच्छा हमें क्या चाहिए ex2 ग्यूब प्लेस एक्सवन क्यूब प्लस एक्सट्व क्यूब तो देखेगा सिंपल सी बात है हमें जरूरत पड़ेगी दो चीजों की अगर हम इसको निकालना चाहते हैं तो देखेगा फार्मूला क्या बने हमारे पास x1 plus x2 है ना aq plus bq का फार्मूला है यहां पर x1 square plus x2 square माइनस का x1 x2 ठीक है चलिएगा मतलब कि x1 square x2 square हमें चाहिए दोनों तरफ इसको वर्ग कर दो पहली वाली equation का वर्ग कर दो तो कितना जाएगा x1 square और यह x2 square plus 2 x1 x2 is equal to इधर कितना जाएगा चार है ना क्यानिक यह आ जाएगा x1 square plus x2 square is equal to देखेगा यहां पर x1 x2 की value रखें कि 4 दूनी 8 हो जाएगा और 4 से आके उधर घटाएंगे 8 को तो माइनस का 4 बनीगा है ना माइनस का 4 हमारे पास बचेएगा अब देखेगा अब वैलू निकाल लेते हैं अफसारी वैलू यहां पता चल चुकी है और यहां पर x1 प्लस x2 की value 2 है और इंटू ब्रैकेट के अंदर x1 square प्लस x2 square माइनस का 4 है और x1 x2 की वैलू कितनी है चार वहां पर माइनस का यह हो गया माइनस का 4 माइनस का 8 हो जाएगी यानिकि दो गुड़े माइनस का 8 कितना आ जाएगा माइनस का 16 कौन सा ओप्षन से हो जाएगा c वाला option correct हो जाएगा शोला हमें c option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 19 करा कि तीन कारों की जो चाल है दो अनुपाते तीन अनुपाते चार के अनुपात में है 100 किलो मेटर की दूरी तैंकरने में इन कारों दोरह लिए गए समय अब देखिएगा सिंपल सी बात होती है कि चाल और समय के बीच में है ना आपने पड़ा है ना चाल जूठा है चाल बराबर दूरी बटे शमय अनुपाते चाल कितनी दी गई है दो अनुपाते टीन अनुपाते चार कि समय कितना लगेगा चाल का गएगए ज है ज़्यादा तेज चले उसे कम समय लगेगा ज ज्यादा ज्यादा समय लेगी यानिकि उसकी चाल थिरह है ठीक है टूम पलड़ देते हैं बाइज इए एक बते दो हो जाएगा और ये एक बटे 3 हो जाएगा, समय में अनुपाद चाहिए में और ये एक बटे 4 हो जाएगा, इन सब का ले लिजिए, L-SUM, L-C-M, 2-3 और 4 का, है न, L-C-M ले लिज़ाए, 2, और ये 3, और ये 2, फिर से 2 से काटओ, 3 से काटओ, है न, तो कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा, तो 12 से उपर multiply कर दीजे, 12 से multiply करेंगे, तो 6, फिर 3 चोग 12, 4 आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा, यानिकि 6 अनुपाते, 4 अनुपाते, 3, यानिकि 17 में कौन सा अप्पन सही हो जाएगा, 17 में D वाला option जो होगा, वो correct हो जाएगा, आगे देखेंगे, question number 18, question number 18 में भी हमें integration करना है, एक बहतरीन है, यह देखेंगा, बहुत आसान है, यह बस थोड़ा सा, कि दिख रहा होगा, वैंसे कोई दिख करते हैं, चलिएगा, अब देखो, यहां पर थोड़ा सा, इसे ही हमें set करना है, यह दिया है, e की power x, जो function दिया हम, उसे sit करने हैं पहले, आगे, आगे नीचे x plus 1 दिया है, आगे x minus 1 दिया, हम चार हैं कि इसको x plus 1 किया जाए, एक 1 हमने जोडा है, तो हमारी जिम्मेदारी के 1 घटाया जाए, तो 1 घटाएंगे और 1 वहाँ पहले से है, यह minus का 2 बन जाएगा, और divided by, यह कितना आ जाएगा, x plus 1 का whole cube, ठीक है, अब यहां से break कर देते हैं, terms को, देखिए, एक तो हो जाएगा, हमारे पास e की power x, उसे च बटे, x plus 1 का whole cube, ठीक है, और यह हो जाएगा, e की power x, काड़ देंगे, x plus 1 से काड़ देंगे, नीचे single power बचेंगे, दो घातें बचेंगे, x plus 1 की, x plus 1 की 2 घाते, minus 2 बटे, x plus 1 की 3 घात, ठीक है, अब यहां पर एक बात confirm हो रही कि, अगर 1 बटे x plus 1 के whole square का differentiation किया जाए, तो कि integration आजाए, e की power x और एक function fx आजाए, और आगे उसका differentiation आजाए, इसका differentiation आजाए, तो इस situation में जो इसका answer हो जाएगा, वो क्या होता, e की power fx plus c, है ना, e की power fx plus c, तो यह function हमारा fx है, इसका differentiation यहां दिया है, यानि कि इसके जो अगर हम integration की value निकालना चाहें, यानि कि हम निकालना चाहें integration, आप e की power x, 1 by x plus 1 का whole square, minus 2 by x plus 1 का whole cube, हो जाएगा यह, dx है ना, इसका differentiation दिया है, तो इसका मतलब जो इसका integration होने वाला, वो क्या हो जाएगा, e की power fx, कितना दिया है, 1 by x plus 1 का whole square, यहने की 1 by x plus 1 का whole square, और यह plus का c हो जाएगा, और ऐसा option कहां पे है, ऐसा option पहले number पे है, 18 का जो a वाला part होगा, वो क्या होगा, correct हो जाएगा, a option जो होगा, correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 19 की तरफ, question number 19, एक सांदारा और आसा question है, कह रहा है कि 1 plus i की whole power 4, तो हम एक काम करना चाहते हैं, यहाँ पे, देखिएगा, 1 plus i को हम यह लिखना चाहते हैं, जो power 4 है, उसकी 2 power हम इनको दान में देते हैं, और एक power उपर रख लेते हैं, minus, 1 minus का i, इसकी power में 2, और यह power में कितना हो जाएगा, 2, नीचे क्या करेंगे, इसका square खोलेंगे, तो यह हो जाएगा, 1 का square, plus i का square, plus 2i, और i square की value minus 1 रखेंगे, तो 1 और minus 1 कर इसा गया, फिर क्या हुआ, फिर इधर भी आया, 1 plus i square, minus 2i, तो i square की value minus 1 रखेंगे, तो 1, 1 cancel, तो minus का 2i और इसकी power में भी आ गया, 2, अच्छा, अब आगे, यह कितना हो जाएगा, अब यहाँ पे, हमारे पास यह हो गया, 4i square, minus, भाई, यह minus तो इससे वर्ग से हट गया, यह तो 4 हो गया, और यह भी हो जाएगा, i square, अब क्या हुआ, i square की value रखी गई, minus 1, यह 4 हुआ, minus का, और यहाँ पे, minus 1 रखी गई, तो यह plus का 4 हुआ, और 100 भाग से दोनों cancel हो गया, और 0 आगया, answer, 19 का कौन से हो जाएगा, c वाला option, correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 20 की तरफ, question number 20 दिया गया है, कि sin x plus i cos x की whole power 4, अच्छा, हम यहाँ पे, हम यहाँ पे, यूलर फार्मूला बना सकते हैं, लेकिन अगर जब हम i common लें, तब, i common लेंगे अंदर से, i का power 4 निकल के आएगा, एक power common लिया है हमने, जहाँ पे होगा i, वहाँ से निकल जाएगा, जहाँ नहीं होगा, वहाँ पे भाग हो जाएगा, तो इसके पास नहीं था, तो यहाँ पे हो गया 1 upon i, 1 upon i, find x, plus, और यहाँ से i गया चुपचाप, निकल, और power में कितना है, 4, और i की power 4 की value कितनी हो जाएगी, 1 into, यह हो जाएगा, पॉस x, 1 by i जो होता है, minus i के बराबर ह होता है, यह minus का i, अरे, यह 1 by i है, उपर नीचे i से करो multiply, यह i बटे नीचे हो जाएगा, i square की value minus 1, यह निकी minus की i होती है, तो यह cos i minus का i sin x, और उसकी power में है 4, इसका मतलब यह हुआ, कि यह है, e की power में minus x, यह ना, e की power में, अरे, e की power में minus हो गया यह, यह बन गया हमारा e की power में minus x, और इसकी power में कितना है, चाहे तो वह अलब फारूला लगा दीजिए, और दिमाईवर थो लगा दीजिए, यह सीधा power यहां ले लीजिए, यह कितना आ जाएगा, e की power में minus का 4, 4 i x, ठीक है, फिर से open कर दीजे इसको cos 4x minus का i sin 4x हमसे क्या पूछा उसने वास्त्विक भाग पूछा है real part पूछा है जिसके साथ i नहीं है वो इसका real part है तो real part क्या हो गया इसका cos 4x cos 4x इसका real part हो गया और 20 में option सही हो गया c cos 4x आगे बढ़ेंगे question number 21 21 की तरफ 21 में तो एक भी निकालना था इन दोनों को multiply करना था एंटू बी का मान निकालना था एंटू बी का मान निकालना था एक इतना था 1-2 और यह माइनस का 1 और यह 2 बी कितना था यह 2 है यह 6 है यह 1 है यह 3 है चलिएगा करते हैं इसको इसका कॉलम और इसकी रो का मल्टिप्लाइज होगा तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा दो माइनस दो दो माइनस दो फिर यहां पर आजाओ माइनस का दो, प्लस का दो, इसका कॉलम, इसकी रो, कितना हो जाएगे, माइनस का दो, प्लस का दो, अगला आ जाओ, सेकेंड वाला, सेकेंड कॉलम, छे, माइनस का छे, आजे आओ यहाँ पे, माइनस का छे, प्लस का छे, ठीक है, दो में दो जाएंगे, जीरो, जीरो, जीरो सभी आगे elements 0000 21 में वाला option जो होगा वो correct हो जाएगा सारे पार्ट्स जो है इसके 0 हो रहे हैं चलिएगा आगे बढ़ेंगे question number 22 में कह रहा है कि केंद्र है मतलब कि कोई भी हमारे पास एक center है 0,0 कि यह 0,0 हो गया चलो केंद्र 0,0 और दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पांच है ना माल लिजिए कि कोई किस पर से रेखा है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पांच वह यहां पे है मालो वाई चांस है ना यह दो यह 0,0 x प्लस का 3y माईनस का 5 बराबर में 0 हमें निकलना इसके वृत्य का विर्ट्य का समीकर निकालना है अच्छा केंद्र पता है अगर हम यहां से ये वालाल मनिक निकालने तो तरिज्ज का निकल जाएगी है ना इस केंद्र से डाले गए लंब की लंबाई निकाल दे तो त्रिज्या निकल जाएगी थिधा पराबर क्या हो जाएगा जिरो कॉमा जी और मूल बिंदू से डालेगे लंब की लंबय क्या होती है माइनस का पांच बते में अंडर रूट 13 माइनस रखने का कोई फायदा है नहीं है क्यों नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि हमें पता है कि जब स्क्वेर होगा हमें पता है कि मूल बिंदू से होकर जाने होता है एक्स प्लस मुलटी क्लिकेशन करें कि टृटीन स्क्वेर 13Y स्क्वेर टीकवार टो 0 dow 25 सीओ जाएगा option नобр सही हो जाएगा यहां पर दी करें करेंगे Maurice मलटिक्लिकेशन करेंगे जा जांग 22 में दी वाला ओप्शन सही हो जाएगा ठीक है चलेगा आगे चलेंगे question number 23 के पास क्या रहा है कि the order of the element minus i है न हमें group दिया गया है multiplicative group दिया गया है g g equal to group दिया गया है one comma minus का one और यह है सहाब i और यह है minus का i ठीक है अच्छा multiplicative identity का पता करते हैं इस group में कौन सी है एक ऐसी number जिसको इसके सारे elements से अगर हम multiply करें तो same element आए तो देखिए कि हम one को try करते हैं one का one से multiply करेंगे one ही आएगा one का minus one से multiply करेंगे माइनस बन ही है वही से माजाना चाहिए जिस से multiply करेंगे जिस element को वही same element बच जाना चाहिए देखिए वन का multiply minus one से किया तो वह इनिस सोना आया one का multiply कि हमने multiply हमने माइनस है से किया तो माइनस का ही आ गया यानि कि एक बात अगर हम वही पे निकाल देंगे इस का order तो हम माइनस का आई तो हम सुरू करते ही निकालना यह है माइनस का i, n बराबर पहले 1 रख लीजिए, जहाँ पे हमें identity, multiplicative identity 1 मिल जाएगे, वहीं रुख जाएगे, 1 रखेंगे, तो माइनस का i आएगे, माइनस i की पावर में n की जगह पर हम जब 2 रखेंगे, तो कितना हो जाएगा यह i square, यानि की माइनस का 1 हो जाएगा, अच्छा, जब यहाँ पे माइनस i की पावर में क्या रखा जाएगा, 3 रखा जाएगा, तो आपको पता है, एक तो पहले माइनस खुद ही देगा, माइनस i cube आएगा, और i cube की जगह पे आप रखोगे, तो माइनस i के बराबर हो जाएगा, तो यानि यह हमें देने वाला है, प्लस का i, और माइनस की i की पावर में रखो 4, यह कितना दे देगा, आपको 1 दे देगा, और जहाँ पे ही, आपको मल्टिप्लिकेटिव आइडेंटिटी मिली, जिस पावर से मिली है, वही इसका order हो जाएगा, तो इसका क्रम क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, एन इस गोल्टू कितना हो जाएगा, 4, तो order कितना हो जाएगा, इसका 4, कौन सा option सही हो जाएगा, यह वाला option सही हो जाएगा, कौन सा, इनका मान जिसके लिए a और b का हरात्मक माध्ध की पराबर होता है क्या अगर a और b हैं तो यह हो जाएगा 2ab upon a plus b टी Hell है तो हमें इनका वह मान रखना है जिससे जो हरात्मक माध्ध क्रिखे ट्राइ ला थे राप कितना हो जाएगा? एन की जगह पे-1 तो डखतो, देखो एक की पावर में आ जाएगा यह हो जाएगा अब हमारे पास a plus b बटा a b और यह भी जाएगा ऊपर यूपर हो गया 2 multiply में 2 a b upon कितना हो जाएगा a plus b तो harmonic mean कितना आ गया भाई 2 a b upon a plus b और यही सेम यहां से आ रहा है और यह किस से आ रहा है n is equal to minus 1 रखने पर तो कौन से हो जाएगा पहला वाला ही option से satisfied कर रहा है तो हम 24 में यह वाले option को करेक्ट कर देंगे आगे बढ़ेंगे question number 25 की दरफ में 25 में दिया है हमको की x is equal to कितना और इतना देखे अगर हम यहां पर एक काम करें वैसे तो आपको रटा होना चाहिए है ना वैसे रटा होगा भी x is equal to i theta ठीक है और अगर 1 by x निकाले तो बस पलड़ जाएगा नीचे सूपर जाएगा तो माइनस में चली जाएगी पाव माइनस i sin theta होता है दोनों को जोड़ेंगे यह 2 cos theta बन जाएगे कितना बन जाएगा यह 2 cos theta बन जाएगे अच्छा अब आओ इसके पास अब अगर हम इसी में power 5 कर दें तो आपको पता power यहां आ जाएगी और यहां पे अगर इसकी power 5 कर दें तो यह power कहां आ जाएगी यहां आ जाएगी और यहां पर कितना बनने वाला है 5 theta और यहीं आ जाएगी तो इसने क्या कहा x की power कितना x की power 5 plus 1 by x की power 5 simply अगर वैसे याद रख सकते हैं याद रख सकते हैं क्या यह theta था जब 1 था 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 जब 5 रखा जाएगा तो यह 5 आ जाएगा बस और कोई परिवर्टन नहीं होने वाला यह कितना आ जाएगा भाई यह आ जाएगा e की power में कितना i5 theta प्लस और e की power में ही आ जाएगा minus का i5 theta दोनों को add करेंगे cos theta plus i sin theta plus cos theta minus i sin theta दोनों कहें से लोगे तो कितना जाएगा 2 cos 5 theta 2 into cos 5 theta अच्छा theta की जगा पर उसने use किया 5 by 5 रख लिजे उससे theta की जगा पर कितना use किया उसने 5 by 5 तो 2 into cos theta तो pi into pi by 5 तो 5 से 5 कट जाएगा है ना फिर जाएगा 2 into cos pi आपको पता है कितना होता माइनस का 1 होता है minus 1 90 plus 90 and sign 90 हो जाएगा minus sign 90 कितना जाएगा minus का यह दो आगया answer कौन से हो गया 25 में यह वाला option से हो गया तो एक बात सब्सक्राइब किसके पराबर हो जाता है वह जाता है तू इन्टू फॉस्टीटा यहां टू ही रहेगा बस जो भी परिवर्तन होगा हैंना अगर मैं यह कहूं और मुझे वैलु निकालनी हो यह की पावर parking य यह घ्र जाए ऑनming byIT espionVery सब्सक्राइब हो गया मल्टिप्लाइब होने के बाद है ना तो 25 को इस तरह से हमने हल किया कि पर 26 में कह रहा है तीन बल पी टूपी और थ्री पी किसी समभाहूत रिभुज एबी बी सी और शी एक अनुदिश लगा दिया है अब देखिए चुकि एक ऐसा रिभुज है यह एक शमभाहूत रिभुज है एक एक्क्यूलेटरल ट्राइंगल है और हमें पता है कि कितना होता है में इसके बारह ऑषर है कि छ क्टीन वंगोर लिए च गीपेश के वेशा यहँए बिच कि थ्री पी की करवगा 10 120 आपके सामने है यह रखा हुआ 120 है ना इसके बाद फिर क्या करा रहा है कि 2P और 3P के बीच के देखो कितना होगा अब देखो यहां पर यह क्या है यह हमारा 2P ही तो है यह 2P है 2P और 3P के बीच का भी कितना हो जायेगा 120 ही तो होगा क्योंकि यह 60 है यह linear सब्सक्राइब कर लाय एकशान जरूर्म फबसेंटी लेना चाहेंगे तो कितना आगा 120 सब्सक्राइब कर रहें और रहे इसका पहले निकालेगा 36 घरक का गश्यावब तू क्या हो जाएगा ये हो जाएगा P बल और कितना एंगल तो ये हो जाएगा Cos 0 प्लस फिर कितना दिया गया है 2P दिया गया है और कितना हो जाएगा ये Cos 120 है ना X-axis से 2P कितना बना रहा है 120 का Plus 3P और X-axis से 3P कितना बना रहा है देखो यहां से 240 तो ये कौश 240 अब एक काम करें कैलकुलेट करो कौश 0 की वैलू 1 होती है प्लस का 1 हो जाएगा है ना पी बन जाएगी प्लस दो गुडे दो पी है और 120 कौश 120 की वैलू होती है माइनस का एक बटा दो इस दो से दो काट देंगे चलेगा प्लस तीन पी और ये कितना हो जाएगा इन टू ये भी हो जाएगा माइनस का एक बटा दो कैलकुलेट करेंगे ये कितना हो जाएगा पी माइनस पी और माइनस का तीन बटा दो पी पी शे पी कैंसिल कर दीजे ये आ जाएगा माइनस का तीन बटा 2P, माइनस का 3 बटे 2P x हा गया Y निकाल दीजे, Y भी same निकालना होगा यह कितना जाएगा P साइन हो जाता है उर्धवाधर घठक में क्या होता है शाइन हो जाता है, 36 घठक था अर इसे क्या बोलते हैं, हम लोग उर्धवाधर घठक बोलते हैं तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा P shine 0 P shine 0 plus 2P shine 120 shine 120 plus 3P shine 240 है ना shine 0 की value तो 0 हो गया यह पूरा 0 हो गया plus 2P shine 120 shine 120 की value होती है under root 3 बटे 2 under root 3 बटे 2 हो जाएगी तो यह 2P हो जाएगे और यह हो जाएगा under root 3 बटे 2 plus यह कितना हो जाएगा 3P हो जाएगा और इसकी value होती है minus का under root 3 बटे 2 minus का under root 3 बटे 2 निकाल लीजेगा आसान है कुछ खास नहीं है minus का 3 under root 2 ठीक है अब इसके बाद हमें करना क्या है यह 2 से 2 काट दीजे रोट 3P minus ään subject एलसीम लेंगे एलसीम लेंगे अट कितना हो जाएगा 2 under root 3P minus 3 under root 3P तो घल्टाने भी कितना बने बचेगा minus का under root 3 बटे 2P अब हमें क्या निकालना है हमें निकालना है परिडामी बल का परिमाण तो वो क्या होता है? R is equal to होता है root x squared plus y squared यानि कि 36 गटक और 12 गटक k square, कर दीजे भाई, यह कितना हो जाएगा? root में आ जाएगा, कितना आएगा root में? यह आजाएगा minus का 3 बटा 2, इनका करेंगे 3 बटा 2, p का i square आ जाएगा plus कितना जाएगा minus का under root 3 बटा 2, p का i square यह हो जाएगा 9P square by 4, 9P square by 4, plus यह कितना हो जाएगा 3P square by 4, calculate करेंगे 9-3 कितने होते हैं, 12P square by 4, काट दीजिए, 3 बच जाएगा यहां पर, यह किया बच जाएगा 3P square और यह लगेगा root, तो P आ जाएगा बाहर, P under root 3, कितना हैगा, P under root 3, तो उनका प्रेडामी कितना होगा, P under root 3 होगा, और कौन सौफ़न सही हो जाएगा, यहां पर, A option correct हो जाएगा, चलेगा, चलेंगे इसके बाद हम लोग, next question number 2, saver के साथ, देखेंगे, यहां पर, Y is equal to, दिया गया है, X की power में X, अब दोखो function की power function, ऐसी situation में, दोनों तरफ log लेते हैं, तो कितना हो जाएगा यह, log Y is equal to, यह हो जाएगा, log X की power X, और हमें पता है, log M की power N का क्या होता है, N log M, चलेगा, यहां पर भी, वही same process, log Y is equal to, X log X, है न, तो differentiate करो दोनों तरफ, तो log Y का क्या हो जाएगा, पहले 1 by Y, और फिर Y का फिर से क्या हो जाएगा, Y dash, यहीं कि DDX of Y है, यहीं, है न, first derivative है, चलेगा, first second से करेंगे, यह first है, और यह क्या है, second, first को छोड़ेंगे, second का करेंगे, plus second का छोड़ेंगे, first का करेंगे, ह 1, plus, और यह, log X, यह क्या है, Y dash, बटा, Y, cross multiplication करिए, Y dash ही है, यह हमारा, DDX of Y है, यहना, Y into 1 plus का log X, Y का value रख दीजे, कितना X की power X, X की power X into 1 plus log X, कौन सा option सही होगा, C option करेंगे, चलेगा, इसके बाद question number हम देखते हैं, 28, यहनी की 28, खुशन हमारा 28 क्या कर रहा है, एक परिक्षा में A के उत्तिर्ड होने की, है न, A के उत्तिर्ड होने की कितनी है, यह दी गई है, B के उत्तिर्ड होने की यह दी गई है, औ ठीक है, यह दी गई है, है न, किया A अथवा B, है न, A अथवा, अथवा मतलब union, A union B की probability क्या होगी, है न, यह क्या होता है, P A plus P B minus probability of A intersection B, अब देखो, A और B, भाई, ऐसा तो है न, दोनों क्या है, पुरी तरह से सोतंतर घटनाए हैं, कैसी है, independent event है, भाई, A, पास भी हो सकता है, fail भी हो सकता है, मतलब कि A के पास fail होने से B पे कोई असर नहीं पढ़ रहा, या B के पास fail होने से A पे भी कोई असर नहीं पढ़ रहा, यानि कि पूरी तरह से independent है, और जहां पर independent events होती है, तो इनकी हम क्या रख सकते हैं, यह हो जाएगा हमारे पास P A, मतलब कि P A intersection B की जगह हम रख सकते हैं, प्रवेल्टी आफ, P A को हम यह लिख सकते हैं, यह क्या होता है, intersection B, independent वाली कंडिशन पर यह इसके बराबर होता है, P A into P B, हैना, चलेगा, प्लस P B, P B, माइनस का, P A into P B, चलेगा, P A का वैलू कितना है, भाई, दस्शंबलो, दो जीरो, प्लस P P B का कितना, दस्शंबलो, 30, माइनस, अब इन दोनों का करना है, हमें, multiply, यानि कि यह हो जाएगा, into, multiply, यह, हैना, दोनों को multiply करेंगे, इन दोनों को multiply करेंगे, पहले इनको दोनों को add कर लो, add करेंगे, दस्शंबलो कितना जाएगा, 50, माइनस, यह कितना हो जाएगा, दस चैनल जीरो जीरो आएंगे बहुत से आप डो जीजिशे चक ले लिजेए बहुत है ठीक है डिसम्ब्र 0060 जीजिशे बस ठीक है सब्टत्रेक्ट कर दीजे माइनस का यह कितना है सब्ट्रेक्ट करेंगे तो आ जाएगा दिसम्लो चार चार है ना कौन्स आप्शन सही होगा यह आप्शन सही होगा यह निकि सी आप्शन क्या होगा करेक्ट होगा देखें कि कॉश्चन नमर ऊनुटिस सबसे पहले आप यह लिख दीजिए कि यह इसारा है कि क्या है प्रारंभिक बेग इनिशियल विलोश्टी जो है वो क्या है जीरो है अब देखते हैं टी में सेकेंड में चली गई हमें दूरी निकालना पहले वो क्या होती है यू प्लस हाफ जी इंटू टी माइनस वन अब य सबी में जीरो है तो हम पहले यू टी को ही मोडिफाई करते हैं यू टी इस इकोल टू यह तो जीरो हो गया यानि कि बना जाके हाफ जी इंटू टी माइनस वन अब यहां पर कह रहा है कि प्रथम दिती त्रिती यानि कि पहले वाले सेकेंड दूसरे सेकेंड तीसरे एस वन होता है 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 न मैंट्सकी जगा पर ना पहले में पहले से किना जाएगा टू-क वन कितना चैट गाएंगा यहां यह पर वन बचेगा यैनि यह आ जाएगी जी बाइटू एसट उप निकालोग swarm के सो웠ध निrar मैंट्सकों न wissen जैएगा भाई 3 यानि कि यह आ जाएगा 3 बटे 2 जी इसी तरह से S3 S3 कितना हो जाएगा 1 बटा 2 G इंटू 3 दूनी 6 माइनस का 1 यानि कि यह हो जाएगा 5 बटे 2 G अच्छा अब सबी का इनका हमें निकालना है रेशियो तो यह हो गया G बाई 2 रेशियो 3 जी बाई 2 ratio 5 g by 2 अब देखो हम क्या करेंगे divide करते हैं सब में g से ratio में करते ही है है ना सब से g में divide करते हैं एक minute भाई हाँ तो ये g से g g से g g g सब लब cancel हो जागा जब हम g से divide करेंगे और multiply कर दो 2 से इसी में तो ये 2 भी cancel हो जाएगा अब बचा क्या हमारे पास 1, 3, 5 है ना तो अनुपात जो होगा इसमें 1, 3, 5 का अनुपात होगा यानि कि 29 का जो भी option होगा वो क्या होगा correct होगा चलिएगा question number 30 question number 30 क्या कोई धन्रासी चक्रवद्धी ब्याज से 5 वर्सों में 2 गुनी हो जाती है तो उसी ब्याज दर से वो धन्रासी कितने समय में 8 गुनी होगी है पहले x होती है फिर क्या होती है 2x हो जाती है फिर क्या होती है 4x हो जाती है इसके बाद क्या होगी 8x तो कहरा कितने समय में 8x होगी तो देखिए यहां पर कितना टाइम लगा होगा इसे यहां पर पांस साल लगे होंगे यहां पर कितना लगा होगा पांस साल और यहां पर कितना लगा होगा पांस साल पांच दस पांच पंद्रा पंद्रा साल में यह आठ गुनी हो जाएगी यह ना कितने गुनी हो जाएगी smallest possible teacher n की value क्या होगी थारा सबसे पहले जो भी यहां पर given है इसे लेकर चाहिए यहां पर given है one plus i divided by one minus i पहले इसे आप क्या करेंगे one minus i की conjugate क्या होगी one plus i one plus i का उपर multiply one plus i का नीचे multiply उपर क्या बनेगा one plus i का whole square यानि की one plus i का whole square हो जाएगा one plus i square plus two i divided by नीचे क्या हो जाएगा a minus b bracket में a plus b bracket में a square minus b square यानि की one का square minus i square अब देखें यहां पर हम value रखेंगे i square के value minus one रखेंगे one minus का one हो जाएगा plus यह दी गई two i divided by one minus i square की value minus one रखेंगे यह one और plus one cancel हो गया minus one यहां बच्चा हमारे पास two i अब यहां पर देखेंगे one minus one दोनों मिला कि one plus one बन जाएगा यानि की two बन जाएगी two को two से cancel करेंगे एक कोल्टू आ जाएगा i यानि की one plus i divided by one minus i की जगह पर आ गया i i की power क्या है n जिच कोल्टू कितना है one तो कह रहा है n के ऐसी कौन सी smallest portion चीज़ यह जो option दिये गए है आपको 8 दिया गया है 12 दिया गया है और 16 दिया गया है तो क्यों से smallest value रख की जाए जिसके लिए true हो तो देखो यहां पर सबसे smallest digit को पहले हम try करेंगे अगले option को try करेंगे चलिएगा i की power हम 4 लेके चलने सबसे smallest portion टीजर हमें यहां 4 दिख रहा है i की power 4 i की power 4 is equal to 1 होता है मतलब यह से satisfied कर रहा है यानि कि जो smallest digit होगी वो कौन सी होगी इज्माले पॉस्ट्यून टीजर जो होगा वो क्या होगा n is equal to 4 यानि कि जो correct option होगा हमारे पास वो क्या होगा c होगा 31 का c इसके बाद देखें question number 32 question number 32 जो है बहुत ही अच्छा question है या आपके work and time से आया है पहली unit है आपके syllabus की push से आया हुआ है कह रहा है if three men working three hours per day make three toys in three day then the number of toys which can be made by six men working six hours per day in six day तीन आदमी तीन घंटे प्र दिन कार करके तीन खिलों ने तीन दिन में बनाते है देखेंगे यहां फिर formula ज़न समुपल साइस्टेमाल करेंगे है यह हो गया हमारा M1 यानि कि number of man into फिर D1 D1 क्या है दिन और कितने घंटे कितने घंटे होना है यानि कि इसके लिए हम H1 इस्तेमाल करेंगे है divided by काम कितना हुआ W1 यह equal होगा किसके M2 मायन बढ़ा दो जब बढ़ा दो गटा दो D2 देन हो गए है H2 क्या हो गया? घंटे divided by W2 यह जो बाद वाला काम होगा और चलिएगा M1 यह पहले वाले हम काम कर देन आदमी तीन घंटे यह गंटे वेली काम कर रहे हैं तो 3 खिलोने 3 दिन में बना तो तो आदमी कितने है तो दिन कितने है 3 और घंटे कितने हैं भाई उसारी हां घंटे कितने हैं 3 पिसलोने हैं कितना चिलोने बन रहा है शंक्या कितनी हमारें किटना हो चैनलो के 카नलना है इत्प साथ करें डैने कितने कह दिन में कर रहे हैं जुरु डैनने officers काम ल्वर नहीं पल दीजिस्त करने जायर को और यह हो जाएगा तीन दूनी 6, 3 एकर नम तीन, अब तीन दूनी 6, 2 दूनी 4, 6 दूनी 12, यहां कितना बचा भाई, यह बचा 1 by 1 is equal to, 6, 24, 24, 24 बटा, डबलू 2, क्रॉस मल्टिप्लिकेशन करेंगे इसका गुड़ा, डबलू 2 बराबर आ जाएगा, 24, 24 बनेंगे, 24 बनेंगे, 24 बनेंगे, 24 बनेंगे, 24, कौन सा ओप्शन सही होगा, 3 ओप्शन सही होगा, यहां पर, 3 ओप्शन 24 है, वो करेक्ट होगा, चलेगा, question नमर देखते है, 33, question 33 है, आपके सामने attempt करिये, यहां पर बताना है, कितने त्रिभुष संभव हैं, एक question इसका आता है, यहां पर बताना है, कितने त्रिभुष संभव हैं, एक question स्थाइप का हर exam में टपक जाता है, चलेगा, यहां पर हमें दिया गया है, यहां पर बताना है, तो लेकिन चलेगा, यहां पर ट्राइ करते हैं, हम लोग उने पढ़ा है, sign rule, sign rule, sign rule, sign rule क्या है, तो भुज के भुजाओं में अनुपाद दोगा, इसकी जाके अनुपाद, यह संगत अनुपाद दोनों क्या होते हैं, बराबर होती है, यह क्या हो जाएगा, sign rule, is equal to c, बता sign c, यह ratio क्यों होते हैं, एक पल होते हैं, चलिएगा, यहां पर a की value रखते हैं, यह दोनों ratio ले लिजें, हमसे c की अभी जोरोती है, c है ही नहीं, यही से decide हो जाएगा, मुझे लग राज यह इतना ही दिया है, a का value कितना है, 2, और sign a का value कितना दिया है, 3 बता 7, is equal to b का value कितना दिया है, 5, साइन भी निकालना है, जो भी हो, चलिएगा, यह साथ पहां चला जाएगा, उपर चला जाएगा, multiply होगा उपर, साथ दोनी कितना हो जाएगा, 14, 14 बते 3 is equal to, 5 बता sign b, 5 यहां आ जाएगा, 15 हो जाएगा, फिर, कितना बचेगा हमारे पास 10, एक हो जाएगा 10, 100 ले लिजी, कितना आ जाएगा, जो भी value आएगी हमारे पास वो क्या होगी, more than 1 होगी, एक से जादा होगी, और जो sign की value होती है, sign कहां तक, sign की range होती होती है, minus 1 से plus 1 तक, यानि की, plus 1 से जादा बड़ा मान इसका होता ही नहीं, जब इसका plus 1 से जादा मान ही नहीं होता, तो हम यहां पे 1 को, sign B की value जो है, more than 1 कैसे हो सकती है, मतलब कि कुछ तो दिक्कत है, यानि कि यह त्रभूज ही नहीं बन सकता, ऐसा त्रभूज ही नहीं बनेगा, जहां पे sign B जो है, उसकी value क्या हो, एक से ज्यादा हो, यानि कि ऐसे कितने त्रभूज बनेंगे, 0 त्रभूज बनेंगे, जहां पे त्रभूज कितने बनेंगे, 0 बनेंगे, चलिएगा, इसके बाद 34 देखते है, question 34, question 34 दिया गया, y is equal to 4 minus x square, तर था y is equal to x square, कि बीज का पुर्टी 6 पोर्ट, हमें निकालना ह एंगल आफ इंटरसेक्शन, है ना, तो एंगल आफ इंटरसेक्शन का फॉर्मूला तो हमें पता ही है, है ना, फॉर्मूला क्या होता है, यह होता है, 10, 10, theta is equal to, m1 minus m2 divided by 1 plus m1, m2, है ना, उससे पहले हमें m1, m2 निकालनेंगे, m1, m2 कैसे निकलेंगे, पहले तो हम इन दो interaction point निकालने फिर दोनों का m1, m2 निकालने, जमने उन दोनों की मीच्ट ऑश, अब इन दोनों को हल करना हो यानी प्रति छे दंख भिंदू निकालना है, intersection point निकालना है, चलिक है इन दोनों को हल करने के लिए क्या y बराबर x-square तो यहा है, तो यहान लिएक पायर रख लि हो जाएगा और माइनस का x square x square इधर आ जाएगा यह हो जाएगा 2 x square is equal to 4 यह हो जाएगा x square is equal to 2 x is equal to कितना आ जाएगा plus minus root 2 है ना हम यहाँ पर सिर्फ root 2 ले रहे हैं plus वानी value ले ले लेगा ठीक है x की value निकल के आ गई x की value हम उठा के रखेंगे तो दूसरे वाले एक प्रेशन से y कितना आ जाएगा हमारे पास वह दो आ जाएगा यानि कि हमारे पास point of intersection बना वह क्या बन गया point of intersection बन गया root 2,2 root 2,2 यह point of intersection बन गया अब हम निकालते है प्रवड़ता यहां से differentiate करके प्रवड़ता भी निकाली जा सकती है ना y is equal to कितना होता है 4 minus का x square तो इसका m1 यानि कि y dash पहले निकालो differentiation कर दो इसका तो 0 हो जाएगा और इसका कितना हो जाएगा माइनस का 2x हो जाएगा अब यह क्या है हमारी m1 इसे मानके चलते हैं पहली प्रवड़ता है पहली प्रवड़ता भिंदू रख दीजिए at under root 2,2 यानि कि x की जगप under root 2 रखना तो यह कितने आ जाएगी यह हो जाएगा y' is equal to 2x है ना x का value कितना है हमारे पास वही है यानि कि हमें यह y' जो निकालना है यानि कि इसे हम m2 लेके चल रहे है m2 बराबर कितना हो जाएगा 2x है point रख दीजिए m2 at कहां पे root 2,2 पे कितना हो जाएगा root 2 आ जाएगी यह ना दोनों value मिल गई, m1 भी मिल गई, m2 मिल गई, m2 मिल गई अब उठा के यहाँ पे पठक दीजिए अपने आप answer आएगा, m1 का value कितना है, m1 यहाँ पे दिया गया है, m1 माइनस का 2 root 2, कोई बात नहीं, m2 का value आया 2 root 2, ठीक है, divided by 1 plus m1, m1 का value कितना है, यह है minus का 2 root 2, माइनस का 2 root 2, into m2 का value कितना है, 2 root 2, चलेगा, यह दोनों को करेंगे multiply, ऊपर कितना हो गया, दोनों को add करेंगे, minus का 2 root 2, 2 root 2, दोनों मिला के minus minus की संख्याँ add होती है, एडा, under root 2, divided by 1 minus, यह कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा, minus का 8 हो जाएगा, subtract करेंगे इसे, घटाएंगे नीचे root 2, बटा, minus का 7, minus minus हटा दीजिए, यहनि कि अब यह यहाँ पर आ गया, हमारे पास यहाँ लिख रहे है, छोड़ी से जगा की स्वाट पर जाएगा, 10 theta बराबर आ चुका है, 4 under root 2, divided by 7, तो theta बराबर कितना हो जाएगा, 10 inverse 4 under root 2, बटा में 7, यह हो गया हमारा क्या, इन दो के बीच क्या, angle, है न, तो उनसा option सही है, option B is correct for this question, है न, इसके बाद देखेंगे, question number 35, इसके बाद 35, चले, 35 में हमसे principal value पूछी गई है, कि what is the principal value of sine inverse sine 2 by by 3, अब देखो, जो sine का मान होता है, यहाँ पे, है न, यह sine, यह दिया गया, sine inverse, sine 2 by by 3, है न, sine का जो मान होता है, वो क्या होता है, minus pi by 2 से plus pi by 2, क्या बीच होता है, minus pi by 2 से plus pi by 2, यहाँ पे, लेकिन यह value कितनी है, आप देखो, 2 pi by 3 में, आप pi की value अच्छी रखोगों, यह 120 आएगा, 120 है, यह इस range में नहीं है, लेखेगा, जब नहीं है, तो देखते हैं, उस range में ला और apply करें, sine 180 minus theta, कितना होता है, sine theta ही होता है, second quadrant में जाएगा, sine theta ही होता है, यानि कि यह हो जाएगा, sine pi by 3, अब जो pi by 3 है, वो इस range में है, तो आप क्या करेंगा, sine से sine दोनों क्या होंगे, neglect हो जाएगे, कितना बचेगा हमारे पास, pi by 3, यानि कि यहाँ पे जो option सही होगा क्या होगा, principle value क्या होगी, pi by 3, यानि, चलेगा, next question देखेंगे, question number 36, question number 36, समझे कर रहा है, कि सर्दिस, इतना, और इतना, एक समतली है, तो एक आमान ग्याद कि जी, एक आमान ग्याद करना है, जबती, यह क्या है, एक समतली है, थोड़ा सा concept समझने की कुशिश की भी है, समझे का, हमारे पास अगर मा लिजे, एक सदिस दिया गया है, a1, x, sorry, a1, i, a1, i, plus, b1, j, plus, c1, k, और दूसरा दिया गया है, a2, i, plus, b2, j, plus, c2, k, तिसरा दिया गया है, a3, i, plus, b3, j, plus, c3, k, अब हमझे यह कहा जाए, कि यह जो तीनों है, यानि कि जो तीनों वेक्टर्स हैं, यह क्या है, को प्लेनर है, यानि कि समतली, तो यह समतली तब होंगे, जब, a1, b1, c1, यानि कि इनके कोफिशियंट से बना, जो determinant होगा उसकी value क्या हो, 0 हो, तब यह क्या होंगे, sum तली लोगे, a, b2, और यह c2, और यह अपार आ जाएगा, a3, b3, और यह c3, अगर यह sum तली है, यह coplanar है, तो यह value क्या होना चाहिए, 0 होना चाहिए, तब क्या होगा, यह concept है, इसे याद रखेंगे, या कहीं तहरी आप लोग इसकी अपने लिख सकते हैं, चलेगा, इसके बाद हम आते हैं, question number 36 में, इस concept को apply करेंगे हैं हापे, तो यह तब coplanar होंगे, यह तब coplanar होंगे, जब इनके coefficient से बना determinant की value क्या होगी, 0 होगी, बनाते हैं हापे, यह ना, पहला वाला दिया गया है, जब को पहले वाले है, 2, 2, minus 1, और 1, कहीं गल्पी हो जाती है, minus 1 को लोग छोड़ देते हैं, वो बहुत बढ़ी टूटी का कारण बन जाती है, पूरा question गलत हो जाता है, minus 1, और यह बहुत ही, साउधानी के साथ करना है, बरसने को, 2, minus 3, और यह यहाँ पर हो जाएगा, 3, और यह A, और यह 5, चुक यह चुट जाएगा, और यह चुट जाएगा, यह हो जाएगा, 5, 2, 10, 10, 10, 10, plus 3, 8, 10, plus 3, 8, यह minus को अल्रेडी होता हुदा, वहाँ पर minus है, पहले से, तो plus का 1 हो जाएगा, इंटो, यह चुटेगा, और यह चुटेगा, 5, plus 3, तो 9, है ना, minus लगा हूँ अल्रेडी, तो 5 प्लस नौ हो जाएगा, प्लस बन हो जाएगा, इसे छोड़ दो, इसे छोड़ दो, यह a-6, यह a है, a-6 is equal to 0, चलेगा, अब इसे क्या करते हैं, देखते हैं, ठीक है, यह दो है, यह हो जाएगा, 20 2-6, प्लस 6a, यह कितना हो जाएगा, 14, प्लस, a-6 is equal to 0, चलेगा, इसे के बाद यह हमारे पास हो जाएगा, यह a-6 हो जाएगा, इकलब यह था, a-6, छेक है, यह 7a हो जाएगा, यह 7a हो जाएगा, यह 7a हो गया, और यह कितना हो गया, 20 और 34, आप इसमें क्या करें, चौदा में 6 जाएंगे, 8 बचेंगे, यह हो जाएंगे 28 है, प्लस का 28 is equal to 0, 7, a is equal to हो जाएगा, माइनस का 28, a is equal to हो जाएगा, माइनस का 28 divided by 7, 7 बने 7, 7 फो जाएगा, यानिकि माइनस का 4, यह गलती कभी नहों कि यह माइनस आपको छोट जा, यह साही चीज़े देखना है, वरना प्लस और 4 भी उप्सन में है, और माइनस 4 भी उप्सन में है, यहां पे 36 में जो सही होगा, हमारे पास वो सही होगा, चलेगा, इसके बाद हम चलते हैं, question number, 60, यहां पर point दिया गया है, बहुत हिस्तानदार है, यहां पर point दिया गया और हमसे पूछा है, कि असन रेक है, सन रेक ही है, कोलीनर है, यह तीनों points कोलीनर है, इसे दो तरीके सम कर सकते हैं, एक तो इससे बनने वाले triangle का area, 0 होगा, 9th वाला method जो है, है ना, थोड़ा सा गर यह line हो गए, यह जब line हो गए, यह अगर यहां पर point बनता था, अगर a, 0 है, यह मान के चलती है, हमारा a, 0 है, और यह वाला इन्होंने दिया है, 0, b, तो वो कहीं by chance मानता हूं कि यह ऐसे-एसे कर गया होगा, और यहां पर हमारा point आ गया 1, 1, 3 point हमने इसे रेका में रख रह होगे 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 होगे, इसमें कुछ भी नहीं है, इस एका का समी करण होता हो, क्या होता है, xy a plus y by b is equal to 1, अब देखो हमने क्या कि आफ्टगर से इसे कर रहे हैं, यह line जो है, हमारी इस line के समी करण है, और इस line के 1,1 स्थित है, अगर यह स्थित है, तो आप x की जग़ तो क्या करो, पास करवा दो इस line को 1,1 से, अगर पास होगी तो इसे satisfied करेगी, यानि कि x is equal to 1, और y is equal to 1, अगर इसमें रख दिया जाए, तो इस तभी पास करेगी, चलेगा, x is equal to 1, 1 by a plus 1 by b is equal to 1, और प्रश्ट में हमसे किसी का value उच्छा है, तो क्या होगा, एक आप triangle वा यहां पर रेखा की, रेखा के विफिंद रूप होते हैं, चांगते हैं हम सभी, form of line, रेखा के रूप, तो रेखा के रूप हैं, ने में हम लोग से अभी discuss कर रहे हैं, यहां पर पहले के हम बात करें, प्रवर्दा अंताखंड रूप, यानि कि gradient slope form, प्रवर्दा अंताखं रूप, चले, प्रवर्दा अंताखंड रूप क्या होगा, ऐसा होगा, एकसे से हमारा और यह लाइन, यह लाइन जो है, यह अच्च पे सी अंताखंड काटती है, और यहां से मिल जाएगा, थीटा दिया गया है, तो थीटा बराबर, 10 थीटा बराबर M होता है, यानि कि ज format Y बराबर M X प्लस C है, इसे हम लोग बोलते हैं, प्रवर्दा अंताखंड रूप, यानि कि slope intercept form, दूसरे के हम बात करें, intercept form यानि कि सिर्फ इसे बोलते हैं, अंताखंड रूप, अंताखंड रूप, अंताखंड रूप में क्या होता है, XH और YH दोनों में रेखा अंताखंड काट रही हैं, तो B, तो इस रेखा का समय के राड़ होता है, X Y A, प्लस Y Y B, तीसरा perpendicular form है, यानि कि लंब रूप है, लंब रूप, लंब रूप क्या होता है, माल लिए कि हमारे पास access है, यह access है, और यह हमारी रेखा है, जिसकी equation निकाल रहे हैं, और इस रेख इस दोरान जो इस रेखा का समय के राड़ होता है, जो होता है, X of alpha प्लस Y sin alpha बराबर P, इसके बाद तीसरा रूप, चौथा रूप जो होता है, जो होता है, एक बिंदू प्रवड़ता रूप, है ना, एक बिंदू प्रवड़ता रूप, यानि कि 1 point, 1 point slope form, है ना, देखे ये Y minus Y1 is equal to होता है, M into X minus X1, है ना, दूसरा क्या होता है, two points form, है ना, यानि कि 2 बिंदू रूप, यानि कि रेखा हमारी क्या होगी, 2 बिंदू से होकर जाती है, X1, Y1, और X2, Y2 से होकर जाती है, तो ऐसे condition में क्या होता है, Y minus Y1 is equal to, Y2 minus Y1 divided by, है ना, ये वही नॉर्वल है, है ना, सवा सब्सक्राइब कैटिटेल और स्मॉल आगर है, कोई दिक्तफ में, X minus X1, है ना, या, Y minus Y2 is equal to, ये हमारा सेम रह गए है, ये प्रवड़ता ही होती है, दो बिंदू से, अब कभी दो बिंदू अगर आपको दे दिये जाए, कभी दो बिं में, तो काम आएगी, पहला मेने क्या बताया, slope intercept form, दूसरा intercept form, तीसरा perpendicular form, चौथा, one point slope form, और पांचमा क्या था हमारे पास, two points, जो मारे पास दो बिंदू होगी, ये चलेगी, इसके बाद हम चलते है, question number next, हमसे पूछ रखा है, कि 8 क्रम वाले चक्री समूह के जनकों की संख्या क्या होगी, ये हमें बताना है, चलिएगा, इसके जनकों की संख्या हमें बतानी, नंबर साफ जनरेटर बतानी है, इसे हम लिख सकते हैं, five, और ये हो जाएगा, two point power three, पर इसके बाद हमें पता है, number of जनरेटर निकालने के लिए, ये पी की पावर एंड है, number of generator क्या होंगे, मालों, पी की पावर एंड है, ये हो जाएगा, यहां पर बचेगा यानि कि 8-4 कितना आएगा 4 आजाएगा कितने जनरेटर होंगे यहां पर हमारे पास 4 जनरेटर होंगे यानि कि 38 का कौन सा ओप्षन सही होगा बी ओप्षन क्या होगा और चलिएगा यहां पर question number 39 question number 39 भी है बहतरीन question है कि A और B दो आभ्यू है यहां पर हमें 2 matrices दिये गए हैं और एक बात हैं पर हमें यह बताई गई है कि A B जो equal to यहां पर B है और B A जो equal to A है तो हमें A square plus B square किसके बराबर होगा 2AB, 2BA, A plus B, AB देखते हैं जिसके भी बराबर होगा इसको निकालना है A square plus B square चलेगा इसे हम लिख सकते हैं A, A, A square लिख सकते हैं A into A, plus B square को किया लिख सकते हैं A into B, अच्छा अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान देना है इस A की जगा और इस B की जगा पर हम रख सकते हैं B, A और इस B की जगा पर अब रख सकते हैं A की जगा पर रख सकते हैं A की जगा पर हम रख रहे हैं B, A, B, A plus B और यहां पर B की जगे पर काह रख रहे हैं A, B, रख दिया आप देखें यहां पर अब ये और ब को हम साथ ले-ले तेहें अब एक और बहुत है वहीं पर नद पर्ञाक वहीं बहुंद हाट इसे लिए रेता बी ए प्लस और बी ए की जगह पर कहा रख सकते हैं अब देखो कोई option match नहीं कर रहा है तो मतलब कि यह संभाना है थो यह संभाना हो नहीं सकती यह संभाना हो यह नहीं सकती है ना किसी किसे में बी ए ए बी हो सकता है बी ए अलग बेसी मांपा बी करें पॉसbbARS और वी पॉस्पल करें और वी और अलग अलग है थो हम दोंहों को तो यह option को तुरंट टिक कर देंगे, लेकिन यहां पर B A की जगा हम फिर से A रख सकते हैं, तो B A किसके बराबर है, A के बराबर है, plus, और A B किसके बराबर है, B के बराबर है, यानि कि option कौन सा correct होगा, C, यानि कि A plus B के बराबर होगा, चले, इसके बाद हम चलेंगे, question number 40, question number 40 बहुत ही बहतर इन question था, यानि कि कहने का मतलब यह है मेरे, X plus Y is equal to हो जाएगा, 10 inverse A plus IB, अब हमें क्या करना है, हमें एक काम यह करना है, कि हम इसके conjugate को भी साथ में ले ले, यह क्या हो जाएगा, conjugate में क्या होंगे, क्या करते हैं हम लोग, यानि कि संयूगियों में क्या करते हैं, I को minus I से replace कर देते हैं, यह minus का I, जहाँ जहाँ आई है, वहाँ minus I, आई रग दो बस, 10 inverse A minus का IB, चलेगा, अब इन दोनों को हम क्या करेंगे, एड करेंगे, एड करेंगे तो यह दो लो, cancel out हो जाएंगे, जो cancel हो जाएंगे, तो 2X हो जाएगा, X और X कितने हो जाएंगे, 2X हो जाएंगे, और यह हो जाएगा, 10 inverse A plus IB, प्लस, 10 inverse A minus का IB, अब इक बात में पता, पहले से, 10 inverse A plus, 10 inverse B बराबर formula क्या होता है, 10 inverse A plus B divided by 1 minus का AB, यह formula होता है, यह formula यहाँपे हमें apply कर देना है, अच्छा, 10 inverse X है यहाँपे, जहने दीजिए, यह हो जाएगा, 2X is equal to, 10 inverse हो जाएगा, formula apply करेंगे, तो कितना हो जाएगा, A plus IB plus A minus का IB, divided by 1 minus 1 bracket में, A plus IB, अदूसरे bracket में, A minus का IB, है न, चलिए, 10 inverse इदर आजाएगा, यह 10 2X हो जाएगा, 10 2X is equal to, अब दोगों यहाँपे, यह दोनों cancel out हो जाएगा, यह 2A हो जाएगा, 2A divided by 1 minus, जोगों यहाँपे, A plus IB, एक bracket में है, A minus IB, एक bracket में है, तो यह हो जाएगा, A square minus I square, B square, और यह हो जाएगा, A square, I square के बेलों minus 1 रखते हैं, तो A square plus B square हो जाएगा, तो इस bracket को हल करने पे कितना आया है, A square plus B square, calculate करते हैं, 2A minus का अंदर multiply कर दो, 1 minus A square minus B square, कौन सा option करते होगा, यहाँपे, यह दिया गया, C option क्या होगा, correct हो जाएगा, question number 40 में, चलेगा, इसके बाद चलेंगे, question number 41, question number 41, जो होगी एक बहतरीन question है, देखेंगे, यहाँपे पहले तो हम concept देख लेते हैं, concept देख लेते हैं, पहले हम प्रस्ट को करेंगे, एक बात आपको बता देएं, आपको यहाँपे, कौन सा के विस्तार में, X से सोतंत पद बताना है, कौन सा पद है, तो पद के लिए सबसे पहले आपको R की value निकालनी आना चाहिए, R की value प्रस्ट को देखते हैं, यह आपके mind में क्लेक कर जानी चाहिए, हैना, देखते के expansion में, X की power M के coefficient के लिए हैना, इसके coefficient के लिए क्या करते हैं, जो हमारा R होता है, R बराबर होता है, N alpha minus, N alpha minus M, बटे, alpha plus beta, इस concept को याद रखना, आपके दो question पक्के होते हैं, हैना, X की power alpha plus 1 by beta की power N के प्रसार में, X की power M का गोडान का जब भी निकाला जाएगा, तो यहाँ पे, इसे याद रखना हमें कि यहाँ से R मिल जाएगा, और तुरंत T R plus 1 निकाल देगा, हैना, T R plus 1 हमें पता है, T R plus 1 बराबर क्या होता है, N, C, R, और X की power में N minus R, और A की power R, हैन तो यहाँ पे कई चीज़े clear हो चुकी, alpha क्या है, पहले वाले X का coefficient, beta क्या है, यह और N क्या है, power उसकी, यहाँ पे देखते हैं, चलेगा, पहले R निकालेंगे इस प्रसार में, आपके सामने एक दम practical करते हैं, X से सोतंतर पद जो भी होगा ना, वहाँ पे X की गोडान को ज जीरो होगी, यानि कि हमें, यहाँ पे X की पावर alpha, plus 1 by X की पावर beta की पावर N के प्रसार में, X से सोतंतर पद है, यहाँ पे X सोतंतर होगा मतलब वहाँ X होगा ही ने, यानि कि X की पावर क्या हो जाएगी, 0, यानि कि जो X की पावर M थी, M की वेलू कितनी हो गई, 0, यानि कि यहाँ पे alpha की value कितनी है, 1, और beta की value कितनी है, 1, और N बगाबर कितना है, 6, M बगाबर कितना है, 0, तो अब R तो आराम से दोड़ा के निकाल देंगे हैं, अब R को मिजालती है, तो यहाँ पे R बगाबर क्या पता है था, N alpha minus का M बटा में alpha plus beta, n का value 6, into alpha का value 1 minus का 0, तो बटा 1 plus 1, इन दोनों की value 1 है, और यह 6 बटा 2, यानि कि आया 3, अच्छा, यह आ गया 3, यानि हमें क्या निकालना है, T R plus 1, यानि कि T 3 plus 1, अच्छा, N का value, NCR होता है, N का value 6, C, R का value 3, X, X की जगह पे है, 2X, है न, 2X की power N minus R, यानि कि 6 minus 3, 6 minus 3 मतलब 3, into 1 by 3X की power R, R का मतलब 3, है न, 6C3, इसको भिस्तार कर लेकिन, तो यह कितना हो जाएगा, 6, बुडे, 5, बुडे, 4 है न, ऐसे पलट लिए गोर, जेखो 6, 3 है नीचे, तो तो 3 बार back चे रहे जाओ, 6, 5, 4, divided by C होगा, तो इसे पलट लि फिर से 3 दिखा, जितना होगा, उसको फैक्टर लिल दो लुटा कर लेंगी, है न, यह हो गया, into 2 की power 3 का मतलब 8 हो गया, into x की power 3, 8 बटा यह कितना हो जाएगा, 3, 9, 1, 27, x3, है न, हैंसल करनो, उसे इस से काड़ जो, है न, इसके बाद यह 3, 2, 6, यह कर जाएगा, उपर क् पांचोंग 20 और 8, 20 गुड़े 8 करेंगे, कितना हैगा, 160 divided by 27, है न, 160 divided by 27, कौन सा अप्सन सही होगा, 51 में अप्सन सही होगा, C, है न, करिएगा, इस कॉंसेप्ट को 2-3 बार करिएगा, से लेटर 2-3 प्रशन करिएगा, मामला अपने याप के लियर हो जाएगा, है न, चलत समांतर चकुर भुज दिया गया है, हमें उसकी सनलग भुजाएं दी गई है, चलिएगा, पहले हम यहाँ पर एक समांतर चकुर भुज बना लेती है, यहाँ पर एक समांतर चकुर भुज बना लेती है, यह है समांतर चकुर भुज बना लेती है, यह है समांतर चकुर भु 9 five ciud dot चलिएगा है यहाँ पर फिगर मैंने कंप्लीट कर लीह है यह हमें क्या खाए खैर किमेथ सेवेर की सेट्व धू SPL आप देखिएगा अंहें को यह दोनों का point of intersection मिंदू इन दोनों का कटान बिंदू मिल जाए, समीकरण ये और ये, इन दोनों को हल करके हम लोग ये निकालेंगे इन दोनों की मदद से इन दोनों रैखित समीकरणों को हल करेंगे और हल करके हम निकालेंगे एक शौर वाई कमान जो कि ये पॉइंट हमें मिल जाएगा, पात बटे तीन माइनस चार बटे तीन, फिर इसके बाद हमें पॉइंट भी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, ये लाइन और ये वाली लाइन, ये लाइन, ये हमारे क्वेसन यहाँ पर लिखा, वह 11x प्लस 7y बराबर 9, इन दोनों को हल करेंगे, यानि कि 7x प्लस 2x गोल को 0, और 11x प्लस 7y गोल को 9 को हल करेंगे, ये पॉइंट मिल जाएगा, अब ये बीडी जो लाइन है, जो बीडी लाइन ह है, वो मिल चुकी है हमें, इस लाइन, इस डोनों hani mはいli मील चुका हाँ रिबी जो को मिल चुका हाँ, हमिल जो मिल चुक्तaca है या यह होता है पेलेलो ग्राम में इस कंडिसन यह होती है कि इसके डाइगनल होते हैं वो बाइसेक्टर होती है एक दूसरे को दो इक्कॉल पार्ट्स में डिवाइट करते हैं मतलब यह इनका में पॉइंट होता है तो यह एक प्वेस्न मिल जाएगी तुरंत अगर यह मीड प्लेस माइनस का दो बटा तीन है और उसके बाद माइनस का चार बटा तीन प्लेस का साथ बटा तीन बटा दो यहां पर देखो पांच में तीन जाएंगे प्लेस माइनस का साथ तो उपर बचेगा तीन बटा तीन प्लेस बटा तीन का यह चुका है एक बटा दो यहां कि दोनों का पुछेष बिंदू आगया एक बटा दो अब दो तो हम क्या करें कोई option ट्राइ कर लेते हैं तो हमारे पास यह है कि इन दोनों बिंदूँँ से होकर जाने वाली जो बिंदू वाला जो भी मैंने बताया था आपको लास्ट वाला दो बिंदू रूप लगा के हम रेखा कर समय कर निकालने दूसरा यह है कि इन option में try कर ले जिस जीरो जीरो रखोगे तो सभी को try कर जाएगा जीरो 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 सम में satisfied हो रहा मतलब कि इस वाले option से clear नहीं हो पाएगा कभी कभी इसी से clear हो जाता हो सकता एसी से हो सकता था लेकिन आप देखो one by two one by two रखके देखते जिस option में satisfied हो जाएगा वही question है क्योंकि जो line AC का समय क निकाल गें वही final जेखों यह पर एक बटे दो एक बटे दो रखेंगे याधा यह निक हो जाएगा यह option तो हो नहीं सकता थीर साथ बटे दो मैनस गारा बटे दो यह भी 0 नहीं हो सकता यह हो जाएगा हना एक बटे दो मैनस एक बटे दो कुपना जाएगा zero satisfied कर रहा है क्य तो इसमें कुछ नहीं था, गोटास एक दम कोई दिक्टत नहीं, आपको फर से एक बार में समझा देता हूं, कुछ नहीं करना था पहले हमें, यह दोनों हमें क्या दिया गया है, यहां पर सनलग में भुजायर दी गई है, तो सेक्ट्व नंबर दी गई है, यह साइट्स और यह साइट से हमें यह पॉइंट निकालेंगे, फिर यह दाइगनल दिया गया है, इन दोनों ख़ल करके यह पॉइंट निकालेंगे, फिर यह दाइगनल और यह दाइगनल और यह दाइगनल दिया गया है, तो इससे यह वाला पॉइंट निकालेंगे, जैसे मिल जाएंगे यह दोनों पॉइंट्स हमें, यह दोनों पॉइंट्स जैसे मिल जाएंगे, हमें इनका निकालना है, यह intersecting points, इन दोनों का mid point, जैसे mid point मिल जाएगा, जो question होगी, वो उसे satisfied करेगी, इस micron की हमसे इस diagonal की question पूछी जाएगी, हैना, तो 1 को 1 बटे 2, को म 1 बटे 2 satisfied कर रहेगी, इसलिए हमारा यहीं option correct हो जाएगा, इसके वाद हम लोग करेंगी question number 43, यहनी की 43, प्रसुशंक्या 43, प्रसुशंक्या 43, हमसे करेंगी, modulus x, chi square minus, modulus x, हैना, यहां पर देखने, modulus x दिया, modulus x का मतलब क plus x, हना, और क्या होगा, minus x, हना, plus x, minus x, यानि कि एक बार x की जगह पर plus x रख ले, try कर लेते हैं, और एक जगह पर minus x रखके try कर लेते हैं, फिर जितने option निकल काएंगे, उन्हें इसमें देख लेंगे, रखके, जो जो satisfied करेगा, वो इसका मुहलों की संख्या होगी, जो satisfied नहीं करेगा, उससे, क्या करता है, reject कर जाएंगे, हना, चलेगा, जहाँ पर x है, वहाँ पर plus x से पहले रखके देख लेगे, यह x square हो जाएगा, और यह minus 3x हो जाएगा, plus 2 is equal to 0, हना, इसे हल करेंगे, तो कितना हो जाएगा, x square minus 2x minus x plus 2 is equal to 0, पॉमल लेंगे, पॉमल लेंगे, x 3 हो जाएगा, x minus 2, है ना, x minus 2, माइनस का 1 पॉमल लेंगे, x minus 2 is equal to 0, यहाँ कि यहाँ से x की value दो निकल क्या गई, एक आ गई, x बराबर 1, दूसरी आ गई, x बराबर 2, अच्छा, अब आप क्या करिए, x की जगा पर minus x रखके देख ले plus 2 is equal to 0, मॉडल लेंगे, x 2 हो जाएगा, इसे हम calculate करेंगे, खल करेंगे, इसी तरह, x के 2 मान मिल जाएगे, एक आजाएगा, minus 1 और एक कितना आजाएगा, minus 2, यानि अब हमें x के 4 मान मिल चुके हैं, एक से कितने मान मिले हैं, 4, x के 4 मान मिल गए, क्या मिला है, एक तो हमें मिला है, x बराबर 1, और 2, minus 1, और minus 2, अब देख लेते हैं, क्या यह सभी satisfied कर रहे हैं, हो सकता है कि कुछ संतुस्त ना करें, हम जबर जस्ती 4 मूल ले लें, देख लेगा, पहले 1 ट्राइग करते हैं, इसी equation में 1 रखको, x is equal to 1, 1 का square हो जाएगा, माइनस का 3 into 1, 1 हो जाएगा, प्लस का 2, यह कितना हो जाएगा, 1 minus 3, प्लस का 2, यानि कि 3 minus 3, यानि कि 0, मतलब कि यह satisfied है, इसे, इस मान को ले आ जा सकता है, इसके बाद, दूसरा चेक करो, x is equal to 2, यह जाएगा, 4 minus 3, प्लस का 2, कितना हो जाएगा यह, यह, minus 3, यह भी 0 आ गया, मतलब दूसरा वाला value भी लिया जा सकता है, acceptable है, accept किया जा सकता, minus 1 करके देखो, minus 1 रखो कि तो, modulus के अंदर minus 1 है, प्लस का 1 बन जाएगा, और यह कितना बन जाएगा, यह भी minus 3 रहेगा, मॉद्लस को बैसे भी plus कर देगा, उसे, प्लस 2, कितना हो त्री माइनस 3, 0, मतलब कि इस मान को भी लिया जा सकता है, minus को 2 को try कर लो, minus का 2 कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, और यह हो जाएगा, minus का, 3 दुमी 6, plus 2, जो है ना, 6 minus 6, 0, यानि कि, यह मान भी try किया जा सकता, यानि कि, सब ही मान, जो 4 मान हमारे पास आएगा, मूलों क प्रस्ट नम्बर 44 में हमसे कहा गया है कि दिर्घुबृत ये परती परवले की नाभिया जोने, यानि कि इलिप्स, x square by 16 plus y square by b is equal to 1 and hyperbola जो दिया गया है, x square by 144 minus y square by 81 is equal to 1 by 25, ये क्या है, दोनों जो नाभिया है, वो कैसी है, संपाती, चलीगा, दोनों क्या है, consider, देखते हैं से, चलीगा सबसे पहले यहां पर hyperbola जो हमें दिया गया है, hyperbola की सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कोके निकालती है, तो hyperbola दिया गया है, x square divided by 144 minus y square divided by 81 is equal to, इसे क्या करेंगे, सबसे पहले यहां पर हमें 1 बंदना, इस 25 को ले जाएंगे यहां, यह multiply जाएगा और इसके बटे में चला जाएगा, यानि कि यह कितना हो जाएगा, x square बटे 154 divided by 25, माइनस y square बटे 81 divided by 25, अब इस गोल तो यहां पर आ गया 1, यहां पर इसे हम लेख सकते हैं, x square बटे 12 by 5 का square, माइनस y square by यह हो जाएगा 9 by 5, 9 by 5 का square is equal to 1, अब यहां से में क्या करना है, a और b की value देखा, a की value x square upon a square minus, इस टेंडर फ़र्म क्या होती है, x square upon a square minus y square upon b square is equal to 1, means यहां पर a is equal to आएगा 12 by 5, और b is equal to आएगा 9 by 5, यहां और b मिल गए, तो हम सबसे पहले क्या करें, इस hyperbola की eccentricity निकाल ले, यानि की उत्केंदरता निकाल ले, चलेगा उत्केंदरता के लिए formula क्या स्कमाल करेंगे, यहां पर बोला की बात करने जा रहे हैं, अभी आप सब्य नहीं हिए मेरे निकेंदर, ब्वहासा दिख्ञा बाती ले, बी स्कुएर इपोल तो a स्कुएर इंट्व, यहां पर e स्कोएर माइनस वन होता है, चलेबां बी का वैलु दोखो बी स्क्वायर बी स्क्वायर की वैलू है हमारे पास 81 बता परचीश स्क्वायर की वैलू जो है वह है एक्स तो सब्वालिस बटा में अच्छूष एड़ एड़ करेंगे प्लस बन हो जाएगा और फिर एल्सियम लेंगे तो एड़्टी वन प्लस वन हंड़ेड़ फोर कितना हो जाएगा 225 डिवाइड़ बाई 144 is equal to e square e की जो value आ जाएगी वो आ जाएगी हमारे पास कितना 15 by 12 काड़ रेतें से 315 डिवाइड़ यानि की e आ गए हमारी 5 बटे 4 यानि की जो फोकी यानि की ना भी होगी वो क्या होती है अगरे परवले की a e होगे एका value कितना है हमारे पास 9 बटे का value 12 बटा में 5 और यह कितना आया है या पांच बटा 4 यानि की इसकी जो फोकी आ गई वो कितनी आ गई ए इ बराबर आ गई 3 यह ना ए इ बराबर 3 आ गई किसी तरह से यहां पर निकाल लीजिए इसकी फोकी क्या होती है ए ए दोनों क्या है इंको डोनों के जो फोकिया है वो क्या है इक्वल है यानि कि समपाति है इसकी फोकी क्या होगी वो भी ए ए होगी ए कितना है चार और ए अब हमसे प्रस्न क्या कह रहा है इसकी फोकिया है एक्वल है उप्रमॉला को प्या एक्वल है प्रमॉल्म है इस इसकी फिर कितना आ गया हमारे का इमा फॉर mình-बरत में शárणना है थिर्ष पता है हमें A B पता है, E भी पता हो गई, B पता नहीं को relation होता है, A B और E के बीच में B square is equal to E square, यहाँ पर 1 minus E square होता है, 1 minus E square, B square हमें नहीं पता, A square, A का value देखो, यहाँ पर दिया गया है, square का direct value system रखिए, into, यह हो जाएगा हमारे पास, 1 minus का 9 बटा 16, यहना 9 बटा 16, तो कितना हो जाएगा, यह B square बराबर हो जाएगा, 16 दूड़े, 16 minus 9, यहनी कि 7 बटा में 16, 16 से 16 कैंसिल हो जाएगे, B square का value कितना बचेगा, 7, यहनी कि B का मान कितना हो, B square का मान कितना होगा, 7, अगर B पूशता तो, अंडर रूप साथ हो जाता है ना यानि कि यहां पर option 44 में कौने साही होगा C option होगा correct चलेगा इसके बाद करा संकू का दूज़ाद समझे करके अच्छों से गुजरता है हमें करागी the general equation of the cone second degree which passes through the axis यह याद करने वाली बात है यह आपको याद रखना है option B 55 में option B क्या होगा correct होगा चलेगा 46 f y z g z x plus h x y is equal to 0 होती है equation चलेगा इसके बाद आगे बड़ती है question number 46 question number 46 y square बराबर x हुआ बिंदू है जिस पर वत्र की इसपर से रेखा है देखे गया आपके यह है वत्र और यह है कोई इसपर से रेखा पाइवाई 4 बनाती है हमें साम करते ही यहां से पाइवाई 4 एम बराबर कितना होता है 10 थीटा दोनों जगह की हम क्या करें जो प्रोड़ता है उन्हें equal कर दें बस जो points आएगा देखेंगे कि कितना हो जाएगा यहां से प्रोड़ता कितनी आ गई वन आ गई उपर से वाले सी उपर वाले कि भी प्रोड़ता निकान लोगाई स्टेर बराबर एक्स और यह कितना हो जाएगा डिफरेंसियेट कर दो वन तो यह हो जाएगा हमारा यहां पर रखेंगे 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 y square बराबर x दिया गया है, y square हो जाएगा, यानि कि 1 बटे 2 का square, यानि कि x is equal to 1 बटा 4, चलीगा, इसके बाद next है, यानि कि point बन गया हमारे पास, 1,4, 1 बटा 4, 1 बटा 2 कौन सा option चाहिए, 2 option क्या होगा, correct हो जाएगा, चलीगा question number हम देखते है, 47, question number 27 हम से पूछा गया है कि वह बेंगो जिसके लिए स्थित सदीश, ये दिया गया है, फला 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 फला, चलीग, 1 point हमें p दिया गया है, 1 point हमें q दिया गया है, 1 point हमें r दिया गया, p के जो coordinate formula देते हिने, 60,3 है, q के है, 40, minus का 8, और r है, 1, minus का 52, अब देखिए, इसके पोलिनर होने के लिए condition ये होती है, pq, pq बराबर होना चाहिए, lambda qr, lambda qr, pq कैसे निकलेगा, q minus p, 40, minus 7, 20, ये हो जाएगा, 20i, plus, minus का 8, minus 3, minus 11j, is equal to lambda, into qr, r minus q, r का इसके सदिस, minus q का इसके सदिस, तो a minus 40, ये कितना हो जाएगा, a minus का 40i, plus, minus का 52, plus का 8, कितना हो जाएगा, minus का 52, plus का 8, ये हो जाएगा, 44, 40, कितना हो जाएगा, ये minus a, 44, j, चलिएगा, multiply करेंगे, पहले हमें, lambda मिल जाए, lambda जैसे ही मिल जाएगा, lambda की तलास कतम, तो हम फिर आगे फोचिंगे, क्या करना है, 20i, हमें a की value निकाल जाएगा, minus 11j, is equal to, ये कितना हो जाएगा, multiply करेंगे, lambda a minus 40i minus 44 lambda j, हम दोनों और i और j के coefficient को equal करेंगे, तो पहले हम j वाला करते हैं, जिसे lambda मिल जाएगा है, j वाला करो पहले, minus का 11 is equal to, minus का 44 lambda, ये कितना हो जाएगा, 4, तो lambda is equal to कितना हो जाएगा, 1 by 4, lambda मिल गया आपको, अब i वाले equal कर लो, तो इसका 20 है, और इसका कितना, a minus का 40, तो इसका कितना हो जाएगा, इधर ले आएगे तो, lambda भी तो है, उसके साथ ही, lambda भी तो है, lambda की value रखनो, एक बटा 4, इसे multiply करेंगे, तो चार दुनियात जाने कि 80 हो जाएगा, is equal to a minus का 40, थोड़ी से थोटी हुई है, यहाँ पर 40 minus 7 जो है, तो minus का 20 आएगा, minus का आजाएगा, minus का, तक यह minus का, तमझाएगा, और यह minus के 80 हो जाएगा, minus का 80 इधर ले आओगे, minus के 80 में, plus का 40 जोड़ेंगे, तो बराबर जो है, a बराबर आजाएगा, कितना minus का 40, एक ही value के आओगी, minus का 40, जो जो ऑप्शन करेक्ट होगा, वो a सही होगा, चुलिएगा, इसके बाद question 48 बहुत ही ब्यातरीन question है, यहाँ पर हमें क्या करना है, जो को यहाँ पर cos inverse है, तो यहाँ पर cos 2 alpha बनाना है, और cos 2 alpha तब बनाएंगे, जब हम यहाँ पर put करें, यह बराबर 10 के formula को फूट करें, 10 alpha रख देंगे, 10 alpha रख देंगे, तो यह हो जाएगा, 1 minus 10 square alpha, 1 plus 10 square alpha, जो की formula बनेगा किसका, cos 2 alpha का, यहाँ पर, और b is equal to हमें रखना है, यहाँ पर tan beta रख देंगे, 10 beta, उदो पर यह 1 minus 10 square alpha, 1 plus beta, 1 plus 10 square alpha, cos 2 alpha बन जाएगा, यानि कि यह बना हमारे पास cos inverse cos 2 alpha, which minus है, minus रख दीजिए, और यह रहा, cos inverse 1 minus b square, यानि कि 1 minus का beta इसको बन जाएगा, यह हमारे पास बन जाएगा, सेम फार्मूला, cos 2 beta is equal to 2 tan inverse x, यह कास से कास कतम, यह कास inverse x कतम, दोनों cancel होगे, 2 alpha minus 2 beta is equal to होगया, 2 tan inverse x, 2 दोनों से common ले लो, count card दो, 1 minus beta is equal to आजाएगा, tan inverse x, alpha यहाँ से कितना निकल कायाएगा, tan inverse a, alpha बराबर कितना उपर से निकल कायाएगा, tan inverse a, minus, यहाँ से beta बराबर कितना निकल कायाएगा, tan inverse b, is equal to tan inverse x, यह कितना होगे, tan inverse a minus b, बटा 1 plus ab, is equal to tan inverse x, दोनों से common ले लो, खताम, यहनि कि x is equal to, कितना हाजाएगा, a minus b, बटा 1 plus ab, तो कौन सा option सही होगा, b option क्या होगा, 48 में, correct होगा, चले जाएगा, इसके बाद question number 49 देखते, question number 49, question number 49 जो है न, अच्छा question, चले, यह पर कॉस्स इंवर्स को पहले convert कर लो tan में, फिर बात में बात करेंगे, यह हो जाएगा, कॉस्स इंवर्स x दिया गया, triangle बनाओ, triangle बना लिया, यह हमारे पास theta में लिया, और हता अधार बटे कर, है न, base by hypotenuse, यह हो जाएगा, हमारे पास base, यह हो जाएगा, x और hypotenuse कितना हो जाएगा, 1, है न, x by 1 लिखेंगे, यह कितना निकल किया जाएगा, यह निकल कियाएगा, पाइसा गोरफ सर्म अफलाई करेंगे, 1- x square, 10 बनाओ, यहांसे, 10 नहीं जाएगा, तो tan inverse किया होता है, लंब बटे याधा, यह निकल कि परपेंडिकुलर by base, तो परपेंडिकुलर कितना है, 1- x square, base कितना है, x, यहां पर रखा जासकिता है, रखो भाई, यहां दिया गया है, ddx of tan, tan, और यह कितना है, tan, tan, का से inverse किया हो जाएगा, tan inverse, tan inverse हमने निकाला कितना आया, 1- x square, बटा में, x square, और इसमें, बड़े को बड़े से कर रखा है, whole square कर रखाएगा, अब देखो, यह दोनों cancel हो जाएगे, हट जाएगे, यह दोनों हट जाएगे, ddx, हट जाएगे, जब दोनों tan, और tan inverse, दोनों cancel out हो जाएगे, हटने के बाद, हमारे पास बचेगा, क्या, 1- x square, बटे, यह के x है, हाँ, x है, ठीक है, क्या, square करोगे, तो root उसका हट जाएगा, यानि कि 1- x square, और नीचे क्या हो जाएगा, x square, चलेगा, ddx, यह क्या हो जाएगा, अलग-अलग बटे कर दो, 1 by x square, minus x square by x square, यानि कि 1 by x square, और यह बन जाएगा 1, और इसका करो differentiation, इसका differentiation करो कि ओपर जाएगा, minus 2 by x square, minus 2, minus 1, minus 3 बन जाएगा, 3 नीचे ले आना, और इसका हो जाएगा, 0, यानि कि हो गया, हमारे पास क्या differentiation कि ओपर जाएगा, minus 2 by x cube, क्योंसा option सही हो गया, यह option क्या हो जाएगा, correct हो जाएगा, question number 50, बस्ते नमर 50 में कहा रहा है कि 300 लोगों के एक संगूम है, इतने लोग है, अच्छा, बहुत हिसांदा, यह लोग है टोटल, ऐसे बनाएगा, यह लोग है हिंदी वाले, और यह हैं इंगलिस वाले, कितने हैं यह हैं लगके जो हैं 1.500, इंगलिस वाले, 1.500, और इंगलिस वालों की तादाद ज्यादा है, दोस्ते हैं, हमसे पुझे रहा है, जो टोटल है मिलाके ना, उतने हैं, 300, करेंगा, बी, तू, आज हम करेंगे, प्रस्तिर संख्या 51 से लगतार आगे, प्रस्तिर संख्या 51 कह रहा है, एक हवाई जहां 36 वेग यू से यू वेग से, यानि कि इसका जो horizontal velocity है, वो यू है, और h height पे उड़ रहा है, यहां पर माल लिजे, h height पे उड़ रहा है, यहां पर h height है, और इसका जो initial velocity है, वो कितनी है, यू है, यू ही है, चली है, हमसे पूछ रहा है कि इस जवीन पर इसका, यानि कि पहुंचने पर वे पर ला लगाएंगे v² बराबर होता है u² प्लस 2gh चलेगा u कहाँ यहाँ पर छटिट बेड है क्योंकि initial velocity u ही है तो u फॉर्मॉले में जैसे के तैसे बना रहेगा कोई दिक्तर नहीं लेगी चुटी कई लोगों से यह हुई थी कि लोगों ने यहाँ पर u को 0 ले लिया था करेंगे वर्मॉल ले लेंगे टेकिंग स्कुएर रूट बोथ साइट यहाँ यहाँ पर ओप्सन ए क्या हो चलेगा इसके बाद देख लिए क्वेस्टन नमबर 2 अच्छा कोस्टन है क्वेस्टन नमबर 2 क्वेस्टन नमबर 2 है करा एक गुबारा है हमरे पास एक वैलून ह बैलून जो है माल लेते हैं कुछ इस कदर का होगा वैलून तुड़ रहा है कि इतना करा कि एक गुबारा जी बाई एट सेंटीमीटर पर सेकेंड डिस्कुएर के एक समान तोरण से यहाँ एक समान तोरण से यह निकि यूनिफॉर्म एस इल्रेशन से जा रहा है जब यू तोरण दिया गया है एसल्रेशन दिया गया है एसल्रेशन कि इतना है जी बाई एट सेंटीमीटर परती सेकेंड स्कुएर तोर कि आधे मिनट बाद इसमें से एक मिन्द गिराया जाता है तोरण कि इतना है जानि कि यहां थी यहां थी उसका इसल्रेशन दिया गया है जी ब जो भी टुकडा गिराया गया है, वो कितना time, कि मैंने कि कितनी distance time कर रहा है, तो हम उतारने लगने समय, समय पूछा गया, पहले हम यहां पर निकाल लेते हैं, कि कितनी distance यह time करेगा, यानि कि जो गुबारा है, 30 second में गुबारे द्वारा time की कि जूरी क्या होगी, चलिएगा height ऐसे निकालेंगे, h is equal to क्या होता है, ut plus half fp square, यू तो यहां पर 0 है, इसलिए पूरा terms क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, चलिएगा कोई बात नहीं, यह 0 हो गया, plus half, f कितना है, g by 8, g by 8, यहां पर आधा minute दिया गया है, आधे minute रहाँ, कुकि सारी units second में है, तो कितना हो जाएगा, 30 seconds हो जाएगा, यहां पर time कितना हो जाएगा, 30 seconds, 30 seconds का square हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, आठ गुनी 16 हो जाएगा, और बुड़े 30 यानि कि 900, यानि कि यह हो गया 900 को जी बटा 16, कितनी डिस्टेंस, 30 सिकंड में गुबारा तै करेगा, अब हमें सबसे पहले यह पता कर लेना है कि जो बैलून है हमारे पास, उसकी चाल क्या है, उसकी विरॉसिटी क्या है, देखेगा उसकी विलॉसिटी क्या होगी, बी इजकोल टू, बी इजकोल टू हो जाएगा, यू प्लस एफ ती यू जिरो हो गया, प्लस एफ कितना दिया गया है यहांपे, एफ दिया गया है जी बाई अगजिटी क्या है, 30, यानि कि यह विलॉसिटी कितनी बन गई जाके, यह अपवर डियरेक्शन में है ना, उपर क तब कितना हो गया minus का sorry plus का कितना 30 g by 8 यह अगर डाउन नीचे की तरफ लेंगे तो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा minus में आ जाएगा बस सिर्फ negative sign हो जाएगा किने कि जो बेग होगा तो कितना हो जाएगा minus का 30 g upon 8 हो जाएगा अब हमें गुबबारे की चाल पता चल गई है विलॉस्की और वैलून पता चल गई है अब हम क्या करेंगे के यह अल saying फिर time निकालेंगे, time निकालेंगे, लेकिन height वाला formula निकालेंगे, लगाएंगे, h is equal to, यह height निकल आई है, यह height निकली हुई है, यह वाली distance कितनी है, यह निकल आया है, अब इस distance को तैंक करने पे कितना समय लगेगा, यह निकालना है, यह ut plus half gt square, यह formula हो जाएगा, यहाँ t time वहाँ का नहीं है, time यहाँ का था, आधे मिनट की बाद है, यह depend गिराया जाता, यह उस बीज का time था, यह time पहुचने का नहीं है, यह जमीन पहुचने का नहीं दिया गया है, मतलब ऐसा नहीं हो कि आप यहाँ पी t 30 seconds रखते है, अब देखो यहाँ पर velocity, अब उसकी velocity है अल्रेडी कितनी है, माइनस 30 G by 8 है यह निकली थी इसकी velocity, हमें क्या करना है, अलग direction, direction उसकी इन चेंज करना है, वो नीचे आ रहा है, उन्हें उपर जा रहा है, तो यह का कि इसको negative direction में ले लिया, तो यह माइनस का आ गया, अब देखेंगा, यह हाइट हमें दी गई है, चाहिए नीचे से उपर की हाइट लो, या उपर से नीचे की हाइट दोनों हाइट सेम रहेंगी, और हाइट कितनी दी गई है, वो दी गई है, 900 G और बटा में 16, is equal to u कितना दिया गया है, माइनस का 30 G by 8, प्लस, अच्छा T भी है, यहाँ पर से तुमा लेतनी, T है, यह T हो स्क्वार, सुप चाहँ प्लस, काम करते हैं यहाँ पर, हम लोग दखो, यहाँ भी G है, यहाँ भी G है, यहाँ भी G है, अगर इन दोनों से G ले ले, comment, इस G से कर जाएगा, ठीक है, करते हैं, काटते हैं इसे, यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 900 G गया, और नीचे से हम एक काम कर रहे हैं, चलो भी रहने देते हैं, वरना जाएगा, इसे, यह माइनस का 30, G जा चुका है, 30 by 8, T बचा है, प्लस, यहाँ पर G जा चुका है, यह T square by 2 बचा है, चलो यह काम करते हैं, सब जगह पर क्या बना है, चाहते है, 16, जो को यहाँ पर 16, यहाँ पर 16, यह क्या करेंगे, उपर 2 का गुड़ा करेंगे, यहाँ पर 2 का गुड़ा, और यहाँ पर 16 नीचे बनाना, यहाँ 8 का गुड़ा और यहाँ भी 8 का गुड़ा चलेगा, तो यहाँ भी ब्लो करना होगा, आप देखो बन जाए, मतलब हम नीचे से 16 common ले सकते हैं, नीचे 16 common लें माइनस का 900 is equal to 0 एक काम करेंगे यहां पर हम 4 common ले लेंगे 4 common लेंगे तो यह हो जाए कि 2p square minus का 15t minus 225 is equal to 0 चलेगा अब इससे हम हल भी कर सकते हैं दूसरा हमारे पास एक तरीका और है हम हलना करना चाहें तो जो हम satisfied करवाले option इन में से ही t का कोई मान होगा है तो 10 second होगा है त तो 15 second होगा है तो 20 second होगा है दस एक बार रखके देख लेते हैं तीकी जगह पर 10 रख तेंगे तो 100 और यह दो सो डेढ़ सो डेढ़ सो क्या हो जाएंगे ज्यादा हो जाएंगे तो सब्सक्राइब यह जुडएंगे तो यह पहला option तो वहीं नहीं सकता दूसरा क्राई कर दो करेंगे तो 450 माइनस पंद्रा पंद्रा हम 225 हो जाएगा माइनस का 220 है ना यह दो मिला के 450 माइनस 450 है ना यानि कि यह वाला option यानि कि पराबर 15 second इसे satisfied कर रहा है यानि कि इसमें option कौन सा सही होगा बी सही होगा चलेगा इसके बाद देखेंगे कि next question 15 second आया यह next question देखेगा करा एक ही समतल में किसी द्रण पिंड पर कारे रत कोई हमारे पास अगर प्लेन है और कोई हमारे पास rigid body है तो rigid body में क्या होगा करा है कि अगर उसे हमें इक्पिली ब्रियम स्टेज में रखना है यानि कि साम्में वस्था में रखना है माली जै होगा अगर इसमें तीन बल लोगे है या तो वो तीनों बल क्या हो एक बिंड चाम हो एक मूंदी रखना हो जिससे कि संकवाध्यों में कोई दिक्कत बार में इन दोनों situation में मतलग कि वे एक विंदू गामी भी होते हैं तो समांतर भी होते हैं यानि कि दोनों situation होती हैं, वो दोनों situation कहा पर दी गई है छी option में दीगैइ जैनि कि एक संतर में किसी print window पर कारज़ा तेम भल उस print window को सामय वस्था में रखते हैं जदी वो एक बिंदू गामी हो जा फिर वो क्या हो शमानता हो यानि कि तिरपन में कौन सो आप्शन सही होगा इसमें आप्शन सही होगा C चलेगा इसके बाद देखते ही चाओंगा एक स्कॉयर माइनस बाद आप्शन दी गहीं अग्या पर इसका मतलब क्या हुआ माइनस र की वैलू है यानि जो आर की वैलू है माइनस वन से प्र देख यहीं नेकर देखते हैं यह लिखा हुआ x square by 1 minus r, यानि कि यह भी a square के part बन सकता है, standard form होती x square by a square minus y square by b square is equal to 1, यानि कि यह a square वाला part है, और यह b square वाला part है, यहाँ पर जो a होगा, वो हमेशा क्या होगा, greater than 0 होगा, a, यह a है, और यह क्या है, b है, यानि कि a square वाली value है, a b square वाली value है, यानि कि यह जो part होगा, हमेशा क्या होगा, greater than 0 होगा, तो नियर दोट की 1-R greater than 4 यह कितना हो जाएगा – का R greater than –1 मैनस का multiply करेंगे मुप अदल जाएगा दूसरी तरह हो जाएगा दूसरा क्या होगा यह B है यह 1 plus R greater than 0 ही होगा तो नियर दोट की R greater than minus 5 यह अगया यही कहना चाहता है जो R कमान होगा R क्या होगा 1 से क्या होगा minus 1 से क्या होगा R कमान बड़ा होगा और 1 से क्या होगा छोटा होगा कहने का मतलब यह जो condition है यह वाली और यह वाली जोनों same condition है और यह किसमें होता है यह होता है हमारा अतिपरवले में जिसमें यानि क्यों सारा कर रहा है कि यह क्या है अतिपरवले है, हाइपर बोला है, ठीक है दोनों करडिशन मैच हो रही है, इसका मतलब क्या है यह है, हाइपर बोला है, चलिएगा, अब देखो यहां पर सोचने की ज़रूरत ही नहीं थी, बिर्ग बृत होता तो पलस होना यह स्टेंडर्ड फार्म होती है, हाइपर इसमें ज्यादा सोचने नहीं था, हाला कि नना भी अबब दिया था, इसलिए करना बहुत जरूरी था, तो यह दोनों स्टिपिया मैच हो रही है, कौन सा ओप्टन सही होगा हमारे पास, अतिपरवले वाला सही होगा, चलिएगा कौन सिर्फे नमार 55, पॉष्ट मैंन शब्द है कि अक्षरों को ऐसे कितने सब्द बनाए जा सकते हैं, कितने अक्षर है, ए, फो, तीन, चार, फान, छे, साथ हैं, साथ हैं, साथ साले बना लेके और एट दो थी चार पांच रिश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश अच्छा कौन कौन से बच्चे, हमारे पास तो अलफावेट बच्चे, वो बना P बच्चा है, O बच्चा है, S बच्चा है, E तो जा चुका है, M B जा चुका, A बच्चा है, N बच्चा है, यानि कि 5 है, तो पहली वाली पोजीशन यहां पे 5 में से कोई A चूच किया जा सकता है, दूसरे वाले में, जा चुका, आप कितने बच्चे हैं हमारे पास, चार, तो यह चार प्रकार से भारा जा सकता है, यह पांच प्रकार से भारा जा सकता है, चार प्रकार से, आप कितने बच्चे हैं, यह तीन प्रकार से भारा जा सकता है, और यह दो प्रकार से होंगे प्रकार से यानि कि जो हमारे पास total types होंगे यानि कि वो हो जाएंगे 5 गुढ़े 4, 3, 2, 1 गुढ़े एक यानि कि इन 5 words और 5 factorial प्रकार से अड्जेस्ट किया जा सकता है ये भारा जा सकता है ये हो जाएंगे 5 factorial ओंसा तुपना ओ गया 120 है न यानि कि ऐसे कितने सब्द बन सकते है 120 सब्द बन सकते हैं 120 वर्ड बन सकते हैं चलेगा question नम्र देखेंगे 56 question नम्र 56 भी बहुत ही वहतरियन question है effects दिया गया है और कहरा बिंदू x is equal to 0 पर सतत होगा यदि f0 कमान है अब देखें चुपी यह कह रहा है कि function जो है x is equal to 0 पर continuous है continuous की condition क्या होती है continuous की condition ये होती है कि function की value है我們 f1 क्व sub f1 की value और limit की value यहकि x is equal to a पर उस function की limited अगर ये दोनों equal है तो या होगा कि x is equal to a पर function क्या है हमारा continuous है देखेंगा यहां पर क्या दिया गया है fx की जिगवा पर हमारा दिया गया है x plus 1 की power cortex और if a की जगवा उसने f0 पूछा यानि कि a की जगवा पर हम 0 पूट कर देखेंगे यानि कि f0 is equal to क्या equal किसके होना चाहिए limit limit x tends to 0 fx fx की जगवा चाहो तो रख सकते हैं डारेक्ट हम चलिए पूरी को कि यह हो जाएगा limit x tends to 0 x plus 1 x plus 1 x plus 1 की power में दिया गया है और x एक बार काम करते हैं यहां पर हम लोग limit को रखके देखते हैं क्या form बन रही है लोगों यहां पर रखते हैं कि 0 को 1 आ जाएगा और part 0 की value undefined होती है यहां की power infinite undefined form बन रही है यह तो इस condition में क्या करते हैं ऐसी situation में हम क्या करेंगे अगर इसमें एक घटा देते हैं एक इसमें क्या करते हैं घटा देते हैं और इसको लिखते हैं एक घटाएंगे इसमें एक घटाएंगे तो एक बस बचेगा इन्टू जो power होती उससे इन्टू गरत दिया जाता है ठीक है कर दिया है e की पावर लिमेट x tends to zero पॉर्ट एक्स पॉर्ट एक्स को लिख सकते हैं हम x into 1 by 10 x 1 by 10 x लिखें होती है और इसकी वैलू क्या होती है कितने की वैलू क्या होती है limit x tends to zero x by 10 x की वैलू 1 होती है यानि कि यह हो जाएगा e की power 1, मतलब कि यह कितना आ गया e, कौन सो option चाहिए होगा, c option correct होगा, next question देखेंगे, 56 के बाद हम देखेंगे 17, question 57, बहुत ही सांदार है, इस question को दो मेथड से बताते है, करा यदि एक समिश्र संक्या है, जिसका मापांक है न, एक number दी गई है, जिस का मौडुलस Z है, मौडुलस Z की जो value है वो 1 होगी है न, हम ये भी कह सकते हैं की Z, Z bar भी क्या होगा, 1 होगा, मौडुलस Z का square भी क्या होगा, बन होगा, जब भी हमसे कहा जाए कि z एक समिश संथ है, जिसका मापांग ठीकाई है, उसका मजलब ये तीनों बातें सत्य हो सकती है, और हमसे कहा जाए है कि जो z है, इसका जो पूरांत है, यानि कि argument of z वो कितना है, ठीटा दिया गया है, ठीटा दिया गया ह ठीक है, अब हमें निकालना है, इसका हमें निकालना है, यहां पर निकालना है, argument of one plus z divided by one plus z ना the चलिएगा, करते हैं से, यह हो झाएगा, argument of one plus z divided by one plus one by z, यहां देखो एक बाइच आख सकते हैं यहां देखो जोगे यह से कर दिया लेंगे लिए आधा जाएगा आर्गुमेंट वन फ्लस जेड और यह हो जाएगा जेड फ्लस वन बटा में और इस जेड प्लस बन से यह प्लस लं टैंसी को जाएगा उपर क्या गया यह बन जाएगा आर्गूमेंट आफ जेड हम उपर से इतना और प्रस्ट में धिया है लेकवर। तो ने लगाया एक मेथाड हम लोग और यूज कर सकते हैं लोग हम एक ऐसी संख्या ले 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 एक ऐसी समिष्टर संख्या ले ले एक ऐसी complex नमब ले जिसका माफांक 1 तो हम ले रहे हैं, z is equal to i, i का माफांग क्या होगा? 1 होगा, i का कोडांग क्या हो जाएगा? इसका जो कोडांग हो जाएगा, यानि कि argument, आप यह जो z हमने माना है, जो कितना हो जाएगा? 5 by 2 हो जाएगा, अरे, यह कितना हो जाएगा? 5 by 2, यह होता है न, हमारे पास, cos theta plus i sin theta जोनों तरफ compare कर दो, sin theta बराबर कितना हो जाएगा? 5 by 2, और sin, theta जहनी कि 1 हो जाएगा, theta बराबर कितना हो जाएगा? 5 by 2. जब बराबर 5 by 2 होगा, उमने क्यार्गमेंट इसका मनी कि जो हमने जड माना है, जड बराबर आई माना है, इसका जो आर्गूमेंन्ट होगा, वो कितना होगा? जब पाई वाईपल होगा चलिए जड़ीएगा पाई वाईपल हो गया लिया हम यहाँ पर रख़ेंगे, अब इसका आर्गूमेंट में निकालना है यह हो जाएगा argument of 1 plus z, यानि कि z की जगह पे हमें रहना है क्या, i, z की जगह पे क्या रहना है, i, i, बता 1, दो को 1 by i जाएगा, बता 1 by यह z बार है, यह z है, z बार कितना हो जाएगा भाई, 1 by i हो जाएगा, multiply कर दो, i जो multiply i, यह minus i बन जाएगा, नीचे i square बनेगा, उसके बने minus i, चलिए, अब क्या करना है हमें, argument आप हमें दिया गया, 1 plus i, क्या करो, ऊपर नीचे multiply करो, हम कर भी चुके हैं, इस से पहले, multiply करेंगे, conjugate 7 plus i की, तो उपर आजाता है, हमारे पास चुकना, 2i, तो नीचे क्या आएगा, 2, उसे 2 cancel कर देना, कर चुके हैं, किसी section में कर चुके हैं, argument आफ आई, argument of i, निगाल चुके है argument of, यानि कि z का मतलब i, यह तो था, z का मतलब क्या था, i, जड के बराबर i माने है, क्या होता, 5y2, 5y2, 5y2 तो उसको मान के चले, थीटा, question theta ही तो दिया है, argument of i क्या था, theta ही कि तो बराबर, यह इसने दे रखता है, यहां की, थीटा, तो theta, दोनो theta आ रहा है, यहां पर यहां पर आ रहा है, यहां पर theta होता, यह यह मेतल भी अच्छा है, तरगर हो सकता है, यह भी आपको अच्छा लगे, इसमें से आप चूज कर सकते हैं, चले, 58 देखेंगे, रसन बरा 58, 58, थाना वत्रों, y square बराबर, x तथा, x square बराबर, y से गिरे चहत्रा का चहत्रफल, ग्याद कीजिए, हमें क्या तरहना, इस से गिरे चहत्रफल, दो बक्तर दियेगा है, x square बराबर, y स्क्क्वार बराबर, x, और x square बर पर एक्स और एक्स स्कुयर बराबर य ये हो जाएगा एक्स्सी कोरा हो जाएगा एक्स स्कुयर बराबर य हम सब्सक्राइब आन सकते हैं रख दीजिए दूसरे वाले से एक क्वेशन से हना x स्क्वेर की पावर में 2 बरावर x यह हो जाएगा x की पावर 4 माइनस का x is equal to 0 हना x common लेंगे x cube minus 1 is equal to 0 एक आ जाएगा x is equal to 0 दूसरा आ जाएगा 1 x के 2 मान आ जाएगे उठा के रख़ेंगे तो y के भी 2 मान आ जाएगे एक आएगा 0 एक आएगा 1 मतलब है लिए हमारे लिमिट है वो कहां से तक जा रही है वो 0 से शुरू होके पहले वाले करव का y क्या हो जाया कि Y-Dutuable्ग कहाई य वरा वरे कि तो how zयगा, root xnatural और ये हो जायगा dx फिर क्या करना है माइस करदेंगे, जोना इस वाले भाग का हमें area या तो जीरो से one जीरो से one, फिर दूसरे वाले का y जीरो से y Fay-Dutu bex calculate करेंगे, calculate करेंगे तो इसका integration क्या हो जाएगा, x की power 3 बटे 2 आएगा, 3 बटे 2 का मतलब क्या हुआ, x into x, x root x, x root x, बटा में कितना हो जाएगा, अरे, यह होता नहीं, x की power n का, x की power n plus 1 बटा, n plus 1 plus c, यही तो होता integration, x की power n का, है ना, integration हो गया, चलेगा, यह हो गया, और minus का हो गया हमारे पास, minus का हो जाएगा, x की बटा में 3, तो उनों की limit रख दीजिए, 0 से 1, और इंकी भी है, वही same limit है, 0 से 1, 1 को रख दीजिए, तो कितना आजाएगा, जबको यह 3 बटे 2 है, उपर जाएगा, एक बटे 3 का common ले ले लेना, यह आएगा, 1, एक बटे 3 होगा, यह तो 1, एक बटे 3 का common नहीं के भी है, यह तो 1 minus 0, यानि कि निकल के आगई हमारे पास, अब कितना, यहां पे यह आगए, दो बटा 3, माइनस का, एक बटा 3 सब्टे करेंगे, एक बटा 3 आएगा, न, यूनिट स्कुरर, इसका अएगा, एक बटा 3, यूनिट स्कुरर, यह तो कोईज़ आप्शन सही होगा, अठावान में, आप्शन सी क्या होगा, करिप होगा, उनसर देखना, प्रस नमबर उनसर ने कह रहा 6, x plus 1, की पावर में, x की पावर 2, अच्छो, हम यह ताम करना होता हम, यहाँ पर 1 बनाने की कुछ जिस करें, क्योंकि हम एक 1 रचाना होता है, यह को यहाँ पर, अगर आप यह undefined रखोगे, form चेक करना इसका, यह undefined आएगा, उपर भी undefined आएगा, undefined की पावर undefined, य इसे calculate करने के लिए भी कुछ खेल जरना पड़ेगा, लिमिट, x tends to 0, हमें इससे क्या करना है, 1 यहाँ बनाना है, उपर 1 बनाना है, यह साम करते हैं, x plus 1 बनाते हैं, और यह कितना plus का 5 हो जाएगा, हमने 6 को तोड़ दिया, x plus 5 में, और इसके बटे में भी x plus 1 कर दो, और इ यह बन गया है, हमारे पास अब, लिमिट, x tends to 0, 1, plus 5, divided by x plus 1 की power में x plus 4, अब जब जब अन्दिवाइन फार्म बनते हैं, 0 ने अन्दिवाइन दिया गया है, हमें क्या करना होता है, इसे e की power में चेंड लिखेंगे, जब e की power में लिखेंगे, जब e की power में लिखेंगे, और ये number जो होगी, और ये number जीने लिखेंगे, ये और वो power दोनों multiply में लिखेंगे, e की power हो जाएगा, limit, x tends to, and defined, ये हो जाएगा, 5 divided by x plus 1, into x plus 4, बटे, बस कुछ लिखेंगे, बटे में लिखेंगे, जब लिखेंगे, e की power, जो भी है, कोई दिखेंगे, 5 रखेंगे, च मार रहा, limit, x tends to undefined, x plus 4 है, नीचे, x plus 1 है, undefined होती है, तो एक काम करते है, अभी रखेंगे, तो तुछे undefined बटे, undefined आ जाएगा, undefined form को होटाना होता सबसे पहले, x उपर से common लिखेंगे, तो या जाएग, 1 plus 4 बटा x, लिखेंगे, नीचे से भी x, no common, 1 plus 1 बटा x, य यह cancel, अच्छा, अब एक काम करेंगे, यह है, et power में limit, sorry, et power में 5 है, et power में 5, अब limit कर दो apply, limit apply करोगे, तो इन्टू आ जाएगा, 1 plus 4 बटा infinite का मतलब 0, 4 बटा infinite का मतलब 0, 1 plus 0 यानिकी 0 हो गया, और यह भी 1 plus 0, यानिकी 0, अना, उतलब 0 नहीं, add करेंगे, तो 1 आ जाएगा इसके बाद, आगे चलेंगे, start, start भी एक बहतरीन question है, यहाँ पे हमें निकालना है, सबसे पहले आवासमांतर मात दे दिया गया है, हलाकि question तो high school level का है, लेकिन गलतिया होने के chance ज्यादा रहता है, तो गलतिया हो जाती है, अगर exam में थोड़ा सा calculation हो गया, तो calculation की इसके काम करना होगा, हमें चाहिए यहाँ पे x है, तो टाइम हमारे पस इतना ज्यादा नहीं है, इसमें कर लेकिन हमारे जीवाले को अच्छा, यह हमारा column हो जाया, हमें क्या चाहते हैं, क्या है, एक एक बार के लिए हमें फ़़वोला क्या है, समान मात दोदाणा, sigma fx sigma f into x divided by sigma f यह value चाहिए है sigma f into x हम fx पहने निकाल लेते हैं फिर तक हम दिरो लिकी रेते हैं चलो यहाँ पर x दिया गया है x कितना दिया गया है x वाले कॉलम दिल बना लेते हैं इस f वाला कॉलम बना लेते हैं f फोड़ा है और fx चाहिए हैं f into x दिया गया है 5 5 के बाद है 15 15 के बाद है 25 20 के बाद है 30 30 के बाद है 25 frequency दी गई है 6 है, 4 है, 3 है 3 है, 4 है, 4 है multiply करते हैं 5 इंटो 6, 30 आजाएगा 15 इंटो 4, 60 आजाएगा 75 आजाएगा 35 के हो जाएगा और यह 90 हो जाएगा 3 और 60 भी 90 हो जाएगा 1990, 180 हो जाएगा 180 और 75 को आज़ करेंगे जैसे ही आज़ करेंगे तो हमें मिल जाएगा 255 के ना 255 यानि कि कहने को मतलब यह है कहने तो आप देखो, दो चीज़ों जरूरत है sigma effects sigma effects हमने निकाल लिया कितना आया? sigma effects जो आया silent point यह इंटू में लिया sigma effects sigma effects इसकों पर कितना आगया? वो आगया 255 plus 35 k है ना? sigma f जोड लेकिए sigma f जोड जाएगा 6, 4, 10, 13, 13 तो 15 15 plus k है ना? वैसा नहीं कि k भी उसी में जोड दो 15 plus k 15 plus k 15 plus k हो गया अब यहां पर रख देते है x-bar कितना दिया गया है? वो दिया गया कि 21.5 और यह कितना दिया गया है? 205 plus f is k divided by sigma f कितना है? 15 plus अब एक काम करेंगे थोड़ा सा calculation को smart करेंगे smart calculation करेंगे smart calculation करेंगे जगो उपर से कर हम 5 पांच कॉमल लें इसमें 5 चार्टा जा सकता है तो हम 5 चार्टा जा रहे है 5.20 और यहां कितना बचा? 15 15 15 बराबर हम कितना हो जाएगा? 5 यहां सकॉमल ली है 5.25 पांच से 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 तीस तो साथ क्यों जाएगा? यहां हम वे कुछ क्या नहीं 15 प्लस क्या करेंगे? आप प्रॉस मल्टिप्लिकेशन करेंगे पंगा का मल्टिप्लाइ करेंगे 4.3 के साथ मल्टिप्लाइ करने के आएगा 64.5 is equal to इभी है लोग प्लस यह आजाएगा 4.3 is equal to 1 का इसके साथ मल्टिप्लाइग 51 plus 7 4.3 को इधर ले जाओ, 51 को इधर ले जाओ, यह हो जाएगा, 64.5 minus का 51 is equal to 7k minus का 4.3k, subtract करेंगे, इन दोनों को subtract करेंगे, तो कितना आजाएगा, 13.5 is equal to, इधर subtract करेंगे, 2.7k, k equal to कितना आजाएगा, k is equal to यह हो जाएगा, 13.5 divided by 2.7, point से point हट जाएगा, क्यों कि decimal के बाद number क्या है? इक्कोल है, 135 divided by 27, अब क्या करें हम इसे 9 से कासिए हैं न, 9, 37, 9, 9 और कितना बचा, 4 टानिश, 9, 10 पानिश 15, 3 एकरणिश 15, यह बरावर कितना आया? 5 है कॉंस आप्शन सही हो गया दी आप्शन सही हो गया के जितने आएगा फाइप आएगा चलेगा इसके बाद करेंगे कॉर्शन नमर 60 नमर 61 बहुत ही बहतरीन कॉर्शन था यहां पे एक लिखा गया है आप समझेगा की की पावर लिखा गया रहा है लोग टेक्स तरह हम मानते ह और यहां सेम सेम उफ इसकी वैलू 1 यह क्या हो जाता है एक्स लाज़के चलिए इसके बाद अब देखेगा यहां पे इसकी वैलू x हो गई अब आसान हो गया इंटिग्रेशन 1 और 3 यह हो गया एक्स और यह हो गया प्लस का 1 dx कल्कुलेट कर देते हैं यह हो जाएगा x2 ब लिमिट अब रख दीजिए यह है 3 और यह 1 पहले 3 रख दो तो यह कितना हो जाएगा 9 बटा 2 प्लस 3 अब माइनस करके लोवर लिमिट रख दीजिए माइनस कर एक बटे दो माइनस कर एक अब देखो 9 बटे दो यह है ना मतलत कि 4 में आधा और गटा देंगे ति यहाँ चार बचेगा प्लस 3 माइनस 1 4 3 7 माइनस 1 6 कौन्स आप्शन सही होगा यहाँ एक शट में बी आप्शन क्या होगा चलेगा इसके बाद चलते हैं सुछ चिटेगा यदि एक अल्प सम्मिती बंटन के लिए माद्ध बिचलन 12 है हमें दिया गया यहाँ पर अल्प सम्मिती बंटन के लिए माद्ध बिचलन है हमसे पूछा गया है मानक बिचलन यहाँ पर हमें moderately distribution दिया गया है तो फुल मिलाके हमें पता होना चाहिए moderately distribution यानि कि short में सम्मित बोले md अब इस गोल टू होता है 4 बटा 5 इन्टू standard deviation यानि कि अल्प सम्मिती बंटन के लिए जो अल्प सम्मिती बंटन इस माद्ध बिचलन यहाँ यानि कि 4 बटे 5 इन्टू sd सब्सक्राइब इन्टू sd मुझा standard deviation इन्टू 4 एक अदन 4 और 4 इनवाद कि यह 3 और 5 आ जाएगा गुडा में इधा cross multiplication होगा sd सब्सक्राइब इन्टू sd कितना आ गया पंद्र रख़ा गया पंद्रा कौन्स आप्शन चाहिए यानि कि यानि कि हमारे पास जो md होगा मानक बीचलन होगा और मानक बीचलन रोलों को भीको जो रेलेशन होता है क्या होता है md एक्वल टू 4 बटे 5 sd सब्सक्राइब इन्टू वैसे तो यह आपको याद होना चाहिए सब्सक्राइब लेकिन फिर भी मैं एक बार आपको बसा देता हूं थोडा सब्सक्राइब में देखेंगे यहाँ पर u is equal to दिया गया है यहाँ पर एक वेक्टर है इसको हम क्या करेंगे component इसके मान लेती है वेक्टर a is equal to a1i plus a2j plus a3k 1 i तो वेक्टर u का मान हम से पूछा गया है हम रखते हैं यहाँ पर पहले हम निकालेंगे कितना पहले हैल कर लें तेरे को मान होगा हमें क्या क्या सब्सक्राइब अगी तो निकाल रहे साथ क्या होते हैं ? । ini क्या हो जाते हैं ? A 2 यह क्या है जे आई, जे के बाद आई नहीं, आई के बाद जे आता है, तो क्या करेंगे, इसे माइनस का आई क्रोस जे हो जाएगा, जो कि किसके बरावर हो जाएगा, के के बरावर हो जाएगा, प्लस, इसका तो क्रम ठीक है, के के बाद आई ही आ रहा है, तो इसको अब इसे i से cross करना है यानि हमें निकालना है i cross a cross i की value देखिएगा अब i के साथ इसका cross कर दीजिए i cross minus का a toom k plus a3j cross करेंगे i के cross कोगा किसके साथ k के साथ यहां पर भी k के बाद i आना चाहिए था लेकिन i के बाद के आ रहा है i cross k तो minus पहले से वहां पर तो से plus कर देगा यह कितना हो जाएगा अब चुक्ति i और k हैं यहां पर किसके बराबर हो जाएगा यह हो जाएगा a to j plus अब देखो i j तो k आ जाएगा a3k a3k हो जाएगा डायरेक्ट है ना हमें इसमें कुछ सोचने नहीं किसी प्रकार यह वाला जो पार्ट है यानि कि क्या j cross a cross j है ना उसकी value निकाल लेंगे है ना में भी उसकी value निकल के आएगी वो आएगी a1i आप निकाल लेजएगा try करिएगा एक बार a1i है ना a1i plus a3k है ना अच्छा इसके बाद हमारे पास है जो भी हो गए इन दोनों मित्वासे change हो सकता करके देख लीजएगा लेकिन a cross k वो आजाएगा जो बचे हुए होंगे वो कितना आजाएगा यह आजाएगा हमारे पास a2j plus a1i इन में से यह तीन हो आ जाएगे हमें क्या करना है हमें सभी को add करना है इसको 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 क्यों कि यहाँ पर यह को बीच कुर्द का चीन है plus का चीन है plus का चीन है प्लस का I plus A3K plus A2J plus A1I चलेगा अब देखो A1I एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है दो A1I है दो A1I plus इसी तरह से दो A2J है प्लस इसी तरह से दो A3K है दो ले लो कॉमन A1I plus A2J plus A3K अब जको यहाँ पे हम को में बहुत है Quesn 3.64 यह याद रखना है यदि A करतबोली की तरिज्या E है तो इसका गुरुब केंद्र होगा केंद्र से 3A बटे 8 दूरी पर होता है तीन ए बटे आठ दूरी पर होता है, उसे रहे पैफर्ट देखेंगे, लेट्श पर में पैफर्ट दी बहुत ही अच्छा कोस्टन है, हमें पता है कि क्वेस्टन यह कह रहा है कि जो हमारे पास omega है, ओमेगा ही जाएं, imaginary root of unity, यानि कि जो omega है, omega cube की value क्या है, 1, लेखेंगे यहां पर, रखते जाएंगे, यहीं पर रखते जाएंगे, omega की power 6 है, और 3 से भाग देना, अगर 0 आता है तो उसकी value 1 होगी, बाकि जो 6 बचाएंगे, इतनी घाते छोड़ दी जाएंगे, रखते जाएंगे, देखेंगे यहां पर, बेटर एमिनेंट 1 में कोई दिक्टत नहीं, यहां पर omega की power 3 यानिके 3 से भाग देंगे, 6 पूरी तरस भी भाजित है, तो इसकी value 1 भी जाएगे, यहां पर 3 से भाग देंगे, 3 को नी 6 दो बचाएंगे, यानिकि यह हो जाएगा omega square, जो बचाएंगे, यह भी पूरी तरस से कड़ी तो 3 से इसका कितना आजाएगा, 1 आजाएगा, ओमेगा 2 की बनलीकी 1 होती ही है, अच्छा, और omega 7 है, तो 6 यानिके 1 omega यहां बचेगा, और omega की power 8 का मतलब क्या हुआ, omega square बचेगा यहां पर, और यहां पर omega बचेगा, यहां बचेगा, यहां पर omega बचेगा, यहां पर यह चुते हैं, जिसना हो जाएगा, 1 minus omega 2, 1 minus का omega 2, plus में omega square into, यह चाहिएगा, 1 minus omega square, sorry, omega minus omega square, omega minus का omega square, तो बात ही जाएगा, 1 minus का omega square, देखों, आप omega, क्योंकि 1 लगते ही, तो कटे गए, 0 हो जाएगा, इस सम्टम्स को छोग दीजिए, कोई दिक्षपनी, plus, omega square का अंदर multiply करो, यह कितना हो जाएगा, omega 2 minus omega की घाच 4, omega घाच 4 को आप लिखो, omega की पावर 4 को लिखो, omega 2 into omega, omega 2 to value 1, यानि कि omega आ गया, इसकी value भी 1 हो गई, omega 2 to value 1 हो गई, 1 और 1 मिला के 2 हो गए, कि 2 हो गए, minus का omega, minus का omega square बचा हुआ, कोई दिक्षप नहीं, 2 minus का, यह हो जाएगा, omega plus omega square, और यहां से बात और हमें पता है, कि क्या, 1 plus omega square, 1 plus omega plus omega square की value होती ही, वो 0 होती है, omega plus omega square की value कितने हो जाएगी, minus 1, है ना, तो रखिएगा यहां पर 2 minus minus का 1, यानि कि 2 plus 1, यानि कि कि इतना हो गया, 3, correct option जाओगा, यहां पर 2 option जाओगा, correct होगा, चलेंगे, इसके बाद, question number, 66, 66, 66, question number 66, बहुत ही बेहतरीन question है, के रहा हमारे पास ये गोला है, 3D है, LYSती बृत्य वाला होता था था ना, के रहा कि ये गोला है, और गोला कि ब्यास के सीहां होगा, ये ब्यास होगा, ब्यास ये 3D है चेता है, ना, ये एक सीरे दिये गए हैं, हैना, एक end आफ ईसकी एक end दिया गया है, diameter का वो दिया गया है, 2, minus..2,-3, 2, 1 ón, 2, 1, यह one है, दूसरा end दिए गया है, दूसरे ाकश्व दिये गया है, यह होता हमारे पास x1 यह होता y1 और यह होता x2 यह coordinate अगर इसके होते और इसके होते x2 y2 z2 z2 तो जो समीकरण होता है यहनी कि जो equation आप स्वेयर होती यहनी कि गोले का जो समीकरण होता यह होता x minus x1 into x minus x2 plus y minus का y1 और y minus y2 plus z minus z1 into z minus z2 is equal to 0 यह हो value रग दीजे x1 की तो यह हो जाएगा x minus का कितना 2 और x को कितना है 3 है na x minus का 3 plus अब देखेगा plus y minus y1 y1 का value है कितना minus का 3 कि इसे plus का 3 बना दो plus का 3 y minus y2 यह हो जाएगा plus का 1 अब देखो हमें क्या करना है हमें यह देख लेना है कि इसका जो पहले हम मिला लेते क्या constant वाला टर्म क्या है constant term से खेल कर लेकिन जर आ जाता तो ठीक है यहीं आता है तो सोचा जाएगा तो आज खेल करने जरूरत है क्या करते हैं यह पर इसका देखो इसका देखो शिर्फ हम उनको ले रहे हैं जो हमारा अनक वाला रहा है constant वाला है तो माइनष बस्ट दो गुला होगा तो प्लस का कितने आ जाएंगे गदेखो यहां पे तीन और एक का गुला होगा तो प्लस का PayPal क्य Àक मेंशए को जान में कि अगर प्रस्ट में प्लस का 11 वाले उप्शन सही होंगे यह वाला तो reject हो गया यह भी reject हो गया शंभावना है या तो C के साथ हो सकती है या D के साथ हो सकती है अगर मुझे तुक्ता मारना होता तो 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 मैं C और D में से कोई option चेक कर दो लेकिन अभी तुक्ता मारने वाले टम्स को हटाया नहीं जा सकता तो माइनेस का 5 एक्स होना चाहिए मतलब कि यह option D नहीं हो सकता कौन सा option सही होगा option D दूसरा रास्ता यह है कि आप इसे calculate करें multiply करें फिर इनके सब गोडांगे जोड़े x square आप एक्स कोफिशियन सब जोड़के x वाले टम्स हो जगर रखें इसके बाद आप option को अलग करेंगे जबकि आपको इस तरह से करेंगी तो और जल्दी हो जाएगा चलिए परस्या नम्बर सांस तरह एक टॉन एक टॉन यूवेग से इस प्रकार से पिछे पिक किया प्रचे पिक किया जाता है कि इसका परास यानि कि इसकी जो range है maximum height की two times है यानि कि जो इसकी range है means r है वो two times है कि इसकी h maximum यानि कि height दी गई है उसका two times है अच्छा range का formula एक बार comment section में आप लेक दीजिए क्या होता है क्या होता projectile में range का formula क्या होता है यानि मुझे लग रहा है कि आपके दिमार की चल रहा होगा sir यह होता है u square u square हाँ जल्दी से लिख दीजिए क्या हो सकता आपके हिसाब से formula u square sin square theta होता होता है u square sin 2 theta होता है range वाले हम 2 theta upon में g और इसका क्या हो जाएगा 2 into high है यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा u square sin square theta बटा में 2g हैना 2g हैना एक बात याज रखना height h2 से याज रखना हैना यहां पे नीचे 2g होता है इसमें g होता है h2 hydrogen है h2 height 2 मुलब की height के साथ नीचे यह तो formula में है इसमें question में रखा था condition में है इस 2 से हमारा कोई मतलब नहीं है इस फार्मूले का 2 नहीं है यह h2 होता है 2 यहां पे होता है और यहां पे क्या होता है r के साथ भी 2 theta होता है एंगल में है याद रखने का अच्छा तरीका है बरू लेना पाए अपर क्योंकि यह भूल गया तो कि question नहीं होताएगा चले तो यह हो जाएगा देखो यहां पे इस 2 से तो इस 2 को cancel कर दीजिए इस g से इस g को काट दीजिए और इस के बाद इस u square से इस u square को काट दीजिए sin 2 theta का फार्मूला हाफ एंगल लोग खेल देंगे यह हो जाएगा 2 sin theta cos theta is equality sin square theta एक काम करते हैं आपके हम लोग sin theta को इधर ले आत यह हो जाएगा 2 sin theta और यह cos theta minus sin square theta is equal to 0 sin theta लेंगे common sin theta लेंगे common तो 2 cos theta minus sin theta is equal to किसना आजाएगा 0 यहां पर theta बरावर 0 आएगा 0 अंस आजाएगा जो की 0 अंस पर अगर जाएगा तो वस्तु जाएगी ही नहीं यह ना एंगल है नहीं तो ऐसा क्या होगा इसा होगा नहीं यह एंगल क्या हो जाएगा common हो जाएगा अभी इसको लेकर चलो इसना क्या हो जाएगा यह जाएगा 2 cos theta is equal to sin theta बन जाएगा और यहां पर पूछा है परास है रेंज बताओ लिया क्या है अब यहां पर 10 theta की value में चुकी है अब देखते है रेंज रेंज बराबर होगा फार्मूला हमारे पास वही है q square sin 2 theta बटा में g q square चुक्षाप रहेगा फार्मूले में u square की बाती गई ही तो value इसकी नहीं जाड़ी पूही की गई ही sin 2 theta की जगह पर sin 2 theta की एक फार्मूला हमें चुछे 10 का मान पता है tan 2 tan theta का 2 मान पता है अब sin theta का वह फार्मूला रखेंगे जिसमें tan होता है क्या होता है 2 tan theta बटे 1 plus tan square theta रख दीजे यह हो जाएगा 2 tan theta 2 tan theta divided by यहाँ g है हमारे पास और divided by हो जाएगा 1 plus tan square theta यह हो जाएगा u square into 2 गुले tan theta की value 2 है बटा यह जाएगा 1 plus 2 तिक भाज 2 यामिकि 4 बन जाएगा यह उपर कितना हो गया 2 गुले 2 कितना हो गया चार चार यह उना चार बना देखें चार यू square बटे 5 जी तो पोर यू square बटे 5 जी कौन सा आप्शन सही है यहाँ पर option D क्या हो जाएगा correct हो जाएगा 67 में इसके बाद बढ़ेंगे आगे 68 देखते है बहतरीन question 68 दिखते है एक कोटी वाले चक्री समूवते जनकों की संख्या क्या होगी हमें बताना यहाँ पे ऐसे positive integer जो को प्राइम ही यानि कि इसके साथ 10 के साथ 10 के साथ 10 के साथ तो लेके चलते हैं दस से चोटा एक भी है एक और 10 दोनों का अगर हम GCD निकाले ग्रेटेस्ट कॉमन डिवीजर यानि कि मार्षा निकाले तो कितना आएगा तो मतलब कि ये भी एक generator लिया जा सकता है जि 3 और 10 के साथ 1 आएगा GCD मतलब इसे भी लिया जा सकता है 4 के साथ भी नहीं होगा 5 के साथ भी नहीं होगा 6 के साथ भी नहीं होगा 7 के साथ 7 और 10 का GCD कितना होगा 8 होगा 8 के साथ भी नहीं होगा 9 और 10 का कितना होगा भाई इसका भी GCD 1 होगा 10 से चोटी से चोटी ऐसी के हो जाएंगे, 4 हो जाएंगे, कौन्स option सही होगा, c option क्या होगा, correct होगा, आगे चुछ, इस question को आपको याद रखना है, बहुत पूछा गया, और रिपीटेड क्वेश्चन है, यको यह divergent है, divergent तो minus undefined, minus undefined तो अफसारी, 59 में कौन्स option सही होगा, c option क्या होगा, correct होगा, 70 देखेंगे, question number 70, एक बहतरीन question, और इसका एक question दिया भी था एक बूच में, है न, देखें, चलेगा, अब यहाँ पर question दिया गया है, log, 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 tbx of y is equal to a की power x plus b की power y, यह question दिया गया है, अब देखरों यहाँ पर क्या करेंगे, separate करेंगे, x को bx के साथ और y को dy के साथ, उससे पहले इस log को हताना होगा, log तब हटेगा, जब यह वाला power चला जाएगा, e में चला जाएगा, अगर यहाँ लोग हटेगा, यह पूरा टम्स क्या होगा, y की power में चला जाएगा, log भट गया, अब इक काम करना होगा, हमें यहाँ पर इसे लिख सकते है, dy, dx is equal to e की power kx into e की power dy, लिखा होता है न, a की power, अगर m plus n लिखा होगा, तो a की power m into a की power n लिखागा सकता, अब एक काम करेंगे, y को y वाले की तरफ, और x को x वाले की तरफ ले जाएंगे, यह हो जाएगा, dy के बटे में आएगा, e की power by is equal to, यह हो जाएगा, e की power ax bx, चलो इसे और थवा से simplify करते ही, e की power by को उपर ले जाओगे, तो कितना हो जाएगा, e की power में minus का by dy is equal to, e की power में ax bx, taking integrate, integration both sides, दोनों तरफ integration लेजिए, integration लेंगे, तो e का तो वही रहेगा, e की power में minus का by, और यह तो coefficient होगा, integration में क्या होता है, divide में चला जाता है, equal to, same, e की power x रहेगा, और वह coefficient होगा, वह divide में चला जाएगा, plus का c, अब जा करो है, हमें calculate करना है, चिक करते हैं है, calculation इसका, छोड़ा सा calculation, छोड़ा सा है, यह कभी लिखने होगा, अभी द्यास में होगा, चलो, इसको उठाके न, इसे भी RSS side में उठालीजे, इधर 0 बच जाएगा, यह क्या हो जाएगा, अब एक काम करते हैं, वो नीचे ABC LCM ले लिजी है, AB LCM आजाएगा, AB LCM लेंगे, तो कितना हो जाएगा, यहां पर B का multiply हो जाएगा, B into A के पावर AX, प्लस यहां तो A का multiply हो जाएगा, A into E की पावर माइनस का BY, और plus कितना हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, A, B, C है एक काम करते हैं, close multiplication करेंगे, तो यहीं उधर 0 में चला जाएगा, B, E की पावर AX, प्लस A into E की पावर माइनस का BY, और इसकी जगह पर एक बड़ा सा C माल लेगे लेगे, ना, नया कॉंस्टाइंटर माल लेते हैं, इससे हमने इससे हमने, प्लस A into E की पावर AX, प्लस A into A into E की पावर माइनस दुगाई, प्लस C कौंस अप्शन होई है, यह आपि, आगे option चाहिए, E के पावर X नहीं, यह पहला वाल option चाहिए, ना, B into A के पावर X, प्लस A into E की पावर माइनस दुगाई, प्लस C is equal to 0, यानि की 70 रु वीडियो आपको परशंद आई हो, तो वीडियो को अपने दोस्कों साथ जरूर शेयर करें, और comment section में, नमस्कार दोस्तों, TGT, PGT के अगनिपत बैच में, आप सभी धुरंधरों का मैस्वाज़त करता हूं, और आज हम लोग डिसकास करेंगे, गुपी TGT 2021 का mathematics फोके पर question number 71 से आगे continue, देखेंगे यहाँ पर question number 71 में दिया गया है, limit x tends to a, limit x tends to a minus x की power a divided by x की power x minus a की power a, जो गुल तो में minus 1 दिया गया, पहले हम limit को हल कर लेंगे, फिर minus 1 के बारे में सोचेंगे कि क्या करना हुसका, चलिएगा देखते हैं यहाँ पर, यह है limit x tends to a, और a की पाव में x minus x की power a divided by x की power x minus a की power a, पहले में इसे हल करेंगे, देखेंगे पहले यहाँ पे undefined form बन रहे हैं क्या, apply करके देख लेते हैं, direct पहला का apply करके ही देखना होता है, चलिएगा a की power a minus, यहाँ भी जहाँ x से वहाँ a रख रहे हैं, और यहाँ भी हो जाएगे a की power a minus a की power a, यह को उपर भी 0 बन जाएगा, नीचे भी 0 बन जाएगा, मतलब कि यह 0 बटा 0 का form है, undefined form है, हम क्या करना होगा, जहाँ पर ऐसी situation आती हम l hospital rule का यूज़ कर सकते ही, और l hospital rule क्या है, uns or her, दोनों की terms का अलग-अलग differentiation चल दिया जाता है, करते हैं, यहाँ पर differentiation, apply करते है l hospital rule, limit, limit, x tends to a, और यह a की power x हो जाएगा, differentiation, और into में आ जाएगा, log a, minus x की power n का क्या होता है, n into x की power n, यह कितना हो जाएगा, a into x की power a minus 1, divided by x की power x का क्या होता है, x की power x into 1 plus log, इसका differentiation, अलग से तर्के निकाल दीजिएगा, यह minus का 0 हो जाएगा, 0 लिखने ही जरूरत नहीं, ठीक है, अब क्या करते हैं, एक बार limit apply करके देख लेते हैं, अब तो मुझे गरा 0 बटा 0 को form नहीं बनेगा, है ना, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास क्या है, कोई indifferent form नहीं बनेगा, आ बराबर में कितना दिया थे होंने, minus का 1 दिया थो apply लेके हम चल रहे हैं, minus का 1 है ना, बराबर minus 1 यहाँ पर given है, limit apply करते हैं, यह हो जाएगा, a की power a into log a minus a into x की power, हाँ, a की power a minus 1 divided by हो जाएगा, a की power a into 1 plus का log a is equal to minus का 1, जखो a की power a यहाँ भी है, और यहाँ से a की power a निकाला जा सकता हमारे पास क्या बचेगा, a into a की power minus 1 है ना, उपर से a की power a common लीजिए, नीचे वाले a की power a से cancel हो जाएगा, तो यहाँ पर common लेने के बाद बचेगा क्या, log a minus, देखो यहाँ पर बचा क्या, यहाँ पर a बच to minus 1, cross multiplication करेंगे, minus 1 के साथ, कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, log a minus 1 is equal to minus का 1, minus का 1, minus हो जाएगा, log a, अब क्या करेंगे, यह minus 1, minus 1 दोनों same sign है, एक पल के दबचेगा, दोनों cancel out हो जाएगे, अब क्या बच्चा यहाँ पर, यह हमारे पास बच्चा, log a, इधर ले आओ, तो log a हो जाएगा, 2 log a बराबर 0, हम यह कह सकते हैं, कि log a बराबर 0 हो जाएगा, दो को डिवाइड हो भेज देंगे, खना इसका base e ले ले लेते हैं, ठीक है, log a base e is equal to 0, अब देखें, हमारे पास जो लगगड़क form होती है, log b base a is equal to m, इसका जो exponential रूप होता हो, क्या होता, a की power m बराबर b, तो यहाँ पर a की जगा पर क्या है, e, m की जगा पर क्या है, 0 बराबर में a, है ना, तो e की power 0 की value कितनी 1, 1 बराबर a, यानि कि a बराबर कितना हो गया, 1 हो गया, पहला option सही होगा, question 71 का पहला option सही होगा, चलिएगा, next देखेंगे, question 72, question 72 है, कह रहा है कि, यदि x क्या है, x is a real number, then the function fx is equal to x cube plus x square plus x plus 1 hat, है ना, option दिएगे है, maximum value होगी, x is equal to 0 पे, या minimum value होगी, x is equal to 1 पे, या maximum value होगी, x is equal to 1 पे, या maximum value होगी, x is equal to minus 1 पे, या कह रहा है कि, neither maximum nor minimum, कोई भी value नहीं है, चलिएगे, सबसे पहले हम क्या करते है, fx क यहाँ पे दिया गया है, fx is equal to, दिया गया है, x cube plus x square plus x plus 1, differentiate कर दीजे से, f dash x कितना हो जाएगा, 3x square, है ना, 3x square plus 2x plus 1, है ना, अब देखे गए, यहाँ पे हमें क्या करना है, अगर आप निकालना चाहिए, आप f double dash भी निकाल दीजे, f double dash x is equal to, कितना हो जाएगा, 6x plus 2, 2, f dash x में यहाँ पे हमें कुछ चीजे देखनी है, जैसे कि हमारा जो f dash x है, वहाँ पे देखो, x square को जो गोडांक है, है ना, हम बात करें, अगर, ax square plus bx plus c, है ना, यह हमारे पास बन रहा है, is equal to 0 कर ले ना, हम क्या करते है, मैच जी में आप मिनिमा के लिए हम क्या करते है इसको 0 लेंगे, है ना, f dash x को, यानि कि f dash x is equal to 0 लेंगे, हमारी question क्या बन जाएगी, 3x square plus 2x plus 1 is equal to 0, यहाँ पे देखो, जो a है, वो क्या है, greater than 0 है, greater than 0 है, और जो इसका d आएगा, वो क्या होगा, less than 0 आ जाएगा, है ना, यह a greater than 0 है, तो d क्या हो जाएगा, less than 0 हो जब f dash a, है ना, greater than 0 हो, for all x, है ना, प्रतेक x के लिए, for all x, प्रतेक x के लिए, तो क्या होगा, ना तो function हमारा magima होता है, ना तो minima होता है, यानि कि neither magima nor minima, यानि कि कौन सा बहत्तर में अप्शन सही होगा, बी होगा, चलिएगा, इसके बाद question number 73 देखते है, तो question number 73 एक question है, कि अधा multiplicative group, है ना, एक group दिया गया है हमें, हापे, है ना, एक multiplicative group दिया गया है, group में elements है, हमारे पास 1 है, minus का 1 है, और i है, और minus का i है, अच्छा, इस a cyclic group, कि यह a cyclic group है, its generator हो, कि इसके generator कौन कौन से होगे, जैखो generator कौन कौन से होगे, चिसकी मदद से group के सारे element प् करते हैं, तो 1 की power 1 करेंगे, 1 आएगा, 1 की power 2 करेंगे, 1 आएगा, ये 1 ही आता जाएगा, मतलब कहने का, ये है कि 1 generator नहीं हो सकता, क्यों कि 1 से हम minus के 1 को नहीं ला सकते, i को भी नहीं ला सकते, minus के i को भी नहीं ला सकते, मतलब कि जिन जिन options में 1 है, वो generators नहीं हो सकते, इस तो i की पावर 1, तो यह i आ जाएगा, i की पावर 2 करेंगे, तो यह minus का 1 होगा, i square minus 1 होता है, i की पावर 3, यह कितना हो जाएगा, minus का i हो जाएगा, आई की पावर 4 करेंगे, तो कितना हो जाएगा, पलस का 1 हो जागा, देखिए हैं आपर सारे element i से आ रहे हैं, मतलब i एक generator हो सकता है, i एक generator confirm हो चुका कि एक i generator है, देखते हैं, माइनस i को भी चेक कर लिया जाए, एक element हमारे पास और है, माइनस i, तो देखते हैं, माइनस i, माइनस i की पावर 1 करेंगे, तो i आएगा, माइनस i की पावर 2 करेंगे, माइनस का 1 आएगा, माइनस i की पावर 3 करेंगे, तो यह आजाएगा, पहले माइनस निकल जाएगा, तो यह प्लस का i आजाएगा, फिर आप अगर माइनस i की पावर 4 करेंगे, i की पावर 4 करेंग इक प्रक्तिकिन हए इस नमीन है प्रक्राइप हो नियुकर पतुम। तो कौन्स आप्शन सही होगा, C, C आप्शन क्या होगा, correct होगा, question number 74 देखेंगे, question number 74 में वक्र दिया गया है, हमें करना, the tangent आपड़ करो, x is equal to 280 square by 1 plus t square, y is equal to 280 cube, हमें सबसे पहला क्या खाम करना है, point find कर लेना, at 1, t is equal to h2, t is equal to h2 पर वो point निकाल लो, जहां से ये रेखा ह होके गुजरेगी, है ना, चलेगा, हमें tangent आपड़ निकालना है, यानि कि इस परसी का समीकरंड निकालना, ये इस परसी का समीकरंड दिया गया है, तो एक ऐसा window होगा, x और y से मिलके जो बनेगा, यहां से होके गुजरेगी, तो यह काम करते हैं, वहम पहले window निकाल लेत होगा, 2a into 1 by 2 का मतलब का हो, 1 by 4 बन जाएगा, t square है यहां पर, फिर कितना है, 1 plus t square का मतलब का होगा, 1 by 4, ये कितना हो जाएगा, चैंसल मत करे अधी, 2a by 4 और ये हो जाएगा, 5 by 4, चैंसल हो जाएगा, x कमान आ जाएगा, 2 by 5, इस तरह y कमान निकाल लेत, y कमान कितना जा होगा, 1 by 4, 1 plus square का मतलब होगा, 1 by 4, इस से 8, 4 by 4, a by 4 और ये 5 by 4 आ जाएगा, 4 से 4 कमान जाएगा, y कमान आ जाएगा, a by 5, यह निकि हमारे पास जो points बन गए, जो बिंदू बन गया, जो बिंदू बन गया, मालनों कुछ भी नाम देगा, पी देगा, इस बिंदू पी के न समय कर निकालना था, इस वाले point P के जो निर्दे सांग आ गए है, coordinate आ गए है, x की value कितनी आई इसमें, 2 a बठा 5 आई है, और y की जो value आई है, वो आई है, a बठा 5 जाना, a बठा 5 जाना, अगर इन दो, यह दोनों, यह points, मालनों की रेखा का समय कर यह हो सकता है, यह होगा, यह होगा, यह होगा, यह points हम satisfied करवा गए, अगर हम इसमें, पहले वाले option में satisfied करवाते हैं, कोई एक ही satisfied करेगी, ठीक है, चले, 13 x minus 16 y is gone to 2 a है, हम यह points satisfied करेगी, क्योंकि यह points इसमें स्थीत है, और स्थीत है तो इसमें satisfied करना पड़ेगा, जहांपे x है, वहांपे 2 a बठा 5 जहांपे y a बठा 5 रखते हैं, देखते हैं, हो सकता है, कि LHS, RHS आ जाए है, 13 गोड़े x के अपना रखना है, 2 a बठा 5 minus 16 गोड़े a बठा 5, है न, यह कितना हो जाएगा, 13 अधुनी 26, 26 minus 16, 26 में 26 a में 16 a घटेंगे, तो कितने बचेंगे, 10 a, बठा में कितना है, 5, 5, 5, 5, 2 a, हैना, 2 a आ रहा, देखो, satisfied कर रहा है, 2 a यहां भी आ रहा है, 2 a यहां भी आ रहा है, यानि कि LHS, RHS गोड़े इक्वाल आ रहा है, यानि कि कौनसा option सही होगा हमारे पास, पहला option correct हो जाएगा, 13 x minus 16 गोड़े बठा कि आप अन्य option ट्राई कर लिएगा, किसी में satisfied नहीं कर बाते हैं, यह दिया गया है, limit, n, n मालोब से, n के मानेगे, x जैसे बढ़ाते है, n tends to infinity, और यह x square है, plus 2 square है, plus 3 square है, plus dot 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 n square, कि न, divided by, divided by, n cube, n cube दिया गया है, अब देखो, ऊपर क्या है, natural numbers है, कुछ उनके square का sum है, कि न, प्राक्रतिक संक्याओं के वर्गों का योग, वो कितना होता है, limit, limit, n tends to infinity, यह होता है, 1 बटा 6, n, into, n plus 1, into, 2, n plus 1, है न, यह योग होता है, n numbers का, बटा n cube, यह थाम करेंगे, हम यहाँ से n common निकालेंगे, तो अभी, n tends to infinity, जब भी होता है, तो अगर हम यहाँ रखेंगे, अभी रख देंगे, तो infinity by infinity बन जाए दोनों जगा पे, हमें क्या करना है, limit, n tends to undefined, यह निकालेंगे, यहाँ से common निकालेंगे, और यह 1 यहाँ से common निकालेंगे, मतलब n cube हम ले रहे हैं, common, यह n तो अपनी जगा पे है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, 1 यहाँ यहाँ से जब निकलेगा, तो 1 प्लस, जहाँ नह से जब गया, तो 2 बचा, 2 प्लस, एक बटा, n, और divided by n cube, हम क्या करेंगे, n cube से n cube को cancel out कर देंगे, करते हैं, cancel out, यह हो जाएगा, limit, n tends to undefined, 1 बटा 6, हम क्या करेंगे, 1 प्लस, एक बटा n, इन्टू, 2 प्लस, एक बटा n, अब क्या करेंगे, लिमिट को आप अपलाई कर द इन्टू, इamtट्फिनटी, और ₹ YA, 2 प्लस, वन बटा इंटी, वन बफेंटी की बटाई जीरौ होती है, एक बटे अच्छे है, इंटू, वन बच Вамक यह जीरौ ह trudसे चाहा है, पर यह भी जीरौ ह ó जाएगा, इन्टू, बच शे रहें, क्याना इक बटा 3, एक बटा 3, कौ है हमें अच्छा एक रेखा की सब्वहत आर ऑर इन दोनों के बीच की दूरी दिए निकालनी है जब भी कभी हमें इस प्रकाडर की दो रेखाईं दी बराबर में 5 दूसरी वरी रेखा से आपको 2 common ले लेना है आप यहां से 2 जैसे ही common लोगे तो आज आएगा x plus 2y बराबर में कितना 11 और x plus 2y बराबर आज आज आएगा 11 बटा 2 इस लाइन को भी लेख लिजिए x plus 2y बराबर में 11 बटा 2 यह दोनों समानतर रेखा हैं और इन दोनों रेखाओं के 20 की दूरी लिकालना है तो हमें क्या करना होता है पहले तो मूल बिंदू से आप दूरी निगाली है आप पहले वाली रेखा कि मूल बिंदू से दूरी कितनी हो जाएगी यह हो जाएगा देखते हैं पहले वाली रेखा कि मूल बिंदू से दूरी आप मूल बिंदू से डाले गए लंब की लंबा a x plus by plus c is going to 0 की किससे x1 y1 से डाले गए लंब की लंबाई है ना डाले गए लंब की लंबाई पर्पंडिकुलर की जो लेंथ होती ही वो क्या होती a x1 plus by1 plus c divided by under root x का गुडान का जो होगा a square plus b square मूल बिंदु से क्या होती ही मूल बिंदु वालम यहाल टम नहीं होता है ना चीज है c by under root a square plus b square यहाँ पे c कितना है पांच बटे under root a square plus b square यानि कि एक प्लस चार यानि कि यह आ जाएगा यह पांच बटा में root 5 है ना पांच बटा में root 5 ऐसे d2 निकाल लेते हैं d2 कितना आ जाएगा ग्यारह बटे दो रूट बटा under root 5 वह भी आ जाएगा सेम पोफिशेंट है वहाँ पे भी है ना अब देखेगा यानि किसे हम देख सकते हैं ग्यारह बटे दो अंडर root 5 अब हमें इन दोनों समानतर रेखाओं के बीच की दूरी निकाल ली है ना दोनों के बीच की दूरी निकालनी है डिस्टेंस निकालनी है तो कैसे निकालेंगे डिस्टेंस सीधा क्या करते हैं दोनों को सब्ट्रेक्ट कर देते हैं दोनों को क्या करो अब धाटा दीजिए है ना मॉडूलस में ले लेंगे कि पलस का ही चाहिए हमें, चलो इस तूसरे वाले इंप पहले लगटा, बड़ा लगड़ा है, चलो चोटा ही है बटा, हाना, पांच बटा में, दो पांच बटे में आगया, अंडर रूट 5, माइनस करना है, ग्यारा बटे जो अंडर रूट 5 से, घटा दिजे भाई, दो एलसियम लोगे, हाना, एलसियम कितना आजाएगा यहां पर, एलसियम आएगा, दो अंडर रूट 5, दो अंडर रूट 5 आएगा, एलसियम यह कितना हो जाएगा, पांच, दो निद दस, यह 10, माइनस का घ्यारा, हाना, मॉडूलस लगा हुगा, होगा, चलिए, आगे चलेंगे, कराई, यदि एक त्रिग हाथ सम्मी करण इतना है, का एक सुन्यक, तो अन्य दोनों सुन्यकों का गुलन फल, करना, अब देखे गए यहां पर त्रिग हाथ है, तो यहां पर हमें पता है कि इसके कितने 0 होंगे, 3 0 होंगे, यानि कि 3 सुन् बहुपत दिया गया है, इसमें कोई ऐसी value x की रखती जाए, जिसकी वज़े से कोई a polynomial कमांज 0 हो जाए, तो उसे हम लोग सुन्यक के निकि 0 जो बोलते हैं, चलेगा, हम मानके चल गाएं यहां पर कि इसके 2-3 0, एक तो दिया गया है, अलफा बराबर माइनस 1 मान लेते हैं इसके अलावा जो है एक बीटा है और एक गामा है, अच्छा यह बताओ, अलफा बराबर माइनस 1 इससे satisfied करेगा क्यों कि इसका 0 है, है कि ने, अगर यह इसका 0 है तो इससे satisfied करेगा, satisfied करेगा तो satisfied करवा दो, जहां जहां भी x है वहाँ पर minus 1 put करतीजें, satisfied करवाएंगे, कु यह हो जाएगा minus 1 का cube plus value 0 हो जाएगी, क्योंकि है इसका solution न, यह निकि इसका 0 है minus square हो जाएगा और यह b minus का b और यह हो जाएगा 1, minus का 1 रखना है यहां तो plus का c equal to 0 है तो इससे satisfied करेगा, इसलिए का हो जाएगा 0, यह हो जाएगा minus का 1 और यह हो जाएगा plus का a और minus का b plus का c is equal to 0 एक relation यहां पे हमें मिल चुका है अब देखेगा हमें क्या करना है गुड़ा निकालना है तीनों का गुड़ा अलफा इनको बीटा इनको गामा इसको अन्य दोनों सुनने को का गुड़नफल क्या होगा तो गुड़नफल क्या हो जाएगा यह होता माइनस दी बाई यह है माइनस दी मतलब की अचरपद और ए मतलब की एकस ट्यूब का गुड़ान अचरपद क्या है यहां पे सी माइनस का सी बटे और उसका गुड़ान क्या है वन अल्फा कितना है माइनस का वन बीटा गामा हमें नहीं पता बीटा गामा नहीं पता, बीटा इंटो गामा निकालना है, जो इस माइनस बन से माइनस बन चैंसल हो जाएगा, बीटा इंटो गामा इस कोंटू हो जाएगा, C, है ना, बीटा इंटो गामा इस कोंटू हो जाएगा, C का वैलू यहां से निकाल दो, C बराबर कितना हो यहाँ पर यह B हो जाएगा, minus का A हो जाएगा, plus का 1 हो जाएगा, ठादा, B minus A plus 1, C का value, यानि कि यह बीटा इनको गॉमा इस को पर जपना हो जाएगा, B minus A plus 1, C की value यहाँ पर रख दे रहे, यह आ गया हमारा B minus A plus 1, B minus A plus 1, कौन सा option सही होगा, question number 77, यानि का option A correct होगा, चलेग इसके बाद चलेगे, question number 78, 78 यह एक अच्छा question है, यहाँ पे हमें स्थित सदिस दिया गया है, सांदार, के रहा है, बिंदूओ A, B, C, D के सदिस क्रमसा इतने, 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 इतने हैं, है ना, हम कि सदिस सदिस को point में convert कर लेंगे, के रहा है, यदि बिंदूओ A, B, C, T, T एक ही समतल में है, यह क्या कह रहा है, कि, जो point A, B, C, T हो लाई कर रहे है, same plane, है ना, same plane में लाई कर रहे है, देखते हैं, तो, एक ही plane हम रख लेते हैं, point A, थोड़ा समय उधार रखना के जगा मिल जाए, जिसके के, थोड़ा question हो सकता है, ए, B, हाँ, यह point A हो गया हमारा, और यह हो गया B, और यह हो गया C, यह हो गया D, जाना, यह सारे points स्योप्चाप रख दी है, हमें क्या करना है, इन सभी के points रख लेने हैं, convert करके क्या करना है, इन्हें, रख लेना है, A, B, C, D, सारे मिल गए हैं, हम इनको better form में न लिखके, यानिके इन्हें हम लिखेंगे, बिंदू रोप में लिख लेते हैं, रख लेते हैं यहां पर, A के क्या देखो, A वाला जो है, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, D, B के coordinate दिये गए हैं, 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, माइनस का 4 हो जाएगा, C वाले के पास आ जाओ, माइनस का 1, 1, 2, 1, 1, 2, D वाले के पास चलते हैं, D आ जाएगा, 4, 5, लेंडा, अब देखिएगा, हमें यह बताना है, कि जो A, B, C, D हो करा सेम प्लेन में हैं, तो हमसे क इंडा का मान क्या होगा, एक बात आपको बता दें, इस दोरान, जो यह box product होगा, यानि कि वेक्टर A, B, कौनसा, A, B, A, C, और A, D, यह क्या होगा, A, B, A, C, और A, D, यह क्या होगा, 0 होगा, अगर यह एक समतली है, तो इन वेक्टर का जो box product होगा, वो क्या होगा, 0 होगा तो हम पहले a b निकाल नहीं, a b मतलब b minus a, c minus a, a d मतलब b minus a, यानिके d का इस्थित सदिस minus a का इस्थित सदिस, यानिके d का position vector minus a का position vector, तो हम पहले निकालें यहां पर a b, a b निकालिएगा, जैसे निकालते हैं, a b को हम पहले points में निकाले ले रहे हैं, a b को आप points में निकाले तो निकल क्या जाएगा, माइनस का 1, 5, माइनस 3, है ना, points में निकाल रहे हैं, माइनस का 1, 5, माइनस का 3, निकल जाएगा, इसी तरह से आप निकालियेगा, AC, AC मतलब C का position vector minus A का, C का, देखो minus का 1, minus का 3, यह minus का 4 बन जाएगा, यह यानि कि आ जाएगा, minus का 4, और फिर 1 minus, minus 2, यानि कि 1 plus 3, यानि कि 3 बन जाएगा, फिर यह हो जाएगा, यह भी हो जाएगा, 3 है ना, 2 minus minus 1, यानि कि 3 बन जाएगा, इसी तरह से आप AD निकालिएए, AD एक फॉमा साथ पॉमा लेम्डा प्लैस थीक है अच्छा निकल आया तो आभ इनका क्या करना है बाक्स प्रोडक्ट पथा है हुम्हें की 0 हो जाएगा है थोड़ा साफ ओपर करते हैं 10 ए और आपक्स प्रोडट्ट 10 हो जाएगा है 3 है 3 है एड़ी कितना है 1 है यह 1 है और यह 7 है और यह lambda plus 1 है यह क्या होना चाहिए 0 होगा किसलिए क्योंकि यह ABCD जो है same plane पे लाई कर रहे हैं कि यह एक समतली है एक समतली है चलेगा इसे अब आप में क्या करना है open करना है open करेंगे तो यह minus का 1 हो जाएगा minus का 1 यह चूटेगा यह चूटेगा 3 lambda plus 3 है ना 3 lambda plus 3 minus यह चूटा यह चूटा यह चूटा 3 lambda minus 21 है ना minus का कितना हो जाएगा minus का 21 minus का 5 लिया अब इसके अलांग और open करेंगे तो कितना हो जाएगा minus का 4 minus का 4 lambda का पहले गुड़ा कर लो माइनस का चार लिम्डा, माइनस का चार, और यह माइनस का तीन हो जाएगा, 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 माइनस का तीन हो जाएगा और यह प्लस का 18 हो जाएगा जब माइनस का मल्टिपलाई करेंगे है ना प्लस का 18 हो जाएगा इसी तरह से यह हो जाएगा प्लस का 20 लेमडा और यह हो जाएगा हमारा 35 34, 37, 37, 35 हो जाएगा 35 प्लस इधर आ जाएगा 93 है ना 23, is equal to 0 देखेगा उपल से थोरा से यहना अब दो को तीन लेमडा है यह और यह है 20 लेमडा सब्ट्रेक्ट कर देंगे 17 लेमडा बचेंगे 17 लेमडा और इन सभी को जोड लेंगे तो प्लस का आ जाएगा यह 146 है ना लेमडा इसको तो कितना हो जाएगा माइनस का 146 बटह में 17 लेमडा और यहां पर यह एंसर हो जाएगा option कौन सो सही होगा एक option करेक्ट होगा एक बहतरीन question है इस हमतली वाला question खटक जाता है उसे आप ध्यान रखेंगे इस concept चलेगा यहां पर एक बहतरीन question है question number 71 है ना SSC वालों का question है यह उठा के यहां पर पतक भी आ गया है हमें value निकालनी है इसकी x3-1 अपान x3 तो इसको पहले formula रख देते हैं क्या है x3-1 by x3 क्या हो जाएगा एक bracket में a minus भी होता है एक bracket में x3-1 by x दूसरे bracket में होता है x2 plus x2 और plus 1 हो जाएगा देखो यहां पर इसकी value में पता है इसकी निकल जाए तो मामला set हो जाएगा तो निकालता है यहां पर यह x2 plus 1 by x2 हमें 11 दिया गया है हम क्या करें माइनस वाला बनाना है x-1 का whole square बनाना है हमें क्या करना होगा दो इधर भी घटा दें दो इधर भी घटा दें आप देखो इसे हम लिख सकते है x square plus 1 by x square minus 2 into x into 1 by x is equal to 9 हो जाएगा दो तरफ हमें 2 क्यों गटाया अब आपको समझ में आ गया होगा हमें x minus 1 by x का whole square बनाना है तो देखो a square plus b square minus 2ab है ना यह बन गया x minus का 1 by x का whole square is equal to 9 दोनों तरफ बर्गमूल लेंगे x minus 1 by x is equal to 9 का बर्गमूल जबन अच्छा इसकी value 3 आ गई अब यहां पर सारी values पुट तर जीए 3 गुड़ा इधर कितना है x square plus 1 by x square की value 11 है plus 1 है कितना हो जाएगा 3 गुड़े 12 बारह कितना हो जाएगा 36 कौन्स options होगा यहां पर d option क्या होगा correct होगा चलेगा इसके बाद बढ़ते हैं आगे question number 80 एक बहतरीन question है यहाँ पर हमें निकालना है कि b minus यदि b minus e का whole square तो हमाज c minus a का whole square a minus b का whole square समांतर शेडी में दिये गए हैं तो इनका जो सरवंतर होगा यानि कि common difference होगा वो same होगा यह कितना हो जाएगा c minus a का whole square यानि कि क्या होथा t2 minus t1 is equal to यह होगा हमारा t1 t2 t3 है ना common difference हैं करेंगे t2 minus t1 is equal to t3 minus t2 के यह हो जाएगा c a minus 1 का whole square minus इसमें सब्सक्राइट करेंगे b minus 1 का whole square बराबर होगा जिसके a minus b यानि कि t3 minus t2 के है ना minus का यह c minus a का whole square चेलेगे इसमें a square minus b square अपलाई करते हैं अपलाई करेंगे जैसे a square minus b square एक bracket में प्लस b एक bracket में a minus b है ना कितना बन जाएगा यह c minus a plus b minus c दूसरे bracket में a minus b माइनस का a और माइनस का b plus c कि कुल्टू हो जाएगा एक bracket में a minus b plus c minus का a दूसरे bracket में जाएगा ते A minus b minus c हो जाएगा प्लस का a हो जाएगा चलेगा और cancel करते हैं क्या-कई cancel हो रहा है यहां से ये cancel हो रहा है और यहां पर यह pencilt हो रहा है अगर देख और यह क्या है? यहाँ पर हो जाएगा C-A और B-C अभी यहाँ कुछ भी नहीं कर रहे हैं, बराबर में देखो यहाँ पर B-C, C-B-C लिखा है, माइनस कॉमान ले लिजिए, ति B-C बन जाएगा, और यह हो जाएगा A-B-C-A, कुछ भी नहीं करना भी, आप देखेगा, यह म माइनस-A है, और B-C से हम इसे डिवाइड करना है, जो को यहाँ पर जब माइनस कॉमान लेंगे, हम चाहा रहे हैं, बर्टे में, यह B-C को हम इधन ला रहे हैं, यह B-C यहाँ आ जाएगा, और बीच में माइनस कॉमान ले रहे हैं, माइनस जैसे हम कॉमान लेंगे, तो य यह हो जाएगा B-C मैनस का भी अभी मैनस का था मैनस हमने कॉमन लिया तो अब वो पलस का हो गया वो मैनस का हो गया बटे में B-C इक्वल टू अब यह टम्स उधर जा चुका है मैनस से मैनस कैंसील हो चुके है उसको बल्कुर सोचना नहीं है यह कितना हो जाएगा B-C इधर जा चुका A-B इसके नीचे लाओ A-B बटा में A-B और मैनस यहां पर भी कॉमन ले लो यह मैनस C पलस यह लिखा पर क्या हो जाएगा मैनस जैसे ही कॉमन लेंगे C-A बटा में हो जाएगा A-B यह कैंसील होगा 1 आजाएगा और यह कैंसील होगा 1 आजाएगा तो यह देखो यहां पर C-A बटा में B-C is equal to यह तो कैंसील आउट हो गए है एक आगया ना सोभी कैंसील का हो हम जीरो थोड़ी आया यह मैनस का एक बराबर में यह भी एक आगया और C-A A-B बास और बतर लेना चाहिए इधर ले जाएगे तो दो बन जाएगे कितना हो गया C-A बटा में B-C इधर आ जाएगा C-A बटा A-B is equal to 2 आ गया अच्छा C-A यहां भी है यहां भी है यहां भी है common लेंगे ऊपर रहेगा common इस साइड ले जाएगे तो 2 के बटे में चला जाएगा यह हो जाएगा 1 by B-C is equal to माइनस में इसके प्लस का आएगा प्लस हो जाएगा यहां पर इधर का माइनस था उधर आएगा तो प्लस हो जाएगा B-C और प्लस में था 1 by A-B is equal to 2 बटे C-A अब देखो यहां पर अगर यह दोनों यह अगर समानतर स्टेडी में होता हो तो 2 by C-A is equal to 1 by B-C plus 1 by A-B यह वाली condition बनती कहने का मतलब यह है कि अगर यह समानतर स्टेडी में है यह भी किस स्टेडी में होंगे समानतर स्टेडी में होंगे तो एक बात याद रखना है इस प्रस्ट को आपको एक्जाम में करना नहीं है करना नहीं मतलब attempt करने की बात नहीं कर रहे है हम कह रहे है कि हल नहीं करना है यह आपके एक ऐसी डाइरी होना चैये जिसमें यह प्रश्ण लिखा हो और यह प्रश्ण आपको याद हो इस टाइप के मुश्किल से 10 प्रश्ण होंगे जो आते हैं बार-बार उन्हें आप भैलाओंगा जब भी सेरी सुरू करूंगा चैप्टर के तो वह सारे इंपोर्टेंट क्वेश्ण जिन्हें आपको थेक का लेते हैं, लेते हैं, काम पर लेते हैं, A और B एक साथ मिलकर की थीटना दो बटा फांच भाग कर देता हैं, सी के लिए कितना वजा त्.. 3 2 5 भाग, मतलब c को कितना करना है 3 2 2 5 भाग, जिसका जितना काम उसकी उतनी हिस्सेदारी, तो c का भाग कितना हो जाएगा三वतार हीक्स, उसने काम किया तो 500 भाग लगा देती है, Thai 595 और यह कितना होaciaगा, सो आ जाएगा कितना हो जाएगा भाई तेन सो उसके कितने रुपए बन रहे हैं तेन सो कौन सबसे आसान है उसकी बात करेंगे आप उसे पहले तो 1 by under root 2 प्लस i by under root 2 करके इसे आप दिमाउस थोरम का यूज करके भी कर सकते हैं आईलर और दिमाउस दोरों को प्रयोग करके कर सकते हैं लेकिन हम करेंगे इसे थोड़ा सा अलग है छोटा करना है हमें देखो यहां पर लेकर चल रहे हम इसे 1 प्लस i की पावर अगर हम स्क्वेर ले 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 तो स्क्वेर लेंगे तो यह कितना होता भाई यह 2i होता है सभी को पता है इसके बराबर होता है प्लस i की पावर चार हो जाएगा और इधर कितना हो जाएगा चार आई स्क्वेर यानिक यह वैलू कितने हो जाएगी माइनस का चार हो जाएगा अब हमें पावर में आठ चाहिए तो इसका एक बर बर गाउर कर दो 1 प्लस i की पावर में 8 बराबर 4 की पावर 2 यानि कि यह हो गया 16 है ना बुड़े ये कितना हो जाएगा बुड़े में 8 है ना कार्ट दो 4, 2 की पावर 4, 2 की पावर 4 का मतलब क्या हुआ 16, जानि कि कहने का मतलब यह है यह भी 16 आ गया बटे में 16, प्लस यह भी 16 बटे में 16, कर लो, यह उपर वाले की value कितनी आ गई, यहां रख लिखते हैं, उपर 1 प्लस i की value कितनी, 1 प्लस i की पावर 8 की value कितनी हाई भाई, 16, 16 बटे 16, प्लस 16 बटे 16, cancel करो, यह भी 1, कर टे 1, 1 प्लस 1, कितना हो गया, 2, कौंस option सही होगा, 2 option करेक्ट होगा, क्या, question 83 गेखते हैं, question 83 यानि कि 83, 83 कर राए कि a is equal to 2b, और modulus a minus b is equal to 5y3, तो 4c की value क्या होग जहां पर बहुत ही simple सा formula इस्तेमाल करना है, देखे गया हमें, क्या दिया गया हमें, a minus b दिया गया है, तो 10, a minus b बटा में, a plus b, और यह होता है, quart c y2, इस formula करेंगे, a minus b, तो 10, pi by 3, 10, pi by 3 का मतलब 60, 10, 60 का value कितना हो जाएगा, under root 3, a minus b की जगा हमने 60 रखता, 10, 60 का value, under root 3 बटा 2, अच्छा, a की जगा पर हम क्या रख सकते हैं, 2b, यह 2b minus b, और यह कितना हो जाएगा, a की जगा पर 2b रख लिया, और प्लस का b हो गया, और यह कितना हो गया 4c by 2, under root 3, बराबर में, 2b में 1b घटा, तो 1b बचा, नीचे कितना 3b, 3b, इस b से b कर गया, इस b से b गया, कट, अब देखिएगा, 10, 60 की बात आ रही थी, यहाँ पर यह formula में थोड़ी से लोग चोटी कर रहे हैं, यहाँ पर formula होता है, a minus b, a minus b by 2 होता है, तो a minus b की value, 7b 3, 2b 3, 30 बचे गए, एक बचे बचे एक अंडर root 3 हो जाएगा, वही थोड़ा सा angle की दिखा रही न, बिल्कुल, तो 10 a minus b by 2, इस को नतू होता, a minus b, यहाँ पर a minus b है, a minus b by a plus b, और cot c by 2 होता है, एक बचे में under root 3 हो गया, चलो, कोई बात नहीं in cot c by 2, अच्छा, cot c by 2 is equal to, 3 बचे अंडर root 3, cancel करेंगे तो एक बचे अंडर root 3 आजाएगा, cot c by 2 बरावर किकना हो जाएगा, अंडर root 3 आएगा, किकना बचे एगा, अंडर root 3, और cot c by 2, अंडर root 3 किसमे मान होता है cot का, तो c by 2 is equal to आजाएगा, अंडर root 3 मान होता है, इसका उतर 30 का होता है, और tis, यह हो जाएगा, tis हैंस, c बरावर कितना हो जाएगा, यह, 60 आएगा, 60 तहां पे है, यह, 5 by 3, को उप्रों सही हो जाएगा, 83 में, 2 option पे रेक्ट हो जाएगा, 84 देखेंगे, 83 पे रासी दोबार 10 cm, 20 cm, 25 cm, respectively, then the radius of in circle है, हमें अंता प्रित्य की तरिज्या पतानी है, अंता प्रित्य की तरिज्या सबी को पता है, क्या होती, r बरावर हम लोग क्या निकालते है, delta by s, यानि कि हम आपके दो चीजों की जुरूरत है, एक को चाहिए delta, और दूसरा क्या चाहिए, s चाहिए, तो delta का मतलब क्या हुआ, कि तरभुज, s into s minus a, s minus b, s minus c, वो निकाल ले, और उसके बाद, इसका s निकाल ले, और उसके बाद दोनों रख दे, तो पहले हम यहाँ पे निकालते है, s, s बरावर क्या होता है, 2s बरावर तीनों भुजाओं का योग है, 15 प्लस 25, 15 और 25 इसे 30 हो जाएगा, 30, 10, 40 हो जाएगा, 40 भी 60 हो जाएगा, 60 हो गया, s बरावर कितने आजाएगा, semi perimeter कितने हो जाएगा, 30 आजाएगा, यानि कि s निकालाया 30, s निकालाया 30 cm, अब हमें निकालना है यहाँ पे, under root, यानि कि delta निकालने के लिए क्या करना होगा, delta बरावर होता है, पार्मूला s into s minus a s minus b और s minus c under root s का value कितना है 30 गुड़े a s में 15 घटाएंगे तो कितना बचेगा 15 s minus b कितना बचेगा 10 s minus c 5 आप करते हैं कितना जाएक यह 15 है 10 से 10 पहले कम निकाल देते हैं यह हो गया वो इतना आ चुछा है ना, यहीं कि r बराबर क्या है, delta कितना निकल घाया, तीन गोडे पांच गोडे दस, और उसके बाद, औरेगल कितना है, हमारे पास 30 है, तो 32 है, तो तीन, धस है ना, दोनिमिला केً के paper कर गया, हार कितना आ गया, inner circle के जो radius इतनी आ गया, और अगर कौन साइए होगा C साइए होगा 54 में C option correct हो जाएगा कि दो बलों का महत्तम प्रिडामी P न्ER! को जई सबकर करके ब करदेगा? चलिएगा देखते हैं इस प्रष्ट को और करते हैं देखेगा यहां प्रष्ट में दिया गया था कि दो बलों का महत्तम प्रेडामी जो पी है और नूंतम प्रेडामी क्यों है यानि कि अगर हमारे पास दो बल दिये जहां मान लीजिए कि हमारे पास एक बल लूए, एक बल ले लिएक हैं कर दोनों को हल कर के हम ने यहाँ से क्या किया दोनों को हल करेंगे इन दोनों समीकरणों को यहां से में A और B की value निकाल लेगी है तो A इज गोल तो कितना आ गया है P प्लस 2 बाई 2 आ जाएगा इन दोनों जोड़ दो एक बार एक बार घटा दो तो B मिल जाएगा B बरावा P माइनस 2 बाई 2 आ जाएगा पिर हमें क्या करना है परेडामी वाल का परेडामी का फर्मूला क्या होता है तो इल्ट इस गोल तो होता है अंडरूट e square बास b square बास 2 a,b cost alpha दोनों को बीच का जो angle दिया गया है वो कितना दिया गया है, alpha दिया गया है यहीना अगर हमारे पास दो हैं भल है A और B उनके बीच का जो क्या पर guidance भेलाव है वो क्या दिया गया है R है और the angle जो बीच का दिया गए alpha दिया है हम क्या करेंग gustaría a की value रख भीया b की value रख दिया दोनों जगा a b की value रख भीया angle जगा alpha पहले से ہے जब भी हमारे पास आएगा क्या a plus b का whole square plus a minus b का whole square जब भी आएगा तो किसके बराबर होता ही cancel out हो जाएगा 2 into यह होता a square plus b square 2 into a square plus b square मतलग कि 2 into p square by कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा plus q square by 4 2 से multiply करेंगे तो cancel हो जाएगा कितना बचेगा इस वाले इन दोनों terms को whole करने पे कितना आएगा p square by 2 जोको 2 cancel हो चुका अगर मालीजे कि मैं यहाँ पर रखना चाहूं p का value कितना p square by 4 आया है p square by 4 plus इसकी value आई है q square by 4 2 का multiply करो अंदर तो इसका आएगा p square by 2 plus q square by 2 है ना उसे cancel हो जाएगा यानि कि p square minus q square बटे 2 आया तो एक बटे 2 हमने common ले लिया एक बटे 2 into p square minus q square plus alpha अब एक काम कर रहे है p p वाले p square पी square वाले टम एक जगा रख ले रहे 2 square पी square वाले टर एक जगा रख ले रहे हैं रखते हैं यहाँ पर रख भी लिया हमने पी square बाइटू common लिया यहाँ पर 1 बचा और यहाँ पर बचेगा पॉस alpha और यहाँ पर q square वाले में common लिया तो इसको बच्छा और यहाँ पर minus का पॉस alpha बच गया चलिएगा यह हो जाएगा अंडर रोट यह कितना हो जाएगा पी square बाइटू और देखो पॉस alpha को हाफ एंगल में तोड़ेंगे क्योंकि ओप्शन सारे हाफ एंगल में दिये गए हैं तो अब हाफ एंगल में ही चांस है क्योंकि यहाँ मिलना हो तो बाइटू इस टू से यह टू काट दीजे इस टू से यह टू काट दीजे बचा क्या हमारे पास रूट के अंदर बचा है क्या है पिस्वयर और कोल सपंगर अलपावाइकी कांस hon मैच हो रहा है और मैच हो रहा है बहुत यासान था कुछ भी इस से यासान नहीं हो सकता कुछ भी इसमें के मगद करहें चलीगा स्वाद कम लगे इसलीं मैंने लिए पहले से तक कर पर आवर इतने से एक वस्तूर रेखा दी गई है तर्व स्थापित हो जाती है इस बिंदू से इस बिंदू पर विख्यापित हो जाती है एसे बी में चली जाती है एना f यहां पर given है यहीं कि जो बल छेता है एक विख्यापित है f f is equal to दिया गया है यहां पर 4i minus का 3j plus का 2 पर अच्छा यह बिंदू a से b यह माल लेते हैं बिंदू a से b में भी स्थाफित हो जाती a से b हैना तो हमें निकालना है a, b हैना पहले क्या निकाले आप निकाले लेक्र a, b कितना आ जाएगा? cya थापन यहीं कि displacement निकालते है कितना आ जाएगा a, b i minus a हो जाएगा है अब क्या करें यहां ओं 8 ी कालते है दिसप्रमेंट निकालते हैं यह होट बिंधर ab ना, 2, minus का एक है, तो 2 plus 1 हो जाएगा, यानि कि 3 हो जाएगा, 3J हो जाएगा, यह वह जाएगा, और 4 plus 1 जन्य कि 5 हो जाएगा, अब हमें यह भी मिल गया है, दोनों चीज़े मिल दिखते हैं, तो यहाँ पे यह हो गया, 3 minus 2, I आया, 1 भचा, यानि कि 2 minus, minus 1, तो 3 भचेगा, औ और मैनस का वण मैनस का जाएगा इंकि डी ती विक्तापण मिल चुका है T कितना आ गया I plus 3Z मैनस 5K हमें निकालना वर्क ब्रक बराबर क्या होता है F into D इंसा विक्तार F into v AM तो रूख क्या करना है डॉट प्रोडक्ट निकाल देना है कितना हो जाएगा i minus का 3j plus का 2k इन्टूट इसके साथ निकालना है i plus 3j minus का 5 चलेगा i का i के साथ multiply करेंगे बस i वाले terms आएगे बागे सारे 0 हो जाएगे 4 आएगा j का j के साथ minus का 3 3 का 9 हो जाएगा और minus का 10 हो जाएगा है ठीक है यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 4 minus का 19 कितना जाएगा minus का 15 आजाएगा और टाड़क अभी negative हो नहीं सकता यानि कितना जाएगा 15 आजाएगा 15 आजाएगा 15 यूनिक्स हो जाएगी क्वार्स अप्षिन साही होगा यहां पर हमारा A option क्या हो जाएगा टरेक्ट हो जाएगा Q87 देखें कि कहरा है इस प्रकार है A, B, C इस प्रकार है कि इतना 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 vector A का modulus 1 दिया गया है modulus B बराबर 4 दिया गया है modulus C बराबर 2 दिया गया है और हमें एक बात यहां यह दी गई है कि A plus B, vector A plus vector B plus vector C जो है वो 0 दिया गया है, यह 0 दिया गया है, चलेगा हमें काम करना है, दोनों तरफ क्या करना है, इस्क्वेर कर देना है, दोनों तरफ स्क्वेर करेंगे, तो taking square root, sorry taking square both sides, दोनों तरफ work करने पर यह कितना हो जाएगा, modulus A का square plus modulus B का square plus modulus C का square plus 2 vector A dot vector B plus 2 vector B dot vector C plus 2 vector C dot vector A, इधर हो जाएगा, चुप चाप 0 देना, इसका value दिया गया है, इसका value 1, 1 का square यानी की 1 ही रहेगा, plus इसका value 4 दिया गया है, 4 का square यानी की 16, plus इसका value 2 दिया गया है, यानी की 4, plus 2 ले लो common पूरे से, तो यह A dot B, है न, और plus B dot C, है न, plus C dot A, C dot A, is equal to 0, यह कितना हो जाएगा, 16, 4, 20, है न, 20 और 21 हो जाएगा, यह 21 हो जाएगा, अच्छा, अब उधर भेज देंगे, है न, यह हो जाएगा, 2 into A dot B, plus B dot C, plus C dot A, is equal to हो जाएगा, minus का 21, A dot B, plus B dot C, plus C dot A, is equal to हो जाएगा, minus का 21, 20 बटा 2, minus 20 बटा 2, कौन सो option है, option B, क्या होगा, यहाँ पर correct होगा, इसके बाद देखेंगे, 89, 88 है न, 87 के बाद 88, तो 88 जो है, बहुत ही बहतरीन question है, करते हैं से बहुत है, बटा, इसे बटे हुई, यह बटे हुई, यह बटे है, इन्टू दिया गया है, 10 π y by 2 A, यह दिया गया है, इन्टू दिया गया है, लिमिट को अलग तो लेते हैं, इन्टू लेते हैं, इन्टू लिमिट, यह दिया गया है, 10 π y by 2 A, यह दिया गया है, लिमिट को अलग, उसे हम इस तरह से न अलग करके इस तरह से देखते हैं, यहां पर हैं अपलाई करके देख लिखते हैं, यह हो जाएगा, 0, ऊपर के 0 बन जाएगा, नीचे देखते हैं, यह y से y कट जाएगा, और 5 by 2, और 4 जो 90 कमान होता, वो 0 होता है, 0 से भाग देगे, undefined आ जाएगा, undefined आने का मतलब क्या है, कि मतलब कि यह undefined warm बन रही है, हमें क्या करना है, फिर से इसके बारे में कुछ और सोचना है, अब देखें, जो undefined form बनती है, तो हम यहां पर एल-hospital rule लगा सकते हैं, लगाते हैं यहां पर एल-hospital rule, एल-hospital rule लगाएंगे तो क्या होगा, यह हो जाएगा, limit y tends to a, साइन है, यह क्या हो जाएगा, पॉष में y-a by 2, साइन का डिफ्रेंसेशन ना नॉर्मल पॉष हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा, इसका फिर से हो जाएगा, तो y by 2 का कितना हो जाएगा, एक बच्छा दो आजएगा, नीचे वाले का हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क् आपड अपलाई करके देख लेंगे एक लिमिट को एक बार लिमिट अपलाई करके देख लेंगे। तो इससे भी ऐखाट डेंगे तुक्ता कैट जएगा हमारे पासt बचेगाін क्या। एक बार रख लेते हैं फेले योरे देखे कर से यह minus का a by pi पाई पाई आ गया into अब क्या करो एक बार यह लिख लेते हैं फिर इसका limit अपलाई करके देख लेते हैं पाई minus a by 2 divided by यहां पर दिया गया है perfect square pi y by 2a अब limit अपलाई कर देती है minus का a by pi पाई यह हो गया into तो यहां पर cos a रखें यह a minus a 0 बनेगा cos 0, cos 0 की value 1 divided by cos square यहां पर देखो a रखें यह से कर जाएगा pi by 2 cos 90, cos 1 square 90 की value भी क्या होती 1 होती यानि कि यह क्या आगया minus का a by pi कौन सो option चाहिए होगा, d option क्या होगा, correct होगा चलेगा आगे चलते हैं 89 89, question number 89 कह रहा है बेंदास question ना रहतरीन question क्या सकती से, क्या एक कड़, a particle is projected in vertically upward direction, उपर की और फेका जाता है, एक particle, क्या इफ after t1, t2 seconds, its height, its h, then h is equal to h, कि इसके equal होगा, तेखे गए आपने, कोई भी हमारे पास एक कड़ है, कोई print है, ऊपर की और फेका जा रहा है, कितना wave होगा इसका, जो भी wave होगा, मानलो हम यहाँ पर u wave से फेका जाएगा, कोई भी इसका अपना प्रारम भी wave होगा, है ना, कि रहा है कि h height तक वो जा रहा है, कितनी height को कबर कर रहा है, वो h height कबर किया है, तो correct even t2 करावर, बाद में h क्या होगा, तो उर्ध्वातर उपर इक square, अच्छा, यह है, हम क्या करेंगे, cross multiplication करेंगे, cross multiplication करेंगे, बटा एक, बटा एक है ना, पहले 2 l3 lc m ले लो, इधर lc m लेंगे truth, यह आजाएगा, h by 1 is equal to 2 ut minus gp square by 2, cross multiplication करेंगे, बागे सारे टम से धल ले आएगे, तो यह हो जाएगा, फ्रेक्टर लेते हैं, cross multiplication करेंगे, 1, है ना, यह हो जाएगा, 2 x, 2 is equal to 2, 2 ut minus gp square, सारे टम से धल जाएगे, gt square minus 2 ut minus 2 h is equal to 0, हम यह मान के चल रहे हैं, जो हमारे पास t है, उसके दो root, है ना, दो roots, एक क्या है, t1, एक t2 है, है ना, तो हमें क्या निकालना है, पहले हम निकालते हैं, यहाँ पे, दोनों का root file, यह नि की, t1 into t2 निकालना है, t1 into t2 कितना हो जाएगा, c by a, कितना हो जाएगा, c by a, c by a, c कितना है यहाँ पे, मैं 2x, हम सारे को उधर लेगा है, तो 2x तो अपनी जगा पे ही है, ना, भाई, माइनस है कैसे हो, यह हो जाएगा, 2x by g, 2x by g हो जाएगा, है ना, अर होता नहीं है, ax square plus bx plus c is equal to 0, कि दो मूल होते है, alpha plus beta बराबर क्या होता है, minus b by a, alpha into beta बराबर क्या होता, c by a, तो हमने य g into t1, t2, और h is equal to कितना निकल गया जाएगा, वो आजाएगा, 1 by 2 g into t1, t2, है ना, कौन्स option सही हो जाएगा, पहला option सही हो जाएगा, 89 में पहला option correct हो जाएगा, चले, 90, question 90 नंबर में दिया गया है, हमसे की कहरा, इतना और इतना और इतना की लियता का समी करण क्या होगा, तो पहले क्या करें, देखते हैं, ये दिया गया है y square, plus का 4y, plus का 4y, एक जगर रख लिएते हैं, plus का 4y, और अभी इसका कुछ clear नहीं है, क्या करना है, हम बाकी को सारे को इधर भेज देंगे, माइनस के 4x, माइनस के 2 को हमने इधर भेज दिया, अब देखो इसका square बनाना है, तो क्या करें, plus के 4 इधर जोड़ दें, plus के 4 इधर जोड़ दें, दोनों तरफ हमें plus के 4 add करने पड़े, है ना, add के लिए ये कितना बन गया भाई, y plus 2 का whole square, y, food work बना रहा हैं, कहने का मतलब यह है, क्यों जाएगा, minus का 4x plus का 2, कोई दिक्कत नहीं, अब देखिएगा ये plus का 2, माइनस का 2 था, cancel out हुआ, तो ठीक है, है ना, plus का 2 बन जाएगा, अच्छा, अब एक काम करेंगे, यहाँ पे हम common ले लेते, minus का 4, minus का 4 common लेंगे, तो कितना हो जाएगा, x, है ना, x minus का 1 बटका 2, है ना, और इधर कितना है, y plus 2 का whole square, y plus 2 का whole square हो गया, अब लेट क लेते हैं, इसे मान लेते हैं, इसको बड़ा सा y माल लो, बड़ा वाला y है, इसे बड़ा वाला y माल लो, यह हमारा हो गया, बड़ा वाला y, और यह हो गया, बड़ा वाला x, है ना, यह कितना हो जाएगा, y square बड़ाबर आ जाएगा, minus का 4x, बड़ा वाला x, है ना, 4x, अब देखे, यह होता है हमारा, इसकी हमें नियता, y square बराबर 4x, यह वाला होता है, माइनस वाला यह होता है, यह होता है, इसकी जो नियता क्या होती? x बराबर a, x बराबर a, तो a यहाँ पे कितना है? एक पहता है 4 E ये बराबर कितना हो जाएगा minus का 4 दिया गया है minus का citra यहाइ штऌ टूनके minus का 1 हो जाएगा minus का 1 Oh my. और यह है कहाँ पर हमा। e कहाँ पर है minus की 1 नहीं आएगा क्योंकि ्याँ tú यह minus's कुलेगी हमने उसी format रहुत हता बही तो सेम फॉर्मेट अगर, हाँ, ठीक है, यह 1 नहीं आएगा, चलिए, अब देखो यह, एनि कि X वाला टम्स कितना है यह, यह कितना भाई, अब हमें यह A मिल जुका कितना 1, और यहाँ पे कितना है यह, X is equal to A, है न, तो A का पहले क्या करें, value निकाल लेते हैं, X minus का 1, X minus का 1 A is equal to कितना आ गया, 1 आ गया, देखेगा यह, आपने, X is equal to हो गया, 1, है न, कितना हो गया, 1, अच्छा, बड़ा वाला X है, यह, बड़ा वाला X, न, बड़ा वाला X is equal to 1, और छोटा वाला X में कनवर्ट करो इसे, तो X minus का 1 by 2 is equal to 1, calculate हो करेंगे, इसे X is equal to आ जाए, 1 plus 8 ब बड़ाबर में 3 बड़ा 2, क्यानि कि जो इसकी नियता आगए, X बड़ाबर 3 बड़ा 2, कौन सा option सही होगा, 90 में, D option क्या होगा, correct होगा, चलेगा, इसके बाद 91 के पास, 91, question number 91 कह रहा है, यह questions दी गई है, इतनी, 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 का एक अधिती हल होगा, यदि A plus B कि यह unique solution है, तो A plus B, जब भी परस यह कहेगा, कि एक अधिती हल होगा, यदि A, B बराबर है, देखे गए, यहां पर, इसके जो determinant की मेलू होगी, वो 0 होना चाहिए, not is equal to 0, 0 के बराबर नहीं होनी चाहिए, अगर इसका एक अधिती हल है, अगर 0 के बराबर होगा, तो अधि होगा, यहां पर आपर देखो X-top coefficient, Y-top coefficient और Z-top coefficient गग्या, not is equal to 0, कैल्कुलेट किया, तो यहां से relation निकल काया, A plus B not is equal to 3, मतलग कि A plus B बराबर 3 नहीं होना चाहिए, बाद की सब चल जाएगा, कोई दिक्तत नहीं, दो को हो यहां पर A plus B, A यह है, B यह है, क्योंकि A और B क हो जाएंगे नहीं हो सकता एक और दो हो जाएंगे यह चल जाएगा आगे दिख लेतें क्या यह भी मैंनस की बन पॉस का चार यह भी 3 हो यह भी नहीं हो सकता कॉन सा ओप्षण सही होगा तो C option correct होगा, क्योंकि वह कह रहा है कि A plus B not equal to 3, है ना, तो C वाला option चल जाएगा, question number 92 देखेगा, 92 कह रहा है कि cos A बराबर sin B, है ना, ऐसा करेंके बोला इसलिए, देखते हैं यहां पर, बहुत भेहतरीन question है, cos A, cos A is equal to, उसमें दिया है, sin B, बटा में 2 sin C, cos A का formula क्या होता है रखते हैं यहां पर, B square, sides में होता है, B square plus C square minus A square, जो एंगल होगा, वाली side minus में जाती है, divided by 2BC, equal to sin B, को हम B के लिख सकते हैं, sin rule से, है ना, जैनियम से, और यह हो जाएगा, C के, ना, यह से एक एंसिल हो जाएगा, और 2 से 2 केंसिल होगा, C से, C केंसिल होगा, यह आजाए C square minus A square, बराबर में केतना, B square, यह B square, B square, दोनों plus के हैं, हट जाएंगे, C square minus A square, बराबर 0, C square, बराबर A square, taking square, और both sides, C is equal to A, दो भुजाएं बराबर आ गई हैं, किसी तिर्भुज में जब दो भुजाएं बराबर होती हैं, तो ऐसा तिर्भुज जो होता, ISOCELLESS triangle होता है, यानि कि सम जिवा होती होता है, 93 जाएंगे, पॉस्टर में 93, पॉस्टर में 93 में कहा रहा है कि दिर्भुजट, 3X square plus 4Y is equal to 12, कि इस पर से रेखाओं को सम्हें करें, जो Y plus 2X बराबर 4 के समांतर है, इसके समांतर है, देखिएगा, यहां पे, Y is equal to दिया गया है, इसका अब जो दिर्भुजट दिया गया है, उस दिर्भुजट को भी समझते है, यह दिया गया है, 3X square plus 4Y square बराबर में 12, यह हो जाएगा, X square बटा 4, 12 डिवाट करेंगे, 3 से गटेगा, 4 आएगा, पलस Y square by 12 डिवाट करेंगे, 3 बचेगा, बराबर में 1, यह अपनी standard form में आ च हो जाएगी, और B square की जो value है, वो 3 हो जाएगी, हैना, सारी बिल चुकी है, अब हमें पता है कि इस दिर्भुजट की इस पर सरेखा का जो समी करण होता, वो होता, Y is equal to, हैना, Y is equal to Mx plus minus under root A square M square plus का B square, हैना, अगर यही हमारे पास अत्ति परवले, यानि कि हाइपर बोला हो होता, तो Y is equal to Mx plus minus under root A square plus B square minus का B square हो जाता, चलेगा, सारी value यहापर put करते हैं, यह हो जाएगा, M का value कितना है, minus का 2, minus का 2, x plus minus under root A square का value है आपके सामें, 4, और M square, M कितना है 2, तो यह भी हो जाएगा, 4, चोब 16 plus B square का value है, 3, हैना, यह हो जाएगा, Y plus का 2, यह सिधर minus under root 16 plus 3, 19, हैना, Y बराबर, Y plus 2, x is equal to plus 1, यह जाएगा, D, 93 में option सही हो जाएगा, D, question number 94 देखेंगे, 94 हम से कह रहा है कि A vector A, vector B, इस इस परकार है कि इतने एक गुसरे पर लंबोत है, तो A और B का, बीच का call ज्याद कीजिए, ना, इन दोनों के बीच का angle लेकालना है, चले 1 हो जाएगा, तो modulus B जो है, वो क्या होगा, 1 हो जाएगा, modulus A, modulus B 1 हो जाएगे, और अगर यह दोनों perpendicular है, तो इनका जो dot product होगा, वो 0 के equal हो जाएगा, देखते हैं, दोनों का dot product करके, vector A, plus 2B, हैना, two vector B, into 5, जब भी कोई दो vector perpendicular होंगे, यानिक एक जुसरे के लंबोत होंग तो उनका dot product होगा, वो हमेशा क्या होगा, 0 होगा, यह दोनों कहने कि अधिस बूलन क्या होगा, 0 होगा, चलिएगा, 1 का A के साथ multiply होगा, यह जाएगा vector A, हैना, into vector A, हैना, यह बन जाएगा, हमारे पास modulus बन जाएगा, यह 5 को सब रहने दीजिएगा, 5 modulus का vector A का square बन जाए पांच दूनी 10, A B हो जाएगा, A dot B हैना, B dot A लिक हो या A B लिक हो, कोई बात में, कोई tension ने लेना, minus 4 दूनी 8, modulus B का square, is equal to दिया गया है, 0 हैना, निकालना कि हमें A और B के बीच का call निकालना है, कोई बात नहीं, यह हो जाएगा, 5, इसकी value 1 हो जाएगी, minus के, देखो यह 10 A B हैं, और यह 4 A B है, plus के बाचेंग हमारे पास, 6 A B, 6 vector A dot vector B, और यह हो जाएगा, minus का, 8, is equal to 0, जबो, 8 घटाएगे, 3 बचेगा, 3 उधर जाएगा, और यह आजाएगा, A dot B, is equal to, यह ना, इधर कितना बचा भाई, इधर 3 बचा, इधर 6 हो गया, 3 एक अंदम 3, 3 दूनी 6, A dot B के लिए apply कर दो, vector A, vector B, हैना, A B cos theta होता है, A B cos theta, is equal to A, 1 बचे 2, इसकी value 1, into 1, into cos theta बराबर, 1 बचे 2, अब यह हो जाएगा, cos theta बराबर, 1 बचे 2, किस में 60 का मान होता है, 1 बचे 2, हैना, 60 degree, यहनि कि theta is equal to, कितना, pi by 3, कितना आएगा, pi by 3 आजाएगा, ठीक है, okay, 95, question number 95, को convert करना है, भाई, किस में, sign में पूरे को convert करना है, करेंगे, और जरूर करेंगे, ना, ज़रूर करेंगे, यह दियागा, sign inverse, sign में ही सारे option है, तो sign में ही रहने देना, cos को भी sign में change कर लेंगे, sign inverse, sign inverse, यह हो जाएगा, 3 बटा 5, minus का, यह हो जाएगा, post inverse में रखा हुआ है, हम इसे sign में change कर रहे है, बस sign में change करने के लिए क्या करते है, यह हो जाएगा, sign inverse, root 1 minus, इसका square हो जाएगा, 144 बटा 179 है, यह हो जाएगा, sign inverse, रूट भी लगता है, root 1 minus x इसक्वेर, बागी आप triangle बना के भी change कर सकते है, sign inverse हो जाएगा, 3 बटे 5, minus का हो जाएगा, sign inverse, एक्सो उनतर में 144 बटाएगा, यह पच्चीस बच्चेगा, 5 बटे 13 आजाएगा, 5 बटे 13 आजाएगा, अच्छा, आप इसको sign में ही कनोड कर लिए, sign inverse कितना होता है, x root 1 minus x स्क्वेर, x root 1 minus x स्क्वेर, यही कि 3 बटे 5, into 1 minus x स्क्वेर, root के अंदर 1 minus x स्क्वेर, 1 minus का यह हो जाएगा, 25 बटे में 13, एक्स स्क्वेर, बीच में माइनस है, तो माइनस लगा दो, y, under root 1 minus y, एक क्या करना है, अब यही 5 बटे 13 को यहाँ पर ले ल x minus y root 1 minus x स्क्वेर, x स्क्वेर, x स्क्वेर को यह लोगे लोगें, इस इंदरींस करना हो, बटा पट्चीस है, यह कितना हो जाएगा, sin inverse, 3 बटे 5, बुडे, यह कितना हो जाएगा, x 99 हो जाएगा, x 99 हो जाएगा, square भी को होगा, 89, x 99 में 25 गटा हैं, 24 बटे 13, 12 बटे 13, minus 5 5 बटे 13, into 25 मिलना हो 16, यानि कि 4 बटे 5, अब देखों यहाँ पे, यह हो जाएगा, बारत यह 36 minus 20, 36 बटे 65, और यह 20 बटे 65, यानि कि 36 minus 20 कर लीजिए, कितना बचेगा, भाई, यह बचेगा 16, और नीचे कितना हो जाएगा, 65, यानि कि आ जाएगा, sin inverse 16 बटे 65, कौन सा option च सिक्स देखेगा, एक अच्छा question है, इसमें हम से पूछा गया, direct की पूछ लिया गया है, कोई दिक्यती ने, यहाँ पे पूछा गया है, कि tan hyperbolic inverse x का formula क्या होता है, तो tan hyperbolic inverse x का formula होता है, वो होता है, 1 by 2, 1 by 2, log, 1 plus x बटा 1 minus x है, कौन सा यह होगा, c option क्या होगा, correct होगा, question number 97, question number 97, question number 97 को तो अग्दम धुआ कर दीजिए, आपको क्या करना है, यहाँ पर theta is goal to 0 रग दो, ना कि आप वैसे भी कर सकते होगा, हम यहाँ पर theta is goal to 0 degree रखता है, रखतीजिए भाई, यहाँ रखतेंगे 0 degree, यह लो, यह theta हो गया, 0 degree, पूरा 0 कर दिया, यह क्या कर दिया 0 कर दिया, यह से 0 कर दो, वक्र हमने क्या क्या, 0 कर दिया, तो cost 0 की value क्या होती, यह 2 हो जाएगा, 2 to, 4 हो जाएगा, 4 का workmool निकलेगा, फिर से 2 हो जाएगा, दो मिलाके 4 बनेगा, और 4 का फिर से workmool निकालोगे, फिर 2 हो जाएगा, फिर इसके साथ आएगा 2 plus 2, यानि कि 2 आना चलिए, यानि कि ऐसा option जिसमें 2 आ जाए वही सही है, तो 0 रखोगे तो यह पूरा 0 हो जाएगे, यह हो नहीं सकता, यह भी नहीं हो सकता, और यहाँ पर 2 आएगा नहीं, तो कौन सा option बचागे है, यहाँ चक कर लो 2 into cos 0, तो जाएगा 2 into 1, 2, 2 आएगा जिससे वही option सही ह होगा, बी option क्या होगा, correct होगा, question 98 देखिए, बहतरीन question है, 98 खेरा 0 to 5 by 2, sin x cos x cos square x plus cos 3 x plus 2 dx, यह हमें निकालना है, है ना, निकालेंगे, एक काम करेंगे, यहाँ पर हम लोग cos x को क्या माल लेते हैं, t, है न, cos x, देखे गए आपर, यह question था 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 बढ़ा था, इस मैंने लगा दिया, देखे गए आपर, sin x cos x dx दिया गया है, 0 से 5 by 2 limit दिया, cos square x plus 3 cos x plus 2 dx दिया गया है, हमें क्या करना है, किसी ऐसे term को लेते हैं, cos x को t लेते हैं, माल लिया है, न, cos x का differentiation क्या हो जाएगा, minus sin x dx is equal to dt, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, sin x dx वराब माइनस का dt हो ज minus का हो गया, dt dt, divided by, यह t square हो गया, यह 3t हो गया, plus 2 हो गया, फिर हमने क्या किया, इसे तोड़ दिया, इसके factor के लिए t plus 2, t plus 1 इसके factor आ जाएगे, फिर क्या किया है, हमने partial fraction की मदद से इसे हमने तोड़ लिया, फिर यह terms को तोड़ रहे हैं भी partial fraction की मदद से, तो minus t by t plus 2, यह 2 लिखा हुआ है, t plus 2, into t plus 1, बराबर कितना, a by partial fraction टोड़ रहे है, t plus 2, plus b by t plus 1, अब देखो में, a की value find करनी है, a की value तो, a की नीचे हर क्या दिया गया है, t plus 2, तो t plus 2 is equal to, कितना हो जाएगा, t plus 2 is equal to 0, यानि कि t बराबर कितना आ गया, minus का 2, तो t बराबर minus का 2, इसमे minus का 1, यानि, a की value कितनी आगे, minus का 2, अब हमें b निकालना है, तो b के लिए क्या करेंगा, उसके हर के 0 लेंगे, t बराबर कितना हो जाएगा, minus का 1, t बराबर minus का 1 रख देंगे, इस वाले term को छोड़ गे, इसमें नहीं रखेंगे, इसमें रखो, minus का, कितना हो जाएगा, यह plus का 1 हो जाएगा, बटे, minus का 1, plus 2, यानि, 1 हो जाएगा, यानि, भी वराबर 1 आ गया, तो हमने क्या क्या, इसे तोड़ लिया, रखा इसे, तो यह कितना आ जाएगा, भाई, वही से हमें इंक्रिकेसन, limit भी बदलना होगा, जब 0 रखोगे, यहाँ पर, तो 1 आ जाएग करेंगे, convert करेंगे, t plus 2, और यह dx हो गया, plus में एक का और हमारे पास, integration करेंगे, 1 से 0, और यह हो जाएगा, एक बी की value तो 1 ही है, dx बटे, t plus 1, इसका तो differentiation हो जाएगा, वो, sorry, integration हो जाएगा, कितना हो जाएगा, log t plus 2, log t plus 2, और minus का 2, चिप चाप सामने रहेगा, अबलाना इसी तरह से उसे भी कर लेते हैं, पहले, figure देते हैं, plus, इसका क्या हो जाएगा, log t plus 1, limit अपलाई कर जाते हैं, 1 से 0, तो पहले 0 रखेंगे, देखो यहाँ यही इस terms लिखे हुए, 0 रखेंगे यहाँ तो 2 log, यह 0 हो जाएगा, 2 log 2 हो जाएगा, इसके साथ 0 रखेंगे, तो log 1, log 1 की value जीर हो जीर हो तो system का कोई मतला भी नी, अब minus करके lower limit रखना है, minus, lower limit, यहाँ पर 1 रखेंगे, तो log 3 बन जाएगा, यह देखो, log 2 log 3 हो गया, फिर यहाँ 1 रखेंगे, तो log 2 हो जाएगा, minus log 2 हो जाएगा, 3 है, इतना जग 2 log 3 है, 2 यह पहले लिखा हुआ है, इसक power में चला जाएगा, तो 2 की power 3, 9 बन जाएगा, और देखो, यहाँ मैनस 2 log 2, और minus log 2 मिला के 3 log 2 हो जाएगे, यह कितना हो जाएगा, 3 log 2, इसका भी क्या हो जाएगा, log 2 की power 3 हो जाएगा, यह लोग 8 हो जाएगा, फिर यह क्या लिखा हुआ है, log 9 minus log 8, इसे हम क्या लिख सकत जो कॉनसा ओप्सन सही होगा, डी ओप्सन क्या होगा, करेक्ट होगा, चलेगे इस तो पर question number 99, 99 बे में कह रहा है कि 9 वस्तुओं का माद्धभार जो कितना है, 9 वस्तुओं है हमारे पास, 9 वस्तुओं का माद्धभार दिया गया है, वो कितना दिया गया है, 15 है, अच्छा 9 का पंद्रा है, इनका कुल भार कितना हो जाएगा, 15 गुड़े, 9 है न, कितना हो जाएगा, 15 नहीं है, कितना हो जाएगा, 135 इनका 9 का हो गया, करा यदि एक वस्तुओं और जोड़ दी जाए, यानि कि वस्तुओं का कितनी हो जाए हमारे पास, पहले कितनी थी, 9 वस्तुओ 10 लेकि दस सब्सक्रारक जबन ना चली हो जाएगा सना किने एक भड़ा है है किने 20 किशी किलोग्रा बिस्तों व्यरु तो 10 कि और पर आत्याओ passing को हो प्रधम समच्चा के उप समच्चा से अच है प्रत्ông समच्चा कितने है고। दूसरे वाले कितने हो जाएंगे 2 की पावर n हो जाएंगे कि उकसमुच्चों की संख्या से question कहा रा है कि प्रथम समुच्च्या कि उकसमुच्च्चों की संख्या दूसरे समुच्या को संख्या से 56 अधिक है तो पहले वाले में ज्यादा है यानि कि यह हो जाएगा इतना 56 तो प्रष्ट में हम से पूछा है कि m² प्लस n² का वैलू क्या होगा देखेगा यहाँ पर क्या होगए? जिसमें m है उसके सफ्केट होंके 2 की पावर m हो जाएंगे और जिसमें M अवे जियंगे 2 की पावर N हो जाएंगे आठ सत्य चप्पन होता है यानि कि 2 की घाथ 3 into 7 अब देखो यहां पर नॉर्मली तो ऐसे निकालना मुश्किल हो रहा है हम क्या करें यहां पर 2 की पावर n लेले कॉमन यहां से हो गया n बराबर 3 और यह कितना हो जाएगा यह वाला तंग जो है 2 की पावर m-1 बराबर कितना साथ तो 2 की power m-n इस गुलतों कितना हो जाएगा? 8 यानि कि 2 m-n इस गुलतों हो जाएगा 2 की power 3 यानि कि यह 3 आ जाएगा चलो n की value 3 रख दो यहां पे तो m बराबर कितना हो जाएगा? 3 प्लस 3 m बराबर कितना आ जाएगा? 6 हमसे प्रस्ण में पूछा m² प्लस n² का value क्या होगा m² यानि कि 636 प्लस 9, 36 और 9 कितना होता है 45 है न, 45 कहीं पर नहीं दिया इसलिए उपर युथ में से कोई नहीं option correct होगा, चलिएगा इस अभुद्यों में हम लोगों ने इस lecture में, segment पर हम लोगों कई जीत बाकी है कई हार बाकी है अभी तो जिंदगी का सार बाकी है यहां से चले थे एक मंजिल के लिए यह तो एक पन्ना था अभी तो पूरी किताब बाकी है पहला प्रस्ट में हमें कराया नीचे दिये गए चित्र में थीटा का मान है, न in the following figure, the value of थीटा इस figure में देखेगा, थीटा का में मान निकालना है कि कितना होगा यह वाला एंगल जो है, वो थीटा दिया गया हमें यह एंगल थीटा दिया गया है देखे गए आपे P, Q, R, S यह चारों कहां पे हैं circumference में, इस circle की यानि इस बृत्त की परिदी पे हैं यानि कि, quadrilateral जो है हमारे पास P, Q, R, S में code P, PLUS code R, यह दोनों कितना होगा 180 होगा code P, PLUS code R, बड़ाबर 180 है जिसमें R कितना 130 है तो code P कितना आजाएगा 180 अंस माइनस का 130 यानि कि यह आजाएगा code P आजाएगा 50 अंस यह कितना हो गया 50 अंस हो गया, अब देखिए त्रिभूज जो है, अब त्रिभूज उठा लेते हैं त्रिभूज P, Q, T में है ना, त्रिभूज P, Q, T में अब देखिए, त्रिभूज P, Q, T में कितना हो जाएगा code P, PLUS code Q, PLUS code R is equal to 180, अब देखोंगे यहाँ पे P और R, P और Q, दोनों मिलाके कितना हो जाएगा, 50 PLUS 70 है ना, 120 120, 120 है ना 120 अंस PLUS code T है यहाँ पे, यह T है ना, यह T code T is equal to 180 अंस code T is equal to कितना हो जाएगा, 180 माइनस का 120 मिलाके कितना हो जाएगा, भाई यह हो जाएगा, 70 कौन सा option सही होगा, option C क्या होगा, correct होगा, चलिएगा question number 102 देखते है question number 102 question number 102 पहरा है कि वरित x square, एक वरित दिया गया है हमें, एक circle दिया गया है यह circle ना किरा वरित, यह वरित का equation है, x square plus y square minus का 2x is equal to 0 क्या रहा है, द्वारा य बराबर x पर अंता खंड अ,b है एक रेखा है, y बराबर x y बराबर x, इसका समीकरण y बराबर x इसका जो अंता खंड है, वो a,b है a और b, इस रेखा खंड का अंता खंड क्या है a,b है हमसे कह रहा है एक ऐसे वृत्त का समी करण निकालो जिसका ब्यास AB हो है ना विलब कह रहा है कि एक ऐसे वृत्त का समी करण निकाल लिए जिसका ब्यास क्या हो यह AB हो ब्यास ऐसे वृत्त का समी करण निकाल लिए ना ब्यास है ज्यादा नीचे बन गया है समझ लिजेगा है ये भी क्या है ब्यास, तो हमें कर दो होता है, x-x1 into y-y1 plus, सोरी, क्या पर होता है, यह होता है x-x2 plus y-y1 और y-y2 ठीक है यह होता है equal to 0 यह होता है समीकरण हम क्या करेंगे सबसे पहले इन दोनों का point of intersection निकालेंगे इन दोनों समीकरणों के मदब से तो उसी समीकरण में आप y बराबार x रख दीजिए आप भृत्य के समीकरणों के य बराबार x रख दो x square plus यहाँ पर y है वहाँ पर हमें रखना है x तो x square यह भी हो जाएगा minus का 2 x is equal to 0 यह हो जाएगा 2 x square minus का 2 x is equal to 0 2 x आप लो common 3 x minus 1 is equal to 0 यहाँ पर x की 2 value आगई 1 x is equal to 0 आगए 1 x is equal to 1 आगएगा यहाँ पर रखेंगे तो ऐसे ही समा जाएगा y is equal to 0 और y is equal to 1 है ना चलिएगा तो यहाँ पर एक point आगए हमारा x, y यहनी कि 0, 0 और दूसरा point आगए 0, 0 दूसरा point आगए 1, 1 चलिएगा यहनी कि एक सीड़ा आगए 0, 0 यह वाले आगए और यह आगए 1, 1 चलिएगा स्टार्ट करते हैं आपर रखते हैं x1, y1 यह x1 है, यह y1 है यह x2 है, यह y2 है पहले x minus x1 x minus का 0 हो जाएगा फिर x minus x2 की जगा पर 1 हो जाएगा प्लस y minus y1 y1 का वैलू कितना है 0 है इन्तो y2 का वैलू कितना है 1 है, is equal to 0 यह आप x बचा multiply करेंगे यह हो जाएगा x2 minus x plus y का multiply करेंगे ति यह हो जाएगा y2 minus y is equal to 0 इस बृत्त का सम्मी करणा जाएगा x2 plus y2 minus x minus y is equal to 0 कौन सा option सही होगा option सही क्या होगा correct होगा next question देखेंगे 130 first number 103 में कहा गया है कि यह log x log x square by y log x cube by y square है यह जो sequence दिया गया वो कैसा है ap में है, gp में है, hp में है या gp और hp दोनों में चलिएगा पहले मिने थोड़ा सा बोलिफाई करेंगे देखेंगा यह log x दिया गया कोई बात नहीं और यह दिया गया है log x square यह x square को हम लिख देए log x square minus का log y log m बटे n क्या होता log m minus log n और यह हो जाएगा log x cube minus का log y square आगे dot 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 हमारे स्रीश जा रही कोई दिक्कत में क्या है में नहीं पता दी है नहीं हम चेक करेंगे clear हो जाएगा फिर 2 बाहर आ जाएगा यह हो जाएगा 2 log x और minus का log y यह हो जाएगा 3 log x minus 2 log y है ना dot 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 आगे हमारे स्रीश जा रही है अब हमें क्या करना है यह है हमारा t1 t1 यह है t2 और यह है t3 एक काम करते हैं हम पहले ap चेक कर लेते हैं जीपी होने का तो क्योंकि सवाल है नहीं उठता जीपी हो नहीं सकता ap है hp में से कोई हो सकता देखते हैं पहले चेक करते है t2 minus t1 अगर t3 minus t2 के बराबर आ जाएगा तो कहा जाएगा कि ap है तो t2 minus t1 पहले निकाल दीजिए यहां पर क्या होना चाहिए t2 minus का t1 is equal to आना चाहिए t3 minus का t2 यहां पर देखिएगा t1 कितना दिया गया भाई और t2 कितना दिया गया है 3 log x minus का 2 log y t3 कितना है सो t2 कितना है minus का हो जाएगा 2 log x minus minus plus का लौग y चलेगा 2 log x में 1 log x घड़ गया तो कितना बचा यह बचेगा log x minus का log y चुप चाप उपनी जगा पे है equal to 3 log x में 2 log x घड़ गया तो कितना बचा log x बच गया और माइनस का दो लागवाई में एक लागवाई प्लस के सब्ट्रेक्ट हो गए तो कितना बच्छा माइनस का बच्छेगा लागवाई देखो यहां पे यानि कि common difference जो सर्वांतर है वो बराबर है अब जो सर्वांतर बराबर होता है तो हम जा मनते हैं कि वो समांतर शड़ी होगी कैसी स्रड़ी होगी arithmetic progression होगी यानि कि समांतर श्रड़ी होगी चलिएगा question number 104 रिखेगा कि राम एक केंद को उर्ध्वाधर दिसा में 40 मीटर की उचाई तक फेक सकता है ना जो राम है वो कितना फेक सकता है मैक्सिमंum हEight हो कितनी दिगयी है 40 मीटर दिगयी है और मैक्सिमं हट का formula क्या होता है maximum height का formula होता है u square sin square theta upon 2g होता है u square sin square जब सीधा पेकेगा उर्दवादा तो theta 90 degree हो जाता है u square upon 2g बसता है h max है ना ये होता है h max यानि कि maximum height महत्तम उचाई का formula क्या होता है u square sin square theta by 2g हमने बताया था आपके है ना h2 याद रखना है h2 है ना अब उसमें क्या होता है r वाला कितना होता है range कितनी होती है range होती है u square sin to theta बता g है ना दोरों को काम मिलेगा अगे देखेंगे u square upon 2g is equal to कितना दिया गया है 40 इस 2 का multiply उधर कर दोगे u square upon g is equal to हो जाएगा 40 दोनी 80 c चलिए question 1 बनाके छोड़ दीजिए आगे क्या किरा है वह गेंद को 36 दिसा में किस महत्तम दूरी तक फेक सकता है अब देखो 36 दिसा में वो गेंद ऐसे फेक रहा है maximum कितना होगा जोतनी range होगी है ना यह मतलब कि हमसे क्या पूछ रहा है range पूछ रहा है कितनी महत्तम दूरी तक फेक सकता है यानि कि r maximum आपको पता है अगर 45 डिगरी पे कोई वस्तू फेक ही जाती है तो सब पे ज़्यादा दूर तक जाती है पार्मूला क्या है u square sin 2 theta theta पराबर 45 रखोगे तो यह हमारा sign 90 बनेगा इसका 1 हो जाएगा यानि कि r max गराबर होता है u square upon g और u square upon g की value कितनी है 80 दी गई है 80 meter तो पॉण सा option सही होगा यहाँ पे d option क्या होगा correct होगा चलेगा question number 105 देखेगा question number 105 में कह रहा है कि यदि f x plus 1 by x is equal to इतना तो f root x की value निकालना देखो यहाँ पे अगर हम इसकी जगह पे under root 3 रख दें तो अराम से इसकी value निकल जाएगी रखते हैं इसकी जगह पे under root 3 मतलब हमें क्या रखना है x plus 1 by x की जगह पे under root 3 रख लेते हैं इसकी जगह पे under root 3 अगर हम रख दें तो इसकी value निकल क्या जाएगे क्योंकि ac के बराबर है हम क्या करेंगे दोनों तरफ cube कर देंगे क्योंकि x cube plus y x cube की value निकल नहीं करो cube यह हो जाएगे x cube plus 1 by x cube plus 3 into x into 1 by x into x plus 1 by x है ना इसका cube करेंगे अंडर रूप 3 का cube है ना बोथ साइड क्यूब किया गया तो a cube plus b cube plus 3 a b into a plus b यह हो जाएगा हमारा x cube plus 1 by x cube यह दोनों cancel out होंगे plus 3 into इसकी value कितनी जी गही अंडर रूप 3 is equal to e कितना हो जाएगा यह भी हो जाएगा 3 under root 3 जिब cube आप अपन करोगी cube किसके मतलों क्या हो अंडर रूप 3 गुड़े अंडर रूप 3 गुड़े अंडर रूप 3 यह दो इसका 3 बन जाएगा 3 under root 3 चले अब देखो दोनों यहां से क्या हो जाएगा x cube plus 1 by x cube is equal to किसके हो ग x plus 1 by x cube किसके बराबर यह है इसके बराबर f4 x plus 1 by x के बराबर है equal to 0 आया और यह किसके बराबर under root 3 के हैना रखना चाहतो रखते हैं बाखी तो under root है कोई दिख्टर नहीं है ना कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 0 कौन सो अप्शन सही हो जाएगा 105 में option a सही हो जाएगा next question देखेंगे 106 पर इस नमबर 106 में किरा यदि x x plus 2 x plus 4 x plus 6 x plus 8 का समांतर मांध की बात हुई है समांतर मांध बराबर होता है sigma x x n जितना भी हो sigma x n भटे n है नमबर आप तम तो मांध कितना दिया गया है 11 दिया गया है 11 दिया गया है और sigma x में कितना हो जाएगा एक तो x को जोड़ना है x plus 4 को जोड़ना है x plus 6 को जोड़ना है और x plus 8 को जोड़ना है और कितने हो गए टम कितने हैं भाई यह टम्स है हमारे पास एक दो तीन चार 5 है ना पास टम्स है एक से x plus 2 x plus 4 है ना पास टम्स है ठीक पास पर यहां पर हमें दिये गये देखेगा अब हमें क्या करना है इन पांचों को जोड़नीजिए जैसे ही आप इन पांचों को जोड़ने तो अब पहले कि अगरो cross multiplication कर लो इधर तो है ना 11 प्लस दो चार को छे छे बारा याठ बीस बटा में कितना आ जाएगा बटन कुछ नहीं आएगा ना तो कि हम पांच का multiply कर चुके है चलिएगा इसके बाद 20 को इधर घटा दीजिए भाई 15 में 20 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 35 आ जाएगा 35 इस इगल तो 5 x काड़ दी इन प्लस ऑउड़ों को इन ती आप्जर्वेशन का है ना तो वही पदों का योगदो पदों की संख्या अन्दिंटरइन मादते होगा यह लोग क्या होगे वह जाएगा X plus 4 और X plus 6 और X plus 8 कितनी number of terms कितनी है? 3 है, यह कितना हो जाएगा? 3X हो जाएगा 3X 6, 14, 10, 18 18 अब बटा हमें हो गया 3, 3 से 3 उपर common लेके काट दो, तो X plus 6 बचेगा X का value कितना है? X का value 7 plus 6 7 option कितना हो जाएगी? तेरा कौंस option सही हो जाएगा? D option correct हो जाएगा चलेगा question number 107 देखते हैं question number 107 कह रहा है integrated integration दिया गया है integration cortex बटते log sinics, हम उन्हों क्या करते है? ऐसे function में हमें यह सोचना होता है integration जद दिया गया है याँपे integration for x divided by log sinics dx तो यह ऐसा terms दोडते हैं जिसका differentiation उपर दिया हो तो मगर log sinx का देखें term x log sinx देखा जाए तो इसका उपर differentiation दिया गया है देखो यहाँपे 1 by sinx sinx से cosx हो जाएगा cosx बटते sinx बन जाएगा यानिकि cortex बन जाएगा cortex dx dt के साथ चला जाएगा तो मैं क्या करना है इसे चमको ही let करना होता let करते है यहापे let करो let log sinx is equal to t-let करना हो इसे हम t-let कर रही यह t-let किया हमने differentiation किया यह कितना हो जाएगा 1 by sinx sinx का कितना हो जाएगá cosx हो जाएगा dT whereas this course vezes dx x बराबर dt, is not cot x ds बराबर dt, रखते हैं यहापे, यहापे रखे, उसी में आगे रखे, cot x ds जग़े पर dt रखते हैं, dt upon t, dt upon t बन जाएगा, one upon t का सभी जानते हैं, कि इतना होता है, log modulus t, log modulus t, c, t की value रखते हैं, t कि इतना है, log sin x, यह हो जाएगा, log log sin x, log log sin x plus c, d option करिक होगा, 107 में कौन सा पुछली होगा, d, 108 प्रस्ट नम्मर 108 भी आसान सा question है, कि यह दि प्रेक छोड़ो, 6, 8, 5, 7, x और 4 का माध्ध 7 है, है ना, तो माध्धिका हम से पूछी दे, निकालेंगे, पहले माध्ध निकाल के, माध्ध वाले से x का माध्ध निकाल देंगे, आसानी के साथ है, चलेगा, 6 है, 8 है, पदों का योग बटे, पदों भी संख्या, सामाल कम बटे, नमबर आपकम, 6 है, 8 है, और यह आच है, और यह 7 है, प्लस का x है, प्लस का 4 है, बटे, कितने टम्स है भाई, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 अटम्स हैं, और माध्ध की कितना दिया गया, भाई, इसका माध बदों के बदों के संख्या है, नहीं मैंने आप से क्या बताया, कि यह x बार बदाबर होता है, सिग्मा, xn बटे, n, तो उनने क्या किया, इस आपकम लिखा है, यह नमबर आपकम लिखा, 8, 6, 14, 5, 19, 19, और चार, 23, साथ कितना हो जाएगा, 23 और साथ हो जाएगे 30, यह हो जाएगा 30 plus का x बटे 6 is equal to 7, cross multiplication करें, 20 plus x is equal to हो जाएगा 6 सब्टे 42, x is equal to हो जाएगा 42 minus 30, x is equal to हो जाएगा 12, कमेंट करके बताएगा 12 ही एंसर कर दिया गया, 12 तो option में है नहीं, लिकने प्रस्ट में कोच इसने और कहा है उसे, प्रस्ट में उसने ये कहा है कि प्रेच्चकों की माध्धिका क्या होगी है, हमें x कमान मिल चुका है, जितने भी चीज़े दी गई हमें क्या करना है, क्या हम फिर है 8, इन है 5, फिर है 7, x कमान आया 12 और आया 4, फिर इसे हम लोग क्या करें, इंक्रीजिंग और में रख लें बढ़ते हुए क्रम में रख लें, सबसे बढ़ा क्या है, क्रम अगर आप मेहने नहीं करते हो, और आप माधिका जबर जस्टिय निगाल भी काउप का एंसर गलत माना जाए, उसके marks आपको नहीं मिलेंगे, बिल्कुल नहीं मिलेंगे, आपको गलत option लगाते होगी, 5, 7, 4, 5, 6, 7, 8, 12, कितने पद हैं आपके, यह और यह, 6 पद हैं, 6 पद हैं, 6 पद हैं तो 6 बटे 2, 1 प्लस है जिसका माधिका होगी, माधिका क्या होगी, n by 2 एथ प्लस, n by 2 एथ टम, 2, n by 2 प्लस 1 एथ टम, बटा 2, कितने हो जाएगा, 6 बटे 2, यानि कि तीसरा पद, प्लस और चौथा पद, बटा माधिका, तीसरा पद कौन सा है, 6 है, और यह हो जाएगा, 6 प्लस 7 बटे 2, 13 बटे 2 का बंदर क्या होगी, 6, तरह कौन सा पद होगी मैं इक प्रस यह कहे रहा है कि उस संकू का समी चरण ग्या polsk eater ग्याद किजिए जिसका सीर समूल बिंदू पर है तथा जिसके जनक की दिख पोज्याँ इतनी- इतनी दी चरण अब देखिएगा दरसल होटा क्या है, अगर हमारे पास संकू का समी चरण है, समी। को को होती है तो जो जो यहां पर सांस की टाइक कर दिया गया है मतलब कि अगर हम, यानि कि हम कहने का मतलब यह है कि हम x को replace कर देते हैं उस situation में, जब इसकी दिक पोच जाएं, इसकी जनक की जो दिक पोच जाएं हैं, अगर हमारे पास homogeneous equation है और इसके जनक की दिक पोच जाएं, दी गई हैं, तो क्या करते हैं, हम replace कर देते हैं, x की जगा L को और y की जगह पे m को और z की जगह पे n को रख सकते हैं मतलब कहने का मतलब यह संतुष्ट करती है साटिस्पाइट करती है यहाँ पर क्या हुआ है ऐसी situation सेम है और यहाँ पर दिक पोज्जाओं का समय करण दिया गया है तो हम यहाँ पर l को रिप्लेस कर सकते है x से, m को रिप्लेस कर सकते है y से, और n को रिप्लेस कर सकते है z से, कर दीजेए यहाँ पर question क्या करनोट हो जाएगी x square plus 2 y square minus 3 z square is equal to 0 और ऐसी कोई option है, अमारे पास कौन का option है b option क्या है, correct है तो यहाँ पर सम्मी करण हो जाएगी x square plus 2 y square minus 3 z square is equal to 0 तो पास centimeter तरिजा के व्रिप्ल में केंदर के विप्रीत इस्तित दो समांतर जीवाए है केंदर के विप्रीत, केंदर के विप्रीत दो समांतर जीवाए है हम इसे पर पहले जागे है केंदर यह हो गया हमारे पास केंदर है केंदर से 3 cm और 4 cm अंगा कहना यह है एक जीवाए cken зीवा जो है वो 3 cm दूरी पे है और दूसरी जीवा जो है वो 4 cm की दूरी पर है तो हमसे कहना जो उनके तरिज्जा है वो 5上 यह नाम दे देते हैं, A, B, C, और यह T, इस point का नाम M दे देते हैं, और इस point का नाम N दे देते हैं. चलिए, अब यहां पे हमसे यह कहा गया है, कि लिका लिए आपको दोनों जिवाओं का अंतर, यानि कि A, B, जीवा और C, जीवा, इन दोनों में आपको difference निकालना है, तो हम निकालेंगे अंतर उससे पहले कि आपको बता दे, कि हमसे सबसे पहले तो यह निकालना होगा, अब देखो यहां पे हमें पता है कि केंद से जीवा पर डाला गया, अलाम को सम्झी भाजित करता है, कर दिया इस नहीं, तो यह 5 है, यह 3 है, पाइथा गोर स्थोरे में क इस्तेमाल करो तो अम कितनी आ जाएगी, जो अम है, अम बराबर आ जाएगा, 4, अम कितना आ जाएगा, 4 सेंटिमीटर आ जाएगी, और अम 4 सेंटिमीटर आगे तो अब इसकी डबल होती है, क्या होती है, डबल होती है, दो बराबर वागों बाटती है, तो 2 अम बराबर हो कि यह भी यहां पर हो गई आठ सेंटिमीटर किसी तरह सेम यह पाँच है यह चार यह गिलियन कितनी वह जाएगी तो भी अन्य कितनी हो जाएगी तो घुक्ति बराबर कितना हो जाएगा गीसी बराबर कूद यहां हे वह है ना हमसे किरा दोनों का अंतर निकालों दोनों जीवाओं ये भी और डी-सी का अंतर ये कितना हो जाएगा आठ माइनिस 6 बरावर में कितना दो सेंट्यमीटर दो सेंट्यमीटर का उप्षन है ऑप्षन सी है फिगर बढ़ियां से बनाईएगा ज्याद अच्छा लगेगा है आप इतना दिया गया है हमें काम करेंगे या पर हम एक बात पता है कि यदि हमारे पास एक्वेस्टन होती थी ax3-bx2-cx-d is equal to 0 वे आट इसवाल पी 0 नहीं होता था तो अगर इसके तीन मूल दिये होते हैं हमारे पास alpha, beta और γामा यही सेम उपलाई करेंगे यहां दिखते हैं क्या हो जाएगा माइनस का VB की जगह पे, यहां पे P है, yona alpha साधी की जगह पी जगह पे बिटा पर कितना हो जाएगा, alpha प्लाख ब्लग लूस गामा पर व्लाबर मैनस का P आ जाएगा, यहां आलफा बिटा ग्यों सब्सक्रार्ट मुस्टली मोगा है 20 दिया गया तो सचैनर हैyas कि दखार ragu 안ra , अ मिटार्ट रिया है इस मिटाकळाये प्रश्ट में सब्सक्राहा करना nos अब अलफा स्कॉएयर प्लाफा उर्फा श्कॉएयर प्लस प्लफा इसक्र效 हम क्या करें इस equation को उठा लें इसको उठा लें और इसी का square कर दें जहां हमें दिया गया है alpha, beta, beta, gamma, gamma, alpha बराबर हमें दिया गया है Q, क्या करो, squaring both side, दोनों पक्षों का work कर दो, work करोगे तो alpha square, beta square, work कर दो, यह हमने कर दिया गुआ रही है, so alpha square plus beta square, beta square, gamma square plus gamma square, alpha square plus 2, 2 alpha, beta, alpha, 2, a, b होता है, a into b, 2 alpha, beta square, gamma plus 2, इसमें कितना हो जाएगा, 2 alpha, beta, gamma square, 2 alpha, beta, gamma square plus, यहना, आप कितना हो जाएगा, इन दोनों का multiply, यह हो जाएगा, alpha square, beta, gamma, तो alpha square, beta, gamma, equal to कितना हो जाएगा, 5, q square हो जाएगा, इसी किमराबर चल रहे हैं, अब हमें यह value निकाल ली है, यह value निकाल ली है, तो यह alpha square, plus beta, alpha square, यहाँ, alpha square, beta square, plus beta square, gamma square, plus gamma square, alpha square, equal to हो जाएगा, यहाँ पर हमारे पास q square है, माइनस में सारे ले जाएगे, तो इन वे alpha, beta, gamma, इन तीनों कमसे में common है, 2 alpha, beta, gamma, तो आलफा, beta, gamma common ले ली जिये, यहाँ पर जितना बचेगा, यहाँ बच जाएगा, और यहाँ पर gamma बच जाएगा, और यहाँ पर alpha, plus beta, plus gamma बच जाएगा है, यह हो गया, 3 square minus alpha, beta, gamma, कि value दी जाएगे, कितना है, alpha, beta, gamma, कि value दी जाएगे, माइनस का, अब इनका multiply कर लो, भाई, माइनस, माइनस, प्लस कर देंगे, इसे, यह हो जाएगा, 2 square minus 2pr, 2 square minus 2pr, 2 square minus 2pr, पहला option क्या हो जाएगा, correct हो जाएगा, देखे का बड़ी आ पोर्षन था ही, करा कौन सी केंद्री प्रबत्ती की map नहीं है, कौन सी measurement of center tendency नहीं है, जो सब को पढ़ते आ रहे हो दिया, यह भी होता है, measurement of center tendency है, और माज़ीटा होती है, measurement of center tendency माज़ीटा भी होती है, बहुलक होती है, जो range होती है, range क्या होती, measurement of center tendency नहीं होती, और range का जो हमारा formula होता है, याद रखते हैं, अगर कभी भी range पूछा जाएगा, तो होगा हमारे पास maximum data minus minimum data, जो सबसे बड़ा data होगा, उसमें सबसे बड़ा आकड़ा, minus up के छोटा आकड़ा, इससे range निकाली जाती है, नेक्स question देखेंगे, question number x 13, question number x 13 में कहरा है कि यदि omega ii के घंगूल हो तो इसकी value ग्याद करो, अब देखो एक बात है, कि अगर omega ii का घंगूल होता है, तो हमें दो चीजे पता होती है, एक, omega cube is equal to 1 पता होता है, दूसरा, 1 प्लस omega square is equal to 0 भी पता होता है, चलिएगा यहाँ पे 1 प्लस omega square, इससे चुप चाप लिख दिया जाए, 1 प्लस omega square अपनी जगा पे है, 1 प्लस omega घात 4, तो आप करो, 1 प्लस omega into omega cube, यह बचेगा हमारे पास, 1 प्लस omega, और यह omega की घात कितना है, 8, 3 से भाग दो, 6, है न, 6 खतम तेग, इसको 2 घाते 6 बचेगी, और यहाँ पे 16 है, 3 से भाग दीजिए, तो 3 पचे 15, एक घात, एक सेस बचेगा, यानि कि सिर्फ 1 omega यहाँ पे बचा, अब जब कोई से हम यह भी लिख सकते हैं, यह हो जाएगा हमारा 1 प्लस omega, और यह 1 प्लस omega square, है न, दोनों का cube कर दें, है न, सुरी, दोनों का square कर दें, यह बात लिखा, दो बार लिखें, एक सार लिखो, अच्छा, 1 प्लस omega, यहाँ कितना हो जाएगा, माइनस का omega square, कितना हो जाएगा, और 1 प्लस omega square किसके बराबर हो जाएगा, माइनस के omega से बराबर हो जाएगा, यह कितना हो जाएगा, माइनस का omega 2 की power में कितना है, 2, यह omega क कि घाद 6 हो जाएगा और ओमेगा कि घाद 6 का मान कितना हो जाएगा भाई 1 हो जाएगा है ना यहीं पर 1 रग तो माइनस 1 दी पावर 2 का मान भी क्या हो जाएगा कौन सा ओप्सन तरी होगा यहाँ पर सी ओप्सन करेक्ट होगा चलिएगा यहाँ पर 14 देखेगा प्रस्ट नमबर 14 के रहा है 0 to 1 10 inverse x divided by 1 plus x square dx का मान क्या होगा है ना अराम से करेंगे इसे यहाँ पर दिया गया है 0 to 1 10 inverse x बटा में 1 plus x square और यह dx हम एक काम यह करना होता है वो टम भोलना होता है जिसका का differentiation question में दिया गया हो तो जाको tan inverse x का differentiation क्या होता 1 upon 1 plus x square तो आप क्या करो इसे मान लीजे है ना मान लीजे क्या tan inverse x is equal to t differentiate करोगे 1 by 1 plus x square dx is equal to dt लिमिट चेंज कर लेते हैं lower limit के लिए देखते हैं lower limit कितनी 0 दी गई है तो x के जगह पे 0 रखोगे tan 0 है tan inverse 0 यानिकी tan 0 का मान लोजर लिमिट कितनी हो जाएगी हमारे t बराबर 0 हो जाएगा आप देखे अपर लिमिट हो जा करना है tan inverse 1 x जाब 1 रखो तो अपर लिमिट के लिए क्लिए तो यह tan pi by 4 का माल होता है, tan inverse tan pi by 4, यानि कि t बराबर कितना हो गया, pi by 4, यानि कि lower limit 0 है, upper limit pi by 4 है, convert करते हूं, इसे अब रखते हूं, 0 से पहुंच जाएगा pi by 4, और यह tan inverse x को हमने t माल लिया है, यह हो जाएगा t, और यह हमारा dxy 1 plus x square dt के बराबर हो गया, यह dt के बराबर हो गया, और इसका differentiation t क्या क्या हो जाएगा, t square by 2, 5 by 4 by 2, यहां 0, limit अपलाई करते हैं, एक बटे दो चाहत बहाँ ले लो, एक बटे दो को बहाँ लिया, t square बच्छा, plus 5 by 4 और यह 0, अब अपलाई क परेंगे, एक बटे 2, कितना हो जाएगा, 5 square बटा 16, minus का 0, कितना हो जाएगा, एक बटे 2, बोडे में, 5 square बटे 16, 5 square बटा कितना हो जाएगा, 32, कौन से आपन सही होगा, सी option यहां पर correct हो जाएगा, चलिएगा, इसके बाद question number 115 देखेगा, question number 115 कह रहा है, कि, ओ बृत्यका केंदर है, तथा A, ओ भी जो दिया गया है, यह वाला एंगल दिया गया है, 70, यह एंगल 70 दिया गया है, हम से यह पूछा गया, आप देखेगे यहां पे, यह चाप, चाप AB आप देख रहे हैं, चाप AB के द्वारा केंदर में बना बोड, 70 है, और इसी चाप के द्वारा स होता है से इंटरने बने एंगल का यानि कि एक्स कितना हो जाएगा अगर यह 70 है तो यह आधा होगा इसका कितना हो जाएगा 70 का आधा 35 हो गया 35 हो गया 35 ने हमसे पूछा है तब 70 अन्स माइनस एक संस क्या होगा सतर अन्स माइनस 50 संस बराबर कितना हो जाएगा 50 संस हो जाएगा कौन सा ओप्षन दरियोंगा वी ओप्षन क्या होगा करेक्ट होगा 35 डिग्री एक 116 देखेगा प्रश्य संख्या एक 116 एक बहतरीन क्वेस्टन हो सकता है देखेगा और समझिएगा किरा है A और B वो समुच है A माइनस B का गराफ तो अगर B यह वाला पार प्रश्या पूरा कितना बच गा यह वाला पार्त हो जाएगा a-b तो प्रस्ट में यह कह रहा है अगर A से A-B को हटा दे तो क्या बचेएगा अगर हम A-B यानि कि यह जो colored वाला पार्ट है यह हटा दे यह हटा दे तो सिर्फ इतना बचेएगा और इस पार्ट को क्या कहते हैं यह पार्ट होता है दोनों का intersection होता है अब एसा कुछ और ले लिए एक लेले लिए अब हमें क्या करना है हमें पहले निकालना है A-B अपना की A से B के element हटातो तो B के element पहले की तो पच्छ वह तीन कॉमा हो जाए जाएगा फिर निकाल दो A- का A-B इक्वल टू A दिया गया एक दो टी माइनस का एक दो जाना इतना आ जाएगा इन वचे और T2, T4, T2, T5 , अच्छा क्योंकि आप A-B नेतना आ जाएगा यह आ जाएगा तीन यह बाद यह बार आप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देखें कॉस्टर नमबर 117 देखेंगा एक से लेकि 15 की संधाओं से 3 संधाओं या अच्छे चुनी जाती है। कहा हमआ से लेके एक हच से लेकि 15 सजहाओं कहा होeg होक। पहले उनके लगातार होना की प्रायक्ता होसके हमें 3 संखैं चुनना है लगातार होनी स्धारा क्रम से तो देखो 1 बार हम एक से सूरोर करेंगे 1,2,3 आ जाएग quantity टिन आयेगा, चार आयेगा lambda प्राव से अपन। ट्रिपल इटि नित का तो में लगातार हो Burns जाहिए तो हम अगर चाहिए 14 लें गाराग के पार ही लेकिन तो हमाएवक जाएघ़ कर दराट लेकिन होगा यानि कि हमारे पास जो terrible outcomes बनेंगे वो 13 बन जाएंगे total outcomes कितने बन जाएंगे total outcomes कितने बन जाएंगे अरे 15 में से तीन चूज करनी है यानि कि 15C3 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 को आप कोल लीजिए पंदरा गुड़े जितना तीन दिया गया तीन पीछे बैट के लाओ 15 गुड़े 14 गुड़े 13 divided by 3 को इसको भी हद लो तीन गुड़े दो गुड़े एक है ना इस से कड़ गटों इस साथ हो जाएगा तीन से कड़ गटों इस सफांच हो जाएगा एक बट्ठा 5 इस कौन सा ऑप्शन होगा कुसी ऑप्शन क्या होगा गरेक्ट होगा आगे चलेंगे कोस्टिन नंबर 18 देखेंगे यहां पर सबसे पहला काम यह होगा हम आरवन करेंगे आरवन माइनस का आरवन माइनस का इसको उसमें घटाएंगे और एक काम साथ में ही करना है 아रफो फैनस को करना है तो जाएक प्योक्षु हुआ ष्यना करक करके देखेंगे क्योंकि यह 0 बन जाएगा तो असान हो जाएगा चले यह 0 बन न फिर चार-स-स-दो यानि कि चार-स-दो-चै होजाएंगे ő 20 में पांच गाय यानि कि यह हो तो चुपचाप रहेगी इसमें कोई change ही नहीं हो रहा है इसमें कोई change ही नहीं कर रहा है चलिए equal to zero अब क्या करना है इस determinant को यानि कि सारडिक को 1 k long हम कोज देगे यह क्या करेंगे यह 1 को चुपचाप रेलेंगे यह 1 और यह चुटेगा यह चुटेगा इन दोनों का multiple नहीं कि इतना हो जाएगा पांच दोनी 10 है ना माइनस का 10 x square आ गया है हमें ठीक है और यहां पर यह हो जाएगा 10 x square यानि कि हमें क्या करना है इस 1 के लांग को खोलेंगे 1 चुपचाप रहेगा अपनी जगह पर फिर यह चुट जाएगा यह चुट जाएगा इसका के साथ multiply होगा अरे यह भी चुटेगा सामने की पंती चुट जाती सामने का स्थम पंती चुट जाता है यह बचे भी है ना 6 आपके तो सारा 0 है यह कोई दिख्यती नहीं है तो 6 का multiply 5 के साथ होगा तो 30 minus का 30 x square और minus के 15 क का मल्टिप्लाई अब आपको करना है क्योंकि माइनस होता है तो माइनस के पंद्रा का मल्टिप्लाई इसके साथ करना है कि प्लस का हो जाएगा 30 और यह भी हो जाएगा प्लस का 30x स्क्वार इनस का 30x स्क्वार इनस देख कि चलियेगा अब स्क्सर मल्टिप्लाई हो गया है यह भी हो गया और बस एक्वाल टू इतना हो जाएगा 0 अब प्राइक आपर दिखिएगा यहां पे हमारे पास्टि इहां पर जब पंगा कमण्दिक आई जाए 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 को एक दिए स्कॉयर के उट आएगा वाइगा एक तरह दो पंदरा कमण्दिक करें तीस हेट साथ हो जाएगा 6, minus का 30x square, plus का 30x, equal to 0, minus ले लो common, यह कितना आ जाएगा, 30x square, minus का 30x, minus का 6, equal to 0, अब ले लो यहां से 30 common, यहना 30 common लेंगे, और घर 0 म भेद लेंगे, 30 square, minus का x, minus का 2, x square, minus के 2x, plus के x, minus 2, equal to 0, 0 को लेंगे, 0 मत लेंगे, अब देखो, यहां पर x common लेंगे, तो x minus 2, plus का 1 common लेंगे, x minus 2, x की 2 value आ जाएगी, एक को 2 आ जाएगा, एक minus का 1 आ जाएगा, यही अगर दो x1 का value मानलो 2 है, और x2 का value कितना minus का 1 है, तो प्रस्ट में हमसे कहा है, उसने 2 mool है, एक mool x1 है, एक mool x2 है, तो हम एक को x1 मानके चल रहे हैं, और एक को x2 मानके चल रहे हैं, तो हम वैलों उसके निकाल ली है, यह मानले चाहिए 2 का square, plus यह हो जाएगा, minus 1 का square, यह हो जाएगा, 5, कौन सा option रहे होगा, 6 option correct होगा, चलेगा question number x1 देखेंगे, चला एक चलाए मान विंदू के, हमारे पास एक moving point है, जिसके coordinate दिये गए है, देहो coordinate जब भी दिये गए होते हैं, यह और यह प्राचीत समी करणा है, हमारे पास, एक moving point दिया गया है, यह हमारा x है, यह y दिया है, ऐसे situation में लोग क्या करते हैं, जो t है, उसे हटाना होता है, t को हटाते हैं, तो x बराबर दिया गया है, क्या यहाँ पे, 2 t, इसको x में पूरे को convert करते हैं, बाकि फिर देखते हैं, कहना क्या चाहता है, x माइनस 4, यानि कि क्या है वो, y2 is equal to हो जाएगा, t square यह तो होगे है, complete, दूसरे बाड़े को देखो, y के बराबर आप लेट कर लीजें, कितना हो जाएगा, 4p minus 6, 4p minus 6, यह कितना हो जाएगा, y plus 6 by 4 is equal to p, t square बराबर कितना हो जाएगा, y plus 6 by 4 का, square is equal to p का square, जखों दोनो compare कर लो, तो दोनो compare करेंगे, तो यह कितना हो जाएगा, दोनो बराबर हो जाएगा, x minus 4, y2 is equal to, यह हो जाएगा, y plus 6 की power को, 6 की power 2, बटे में 16, 16, 16, 8, कितना हो जाएगा, 8 के दर multiply हो जाएगा, यह हो जाएगा, y plus 6 का whole square समझ में आ गया है, कि क्या है यह, अगर हम इसको y म किसका समझी करणो होता है, फरवले का होता है, पहराबोला होता है, कौनस option हो जाएगा, 6 option करिख हो जाएगा, 120 बचापर, 120 देखे गा, क्या है कौन आ इस में open set है, तो यहाँ पर open set तो यह है नहीं, डौट डॉट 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 बता रहरा ही चलिए यह क्या लिखा हुआ प्रपर्टी मेधड में लिखा हुआ है गुड़ बेथट में लिखा गया है यह इस तरह से आप लिखेंगें यही है हमारे पास ब्रित समुच्छे है ओपन सेट है चलिए गें 121 देखेंगे प्रस्ष नमबर 121 करा कि x2 y2 c-2 अब देखें कि क् ब्रित क्या रहा है व्रिति को निवेद्क करें खिरा एक सर्कल अगर इस तरह सांग हमारे पास अगर ये प्रित को ड्रेजिच कृति क्या होगा? जीरो होगा, क्योंकि बृत्त की च्टैंडर एक्टोशन होती है, च्टैंडर फॉर्म होती हो जाए, और एक्स्कूर प्रित्त में देख लो, बृत्त हमारा बन चाएगा, कितना बाइख समीगड आजया, x square plus y square, यह जो 0 हो गया, माइनस का 4x minus का 4y plus का c square, यह जो 0, center निकालो, केंद्र निकालेंगे, तो केंद्र क्या होते है, minus का, g, minus का f, यह कितना हो जाएगा, यह आएगा 2, बता 2, 2g x से तुलना करेंगे, तो यह आजाएगा, 2, 2, और यह कितनी आगे हैं, हमारे पास, अचरपत कितना आगया, 4 आगया, त्रिज्जा क्या होती है, radius क्या होता, under root, g square plus f square, g square plus f square, minus का c, यह हो जाएगा, g square plus, 2 square minus 4, cancel out, under root 4, यह हो गया, 2, कौन समान साही होगा, b, 132 कौन साही होगा, b, radius कितनी होगी, b, 132 में code a का मान है, यह न, देखे गए आपके, code a का मान कितना होगा, यह आपको बताना है, यह भी एक cyclic quadrilateral है, मज़े की बात यह है, cyclic quadrilateral, दो question आ चुके हैं, अभीकर, चलिए ज़िए, दोनों question देखो, मैं पता है, cyclic quadrilateral की क्या होटा है, सम्मों कोलों का सिस्थाम होता है, वो कितना होता है, 180 अंत होता है, तो इससे क्यांगर हैंगे, 2x-13 plus, 2i plus 7 गराबर कितना हो जाएगा, 180 अंत है, यह हो जाएगा, 2x plus 2y, अब जोको 13 में से 7 गहाटा लिए माइनस की 6 बच रहेंगे, माइनस की 6 इधर आयड हो जाएगे, यह हो जाएगा 186, 2 ले लो common, तो x plus y बराबर आ जाएगा, 2-18, 2-3-6, पहला equation ready, दूसरी equation देखते हैं, किस्तरा हो जाएगा, यह हो जाएगा, x plus 1, x plus y plus 10 x 1, 2-3 होगा, 180 है यह भी sum 4 है, इसके cyclic 4 गटल के जनकी चक्री चतुर भुचके, 10x plus y, अब जब आप 21 हो जाएगा, 21 उज़र घट जाएगा, 159, sum 4-2, अब sum 4-2 को हल कर लेते हैं, sum 4-2 को हल करेंगे, क्योंसे मेथड से, यहाँ पर envelope भी दिगा, इस्तेमाल करेंगे, आसानी के साथ हल ज़रेंगे, चले, रखते हैं इसे, यहाँ दूसरी ओल एक कोशन इसे की नीचे रख लो, 3x plus y is equal to 159, नटा जिगी, minus, minus, minus है न, समानचीन घटते हैंगे, यहाँ हो गया, और यह देखो, 3x में 3x घटेंग कितना हो जाएगा, 2x हो जाएगा, और इस तोर को कितना हो जाएगा भाई, अब 169 को घटा दीजिए, minus का आएगा है न, यह 6 हो जाएगा, और यह 15 के बाद 15, 15 मिलोगे 6 है न, 23 दिजिए इस से, x is important कितना हो जाएगा ? 33 दिजिए न, x कितना हो जाएगा, 33 दिए आएगा y निकाल दीजिए, y बराबर मितना हो जाएगा, 93, 93, 94, कटा दीजिए न, 60 दिएग्री जाएगा, 70 दिए न, वाई कितना हो जाएगा i. प्रस्ट्म में क्या पुछा है, प्रस्ट्म में इन्होंने पूछा था कि y plus 10 की value का है, यन्हीं कि angle a कमान कीतना है, इंगल a कमान कीतना है, angle a कीतना दिया गया है, y plus 10, यन्हीं कि 60 plus 10, बराबर उनकेतना हो जाएगा, 70 डिदी, कौन सा option जई होगा, के option correct होगा, चलेगा आगे पस्ट नमर 123 में कह रहा है यदि effect से बराबर इतना है तो देखिए गए आपकर effect से बराबर दिया गया है हमें more or less x से बटा x ये कब है जब x does not equal to zero है जब x is equal to zero होगा जब x is equal to zero होगा अब देखिएगा ऐसे function में क्या होगा हमारे पास ये कैसे function है ये signal function है graph होता हो कैसा होता है कुछ किस तरा सुप्पा किमना है यहा पर lhl जो आएगी वह minus का one आएगी rhl जो आएगी वह plus का one आएगी यनिकिसके झासे घ्टाफ होगा वह ये होगा one और ये हो जाएगा हमारे पास इसका graph minus का one किस का याइप टाइट कर ग्राफ होगा ओर किस प्रकार की discontinuity होती है i.e.. ऐसी जो discontinuity होती है वो कैसी होती है? फ़स्ट काइंड होती है ऐसे ओक्षांड को सव tut होगा? और फउस्ट काइंड को होती है यह है चलिएगा रस देख पर अck देखने के 124 यह भी आ गया है z plus 1 plus और z minus 2 अब एक सबसे पहला काम यह करना है कि z plus 1 is equal to 0 लेना है तो z बराबर कितना जाएगा minus 1 अब इसका मान निकाल लेंगा जो भी है हमारे पास यह इसका पी मान लेती है अब इसका पी का मान निकालो यह हो जाएगा minus 1 plus का 1 plus और यह minus का 1 minus का 2 यह 0 हो जाएगा plus minus का 3 हो जाएगा क्यों कि यह कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा अभी तो 3 आ गए देखते हैं अगला वाला अगर हम यहां पर क्या करें जेट माइनस का 2 भी आ गया है जेट माइनस का 2 जीरो करें जेट पराबर 2 आ जाएगा तब देखते हैं इस पी का मान क्या होगा यह हो जाएगा भरा होता सब्सक्राइब को दिखते हैं अदे बड़े हो जाएगा हिए लैगा आगेचने क्यों सोपषीस क्के बड़ा महेंकल थे इस प्रस्टी को अच होड़ा सा समझ नी की जरूबर्द में अधिरसल में निकालना क्या है ?यां पर निकालना है निम रिस्ट वाण क्या होगी, इन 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 है minimum value क्या होगी ? Minimum value की है हमनों क्या करते है ? इसे सबसे पहली को आप y मालने जाए y is what माना होगे ? 1 minus x plus 1 cost x square divided by, 1 plus x plus x square या ना y-स निकालना तुरूल फुरूगादीजिए y-स जैसे निकालेंगे y-स निकालेंगे तो यह हो जाएगा बन हर यान्स का डिफ्रेंसियेशन इसका जिरो हो जाएगा इसका माइनस का वन हो जाएगा और और यह हो जाएगा divided by divided by one plus x plus x square का square हो जाएगा, इनका multiply करेगा, multiply करेंगे, फिर multiply करने के बाद calculation करेंगे, मैंने calculation कर रखा है, मैं पुरा बता हूँगा किसमे time ज्यादा लगेगा, multiply करेंगे, multiply करने के बाद काटेंगे, पीटेंगे, काटने के पीटने के बाद जो हमारे पास बचेगा तो बचेगा 2x-1 divided by 1 plus x plus x square का whole square, यह आगया y dash, अब इसका y double dash भी निकालना है, y double dash आप निकालिएगा, y double dash जब आप निकालोगे और इसको 0 करेंगे, तो यहां से निकलेगा x पराबर 1, उसमें रठेंगे, तो उसकी जो value आएगी, वो 2 बटा 9 आएगी, कितना y double dash निकालिएगा, 2 बटा 9 कैसा होगा, यह धनात्मक होगा, जब धनात्मक होता है, तो x is equal to 1 पर आएगी, अभी आप इसे y dash को 0 करेंगे, न, par minima maximum, par minima ya maxima के लिए हम क्या करेंगे, y dash को करते हैं, 0, यह 2 into x minus 1 divided by 1 plus x plus x square, chi square equal to 0 आएगा, यानि कि इसको cross multiplication करेंगे, यह 0 हो 0, x minus 1 बबबर कितना आएगा, 0, x बबबर कितना आजाएगा, 1, यानि कि x बबबर 1 पर y double dash, y double dash की value हो दो बटे 9 है, धनात्मक है, जब धनात्मक मान होता है, यही मान की चलते है, यह confirm होता है, कि x बबबर 1 पर खलंद होगा, minimum होगा, उसकी value क्या होगी, minimum होगी, x बबर 1 पर उसकी minimum value निकाल दी जाए, यानि कि जहाँ जहाँ x है वहाँ 1 रख दिया जाए, 1 minus का 1 plus का 1 divided by 1 plus 1 plus 1 plus 1 square 1 है, यह कितना हो जाएगा, उपर यह दोनों cancel हो जाएगी, 1 बटा 3, कितना हो जाएगा, 2 option correct होगा है, यहाँ पर y double dash निकाल लिएगा, असान काम है निकाल लेगा, बस एक बार ही पर calculate करके छोड़ दीजिएगा, बस again मत करिएगा, बस साचीधा value रखके देख लीजिएगा, गोबटे नो आ जाएगा, हम सिर्भ यही तो चेप करना, वहाँ स्कूस करना थोड़ी है, ठीक?